स्टूडेंट्स, आज का ये वीडियो है कॉन्सेप्ट Revision का और चैप्टर का नाम है OSCILLATIONS। हम लोग सारे कॉन्सेप्ट्स को एक एक करके और सारे फार्मूलाज को विद बैकग्राउंड हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो OSCILLATIONS में पढ़ना क्या क्या है पहले वो देखते हैं हम लोग। सबसे पहले मीनिंग समझेंगे कि OSCILLATIONS का क्या मीनिंग होता है भाई, वो जानेंगे। मीनिंग के बाद और क्या जानोगे भाई, तो मीनिंग के बाद और जानेंगे हम लोग कि एसएचएम क्या है, उसके क्या कंडीशन हैं, मीन्स मैथमेटिकल कंडीशन कोई भी OSCILLATION को एसएचएम होने का, वो जानेंगे। फिर एनर्जी कंसिडरेशन देखेंगे एसएचएम में, energy variation with time and position ये देखेंगे। और time period of different SHM कैसे निकालते हैं हम लोग, इनके स्टेप्स और कुछ एग्जाम्पल देख लेंगे। साथ में देखेंगे फेज इन एसएचएम और सिंपल पेंडुलम जो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, सारे स्कूल में होता है भाई, सिंपल पेंडुलम पढ़ने हैं। और इसमें जी इफेक्टिव हम लोग कैसे निकालते हैं वो भी जानने पड़ेंगे, जी इफेक्टिवली कैसे निकाले, क्योंकि टाइम पीरियड सिंपल पेंडुलम का होता है टू पाई और under root L upon G effective. G effective क्या है, कैसे निकालते हैं वो जानने पड़ेंगे। लास्ट में देखेंगे हम लोग free force and damped OSCILLATION और साथ में रेजोनेंस, इसी में आता है एक और टर्म लास्ट में, वो आता है रेजोनेंस, तो वो रेजोनेंस देखेंगे। और बारे में जरा हम लोग समझें क्या मीनिंग है OSCILLATION का, क्या मीनिंग है एसएचएम का। देखो भाई, कोई भी बॉडी जो होता है वो बॉडी हो सकता है दो कंडीशन में, चाहे तो बॉडी हमारा वो रेस्ट में रहे, चाहे तो बॉडी क्या रहे भाई, तो रेस्ट में रहे, या फिर क्या हो, मोशन में रहे। तो अगर रेस्ट में है बॉडी, कोई भी बॉडी रेस्ट में है तो चलो कोई बात नहीं भाई, अगर रेस्ट में है तो कुछ खास बात नहीं है, लेकिन मोशन में है तो दो बात हो सकता है भाई। दो बात क्या क्या हो सकता है, तो दो बात ये हो सकता है कि मोशन में है तो चाहे तो पीरियोडिक मोशन हो या नॉन पीरियोडिक मोशन हो, पीरियोडिक हो या फिर क्या हो, नॉन पीरियोडिक। पीरियोडिक होने का मतलब क्या है भाई, रिपीटिंग मोशन। पीरियोडिक का, का मतलब है repeating motion after certain time interval, ये क्या करे, अपना मोशन को रिपीट करे, तो इसको पीरियोडिक मोशन बोलते हैं। चलो भाई, अगर नॉन पीरियोडिक मोशन है मींस नॉन रिपीटिंग मोशन है, non periodic means non repeating means ऐसा मोशन जो रिपीट ना हो सके तब तो कोई बात नहीं है, नॉन पीरियोडिक है तो कुछ खास बात इसमें पढ़ने को होता नहीं है, रिपीट नहीं कर रहा है भाई, रिपीट नहीं कर रहा, आज class किए आगे हम लोग नहीं किए, कभी किसी रेगुलर टाइम इंटरवल पे तो कर नहीं रहे हैं। तो एक बार गए मुंबई घूमने, एक बार गए हांगकांग घूमने, तो ये सब क्या है भाई, नॉन पीरियोडिक मोशन है, ठीक है, नॉन पीरियोडिक मोशन है, नॉन रिपीटिंग मोशन है। तो नॉन रिपीटिंग है तो कुछ खास बात नहीं है, लेकिन यहाँ पीरियोडिक या रिपीटिंग मोशन है तो दो बात हो सकता है। दो बात क्या हो सकता है भाई, कि ये पीरियोडिक मोशन चाहे तो हमारा नॉन ऑसिलेटरी हो, क्या हो भाई, तो नॉन ऑसिलेटरी हो, या फिर क्या हो, ऑसिलेटरी मोशन हो, ऑसिलेटरी मोशन हो। तो अगर हमारा नॉन ऑसिलेटरी मोशन है मीन्स ऑसिलेशन नहीं है, टू एंड फ्रो मोशन नहीं है, तब तो कुछ खास पढ़ने को इसमें होता नहीं है, कोई बात नहीं है, नॉन ऑसिलेटरी है तो, लेकिन ऑसिलेटरी है, टू एंड फ्रो मोशन हो रहा है about a mean position, oscillatory motion है, तब दो बात हो सकता है। नॉन ऑसिलेटरी है तो कुछ खास बात, कुछ खास बात पढ़ने को है ही नहीं, लेकिन ऑसिलेटरी है तो दो बात हो सकता है। क्या भाई, तो ये ऐसा OSCILLATION एसएचएम हो सकता है या फिर एक ऐसा OSCILLATION भी होता है जो कि नॉन एसएचएम हो, जो कि क्या हो, नॉन एसएचएम हो। तो नॉन एसएचएम है तो कोई बात नहीं है, लेकिन एसएचएम है तो दो बात हो सकता है। क्या भाई, तो ये चाहे तो लीनियर एसएचएम है या फिर क्या है भाई, तो एंगुलर एसएचएम है। लीनियर एसएचएम है तो acceleration is proportional to x, और एंगुलर एसएचएम है तो angular acceleration is proportional to angular displacement theta. ठीक है, तो ओवरऑल हम लोग बात समझ गए भाई कि मोशन में अगर बॉडी है तो रिपीटिंग और नॉन रिपीटिंग दो तरह के मोशन हो सकते हैं। नॉन रिपीटिंग हांगकांग गए, घूम के आ गए वापस, फिर पता नहीं कब जाएंगे कब नहीं आएंगे, अरे भाई स्वर्ग से आ गए ज़मीन पे, अब पता नहीं स्वर्ग कब जाएंगे, तो भाई वो नॉन पीरियोडिक मोशन है। पीरियोडिक मोशन हमारा अगर है तो दो तरह का हम लोग समझे, ऑसिलेटरी या फिर नॉन ऑसिलेटरी। नॉन ऑसिलेटरी का मतलब है पीरियोडिक तो हो बट OSCILLATION नहीं हो। Oscillation means to and fro motion. Oscillation का मतलब क्या है, to and fro, back and forth motion about certain position, back and forth to and fro motion, उसको हम लोग ऑसिलेटरी मोशन बोलते हैं। और यही अगर ऑसिलेटरी मोशन बहुत ज़्यादा फास्ट रेट से चल रहा हो तो उसको हम लोग वाइब्रेटरी मोशन भी बोलते हैं। चलो नॉन ऑसिलेटरी मोशन हो बट वो पीरियोडिक दो तरह के हुए, non oscillatory and oscillatory. Non oscillatory में पीरियोडिक का एग्जाम्पल हम लोग समझ सकते हैं, न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन का रोटेशन पीरियोडिक मोशन, या फिर सन के चारों तरफ अर्थ का रोटेशन, या फिर हम लोग समझ सकते हैं भाई कि अर्थ के चारों तरफ मून का रोटेशन। इस तरह से ये रोटेटरी मोशन जो है वो ऑसिलेटरी नहीं है, क्योंकि ये ऐसे अगर मोशन कर रहा है तो फिर वापस वो ऐसे नहीं जा रहा है बैकवर्ड डायरेक्शन में, नहीं, एक ही तरफ चल रहा है। हाँ ठीक है कि सर्टेन टाइम इंटरवल के बाद फिर से वापस ये यहाँ आएगा और फिर से वही मोशन रिपीट करेगा, फिर से वही मोशन रिपीट करेगा, फिर से वही मोशन रिपीट करेगा। After regular interval of time ये अपने आप को रिपीट करेगा। तो the motion will be known as periodic motion but it is non oscillatory. Non oscillatory, oscillatory तब होता जब हमारा मान लो पेंडुलम की तरह हो, ये ऐसे गया सर्कुलर पाथ पे, फिर वापस आया, फिर ऐसे चला, फिर ऐसे चला, कभी राइटवर्ड जा रहा है तो कभी लेफ्टवर्ड आ रहा है, इस तरह से चल रहा है, तो ये ऑसिलेटरी मोशन हो जाएगा। तो नॉन ऑसिलेटरी के एग्जांपल समझ गए। नॉन ऑसिलेटरी है, पीरियोडिक है, बट ये नॉन ऑसिलेटरी है। और ऑसिलेटरी मान लो स्प्रिंग मास सिस्टम हम लोग ले लेते हैं भाई, कैसा स्प्रिंग मास सिस्टम एक ले लिया, स्प्रिंग से ब्लॉक को अटैच कर दिया, स्मूथ हॉरिजॉन्टल सरफेस पे मान लो इसको हमने डिस्प्लेस करा के छोड़ दिया, तो ये क्या करेगा, मीन पोजीशन के अबाउट ये वाइब्रेट करेगा, इधर से उधर चलेगा, OSCILLATION होगा। या सिंपल पेंडुलम है तो वो भी क्या करेगा कि थोड़ा सा इसको डिस्प्लेस करके छोड़ दो तो ये ऐसे बैक एंड फोर्थ मोशन करता रहेगा और ये इसका सर्टेन टाइम इंटरवल होगा, तुम्हें पता ही है two pi root over L by जी होता है। तो ये भी ऑसिलेटरी मोशन है, ये भी कैसा है, ऑसिलेटरी मोशन है। नॉन ऑसिलेटरी का भी एग्जांपल समझ गया। चलो भाई, ऑसिलेटरी मोशन दो तरह का होता है, SHM simple harmonic motion हो या फिर नॉन एसएचएम हो। तो सिंपल हार्मोनिक मोशन को हम लोग समझेंगे डिटेल में। चैप्टर का नाम ऑसिलेशन है, लेकिन इसमें 95% 98% एसएचएम के बारे में पढ़ने हैं, एसएचएम के बारे में पढ़ने हैं। Simple harmonic motion, simple harmonic motion क्या है, क्यों इसका नाम है, थोड़ा सा हम लोग इसके डिस्कशन करेंगे अभी। हम लोग फिलहाल के लिए भी देखें, क्योंकि इसका नेक्स्ट टॉपिक जो होगा हम लोग इसी पे फोकस करेंगे। लीनियर एसएचएम हो सकता है, मीन्स एक लाइन पे ऑसिलेशन हो रहा हो और सर्टेन कंडीशन सेटिस्फाइड हो, वो कंडीशन होता है acceleration at any arbitrary displacement. मान लो ये मीन पोजीशन है, इससे एक्स डिस्प्लेसमेंट पे अगर एक्सेलरेशन निकालें तो वो एक्सेलरेशन होना चाहिए some constant times x, some constant times the value of displacement. अगर ऐसा होता है तो वो लीनियर एसएचएम है। और एंगुलर एसएचएम के लिए हम लोग देखते हैं एंगुलर एक्सेलरेशन, एंगुलर एक्सेलरेशन जो कि कांस्टेंट टाइम्स एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है। कांस्टेंट टाइम्स क्या है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है। तो ऐसे कंडीशन में हम लोग बोल सकते हैं भाई कांस्टेंट टाइम्स एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, तो ये भी हो जाएगा हमारा एंगुलर एसएचएम का कंडीशन। एंगुलर एसएचएम हमेशा एक आर्क पे होगा भाई, क्योंकि ये एंगल वाइज इसमें एक रेफरेंस होगा, एक हमारा theta is equal to zero समझा जाएगा, रेफरेंस लाइन है, इसी लाइन से एंगल देखेंगे। थोड़े टाइम के बाद ये फाइव डिग्री इधर जा रहा है, फाइव डिग्री इधर जा रहा है, मैक्सिमम तो फाइव डिग्री का एम्पलीट्यूड हो जाएगा। इसका क्या हो जाएगा, फाइव डिग्री का एम्पलीट्यूड हो जाएगा। अगर सेवन डिग्री तक मैक्सिमम जाता है, सेवन डिग्री तक मैक्सिमम जाता है तो सेवन डिग्री का एम्पलीट्यूड हो जाएगा। बट इस कंडीशन में एसएचएम है या नहीं है उसको चेक करने के लिए हम लोग देखेंगे कि थीटा ऑर्बिटरी ओरिएंटेशन पे इसका एंगुलर एक्सेलरेशन कितना है। अगर वो angular acceleration proportional to theta हो जाए तो एंगुलर एसएचएम कहलाए। ठीक है, इस तरह से हम लोग मीनिंग समझे, इसका मीनिंग समझ गए। अब जरा हम लोग देखेंगे कि इसमें मेनली ऑसिलेशन एंड एसएचएम क्या है। ठीक है, ये हम लोग देखेंगे धीरे धीरे करके, लेकिन ये रफली सबसे पहले समरी वाला पॉइंट तो ये याद रखने हैं। चलो नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। एक पहले बात क्लियर कर लें कि ऑसिलेटरी एंड वाइब्रेटरी मोशन क्या है, जो भी हम लोगों ने डिस्कस किया था, थोड़ा बताया भी था। ऑसिलेशन मोशन का मतलब होता है to and fro motion. Oscillation का मतलब क्या है भाई, तो to and fro motion, that is back and forth motion. To and fro motion बोले या फिर क्या बोले भाई, तो बैक एंड फोर्थ मोशन, आगे चले पीछे आए, आगे चले पीछे आए, जस्ट लाइक पेंडुलम या फिर स्प्रिंग मास सिस्टम। पहले भाई मीन पोजीशन, इस मीन पोजीशन बोलते हैं, इक्विलिब्रियम पोजीशन, मीन पोजीशन। यहाँ से राइटवर्ड अगर टू सेंटीमीटर जा रहा हो तो लेफ्टवर्ड भी मैक्सिमम टू सेंटीमीटर ही जाए। तो ये जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट का वैल्यू है, डिस्प्लेसमेंट का maximum value from the mean position is also known as amplitude. इसको एम्पलीट्यूड बोलते हैं हम लोग। बिल्कुल बात ये सब तो सही है भाई। ठीक है, ऑसिलेशन मतलब टू एंड फ्रो और बैक एंड फोर्थ मोशन, लेकिन इसका कुछ टाइम पीरियड होता है, कुछ फ्रीक्वेंसी होता है। वन अपॉन टाइम पीरियड को बोलते हो फ्रीक्वेंसी, वन अपॉन टाइम पीरियड को क्या बोलते हैं भाई, फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। अगर ये फ्रीक्वेंसी मान लो टू हर्ट्ज है। टू हर्ट्ज का मतलब क्या हुआ भाई, एक सेकंड में टू हर्ट्ज का मतलब है two C P S, two cycle per second. Hertz का दूसरा नाम क्या है, C P S, cycle per second. Means ये पीरियोडिक मोशन का, ऑसिलेटरी मोशन का दो साइकिल एक सेकंड में पूरा होता है, तो टू हर्ट्ज बोलेंगे। टू हर्ट्ज का मतलब ये है टू साइकिल पर सेकंड। तो एक सेकंड में दो साइकिल कंप्लीट करता है। साइकिल कंप्लीट करने का मतलब है जहां से चला ये वापस उसी कंडीशन में वहीं पर पहुंचे, उसी कंडीशन मीन्स वेलोसिटी रिपीट हो जाए, जो वेलोसिटी है इसका ना ये रिपीट हो जाए। यहाँ से यहाँ चला, अगर मीन पोजीशन से चला तो मीन पोजीशन तक ऐसे आना है, ये नहीं कि यहाँ से चल के ऐसे वापस आ गए तो हो गया, नहीं, उसी वेलोसिटी को रिपीट करना है। अगर ये टू मीटर पर सेकंड राइटवर्ड था तो यही टू मीटर पर सेकंड राइटवर्ड यहीं पे आ जाए, मीन्स मीन से चले तो वापस मीन पे उसी डायरेक्शन में मूव करता हुआ मिले। या एक्सट्रीम से चले, अगर मान लो एक एक्सट्रीम पोजीशन पे चलें, ये है एक्सट्रीम पोजीशन, तो यहाँ से चले फिर यहाँ पे कंप्लीट हुआ एक OSCILLATION। यहाँ से अगर काउंट करते हैं तो यहाँ से यहाँ चले, यहाँ से यहाँ चले, वापस यहाँ आए, फिर यहाँ आए, तो ये एक OSCILLATION पूरा होगा। तो ठीक है भाई, one upon time period is known as frequency. तो टू साइकिल पर सेकेंड है, तो इसको हम लोग मैंने हम लोगों ने बोला है कि ये भाई OSCILLATION हो रहा है। क्या हो रहा है, ये OSCILLATION हो रहा है, तो ये ऑसिलेटरी मोशन है। लेकिन यही अगर पेंडुलम या स्प्रिंग मास सिस्टम या कोई भी सिस्टम जो ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहा है वो 200 हर्ट्ज का कर रहा हो, मान लो for example tuning fork, tuning fork को हम लोगों ने इसके प्रॉन्ग्स को पैड से स्ट्राइक किया और ये वाइब्रेट करना शुरू कर दिया। अब ये जब वाइब्रेट करेगा तो इसका ये फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन, ये वाइब्रेशन जो कर रहा है इतना जल्दी जल्दी कर रहा है कि 200 साइकिल पर सेकंड कर रहा है, 200 साइकिल पर सेकंड कर रहा हो तो इस कंडीशन में इसको हम लोग ऑसिलेटरी मोशन ना बोल करके क्या बोलेंगे, वाइब्रेटरी मोशन बोलेंगे। So oscillation and vibration are basically not different. Difference है फ्रीक्वेंसी का वैल्यू का। समझो बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है तो इसको हम लोग बोलेंगे वाइब्रेशन है, ऐसे ऐसे चल रहा हो तो इसको क्या बोलेंगे, OSCILLATION है। ऐसे ऐसे चल रहा हो तो ये क्या है, OSCILLATION है। लेकिन ऐसे ऐसे वाइब्रेट कर रहा हो, जल्दी जल्दी चल रहा हो तो इस कंडीशन में बोलेंगे वाइब्रेशन। ठीक है, वाइब्रेशन, इसमें कुछ खास डिफरेंस नहीं है, सिर्फ फ्रीक्वेंसी के वैल्यूज़ का डिफरेंस है। अब जरा हम लोग देखें कि एसएचएम आखिर में क्या हुआ और उसके कंडीशन क्या होते हैं वो भी जरा समझेंगे। तो एसएचएम क्या है, नाम से ही क्लियर है, सिंपल हार्मोनिक मोशन। दो तरह से समझते हैं, देखो सिंपल हार्मोनिक मोशन, तो सिंपल हार्मोनिक ध्यान से समझना भाई, और ये कह रहे हैं मोशन, ठीक है भाई। हार्मोनिक, तो हार्मोनिक फंक्शन दो होते हैं ट्रिगोनोमेट्री में, सिक्स फंक्शन है भाई, सिक्स फंक्शन है ना ट्रिगोनोमेट्रिक, साइन कोसाइन और टेन। साइन का रेसिप्रोकल कोसेक, कॉस का सेक और टेन का कॉट, सबको पता है सिक्स फंक्शन है ट्रिगोनोमेट्री में, जिसमें से sine and cos, sine and cosine, इन दो का जो ग्राफ होता है वो इस तरह का होता है।
इस तरह का होता है। बाकी का ग्राफ डिफरेंट होता है, लेकिन इन दोनों का ग्राफ इस तरह का होता है। साइन और कॉस का ग्राफ इस तरह का होता है। साइन अगर ये है तो कॉस हमारा ऐसे है, खास डिफरेंस नहीं, बस थोड़ा सा पाई बाई टू का डिफरेंस होता है। तो साइन और कॉस का साइनोसॉइडल फंक्शन है। साइन एंड कॉस को कलेक्टिवली हम लोग बोलते हैं साइनोसॉइडल फंक्शन, साइनोसॉइडल फंक्शन। ये जो फंक्शन है, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, उसको हम लोग साइनोसॉइडल फंक्शन बोलते हैं, साइनोसॉइडल फंक्शन बोलते हैं। और इसका एक और नाम है, इन दोनों का एक और नाम है, वो है हार्मोनिक फंक्शन। एक, एक और क्या नाम है भाई, तो हार्मोनिक फंक्शन नाम है। साइनोसॉइडल फंक्शन और हार्मोनिक फंक्शन किसको बोलते हैं भाई, साइन एंड कॉस को, बाकी फोर को नहीं बोलते हैं। Out of six trigonometric function only sine and cosine whose graph is sinusoidal. Sinusoidal इसको बोलते हैं, साइनोसॉइडल इसको बोलते हैं। तो उसको साइनोसॉइडल फंक्शन बोलेंगे साइन और कॉस को, या फिर इसको हम लोग हार्मोनिक फंक्शन भी बोलते हैं, इसका नाम है। तो हार्मोनिक फंक्शन समझ गए। अब ऐसा मोशन जिसमें ऐसा मोशन, देखो OSCILLATION हो रहा है, OSCILLATION हो रहा है, तो भाई एक मीन पोजीशन है जिसको हम लोग x इक्वल टू जीरो से रिप्रेजेंट करते थे, याद होगा x इक्वल टू जीरो से रिप्रेजेंट करते थे। ये Revision class है, आप सोचेंगे कि बिल्कुल जीरो लेवल से और मैं 95% कॉन्सेप्ट मेरे माइंड में आ जाए, जीरो लेवल से नहीं स्टार्ट हो रहा है ये, जीरो लेवल से एक्सपेक्ट मत करना, इसमें थोड़ा तो आपको याद होना चाहिए, ट्वेंटी थर्टी फोर्टी परसेंट तो याद होना चाहिए। एक मीन पोजीशन होता था जिसको एक्स इक्वल टू जीरो बोलते हैं, और ये मीन पोजीशन होता है जिसपे नेट फोर्स जीरो हुआ होता है, net force zero oscillating system पे, यानी जो ऑसिलेट कर रहा है पार्टिकल उसका एम मास है, लेकिन उस पे नेट फोर्स यहाँ जीरो रहेगा, ठीक है। तो ये मीन पोजीशन है। अब इससे ये डिस्प्लेसमेंट हुआ, मान लो ये एक्स डिस्प्लेसमेंट हुआ भाई, एक्स डिस्प्लेसमेंट पे है, एक्स का वैल्यू मैक्सिमम कहाँ तक जाएगा भाई, तो मान लो ये एक्स का मैक्सिमम वैल्यू 5 सेंटीमीटर तक जा रहा हो, तो एम्पलीट्यूड को बोलते हैं हम लोग 5 centimetre. Amplitude is nothing but maximum value of displacement from the mean position. Mean position से ही डिस्प्लेसमेंट काउंट करते हैं, ठीक है भाई। तो ये जो डिस्प्लेसमेंट है, ध्यान देना, डिस्प्लेसमेंट टाइम के साथ वेरी करेगा, क्योंकि कभी ये यहाँ है तो फिर थोड़े टाइम बाद यहाँ है, एक्स का वैल्यू 4 सेंटीमीटर हो गया, एक्स का वैल्यू 5 हो गया, फिर एक्स का वैल्यू 4 हुआ, फिर 3 हुआ, फिर 2 हुआ, फिर 1 हुआ, फिर 0 हुआ, फिर minus one, minus two, minus three, minus four, minus five तक हुआ। मीन्स एक्स का वैल्यू माइनस फाइव भी हो रहा है, माइनस फाइव सेंटीमीटर हो रहा है, एक्स का वैल्यू 5 सेंटीमीटर हो रहा है, और ये एक्स का वैल्यू हमारा माइनस फाइव से लेकर के 5 तक कुछ भी वेरी करता रहता है as a function of time, ठीक है भाई। तो हमने 5 को क्या बोला भाई, तो एम्पलीट्यूड बोला, 5 को क्या बोला, तो एम्पलीट्यूड बोला। अब जरा इस पर ध्यान देते हैं, इस पे ध्यान देते हैं। ये मैं बताना चाह रहा हूँ कि हम लोग सिंपल हार्मोनिक मोशन किसको बोलेंगे। ऐसा मोशन, ऐसा मोशन जिसमें Displacement from the mean, displacement from the mean can be represented by, displacement from the mean can be represented by harmonic function, sine हो या कॉस हो। Harmonic function as a function of time जो हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे, टाइम के साथ जो वेरी करेगा ये एक्स, वो हार्मोनिक फंक्शन से रिप्रेजेंट हो और वो अपने सिंपलेस्ट फॉर्म में हो। सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होगा भाई? सिंपलेस्ट फॉर्म ये होगा कि एक ही टर्म हो, ऐसा ना हो कि sine omega t plus sine two omega t, अरे भाई तो ये तो कॉम्प्लेक्स हो गया, ये तो कॉम्प्लेक्स हो गया, ये हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म में थोड़ी दिख रहा है, ये हार्मोनिक फंक्शन तो है बट ये सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं है। अब मान लो sine omega t plus cos two omega t है, ऐसा करके है, या कुछ भी मल्टीप्लाई कर दिए, मल्टीप्लाइड बाई this है, तो ये सिंपलेस्ट फॉर्म नहीं हुआ। Simplest form, simplest form means एक ही टर्म हो, उससे सिंपल क्या हो सकता है, कुछ भी नहीं, लेकिन रहे हार्मोनिक फंक्शन। तो हार्मोनिक फंक्शन के सिंपलेस्ट फॉर्म से रिप्रेजेंट हो ऐसा motion, displacement from the mean, ऐसा OSCILLATION जिसमें ऐसा मोशन, OSCILLATION का ऐसा मोशन जो जिसमें displacement from the mean at any time is represented by simplest form of harmonic function. वो सिंपलेस्ट फॉर्म हमारा एक ही टर्म वाला होना चाहिए। हार्मोनिक तो कुछ भी हो सकता है, साइन भी हो सकता है, कॉस भी हो सकता है, लेकिन वो सिंपलेस्ट फॉर्म में हो तो उसको हम लोग सिंपल हार्मोनिक मोशन बोलेंगे। ऐसा OSCILLATION जिसमें displacement from the mean can be represented by simplest form of harmonic function, that is single term of harmonic function. एक ही टर्म हो, single term of harmonic function हो, तो वो हमारा OSCILLATION एसएचएम के नाम से जाना जाएगा। कौन सा OSCILLATION जिसमें मीन पोजीशन से displacement at any time can be represented by the simplest, that is single term of harmonic function, that is sine और कॉस फंक्शन से रिप्रेजेंटेबल हो, वही हमारा सिंपल हार्मोनिक मोशन होगा। एक डेफिनेशन ये है, एक तो इस तरह से हम लोग समझते हैं। दूसरा क्या समझते हैं भाई, तो दूसरा वे है ये कि ऐसा OSCILLATION, ऐसा OSCILLATION जिसमें मीन पोजीशन से एक्स डिस्प्लेसमेंट पर अगर हम लोग देखें और इसका एक्सेलरेशन निकालें, एक्स डिस्प्लेसमेंट पे एक्सेलरेशन देखा जा रहा है तो वो है कांस्टेंट टाइम्स डिस्प्लेसमेंट, मीन जितना ज़्यादा एक्स उतना ज़्यादा एक्सेलरेशन का वैल्यू, बट होगा हमारा minus, that is x positive के लिए एक्सेलरेशन निगेटिव, एक्स पॉजिटिव के लिए एक्सेलरेशन निगेटिव मतलब टुवर्ड्स द मीन पोजीशन। जब एक्स हमारा पॉजिटिव है तो एक्सेलरेशन निगेटिव, that is किधर होगा, तो टुवर्ड्स द मीन। देखो x यहाँ पे पॉजिटिव है, x इक्वल टू जीरो यहाँ समझते हैं हम लोग, इधर x axis मान लो हमने समझा, इधर क्या समझा भाई, तो x axis समझा। तो when x is positive, displacement जो पॉजिटिव है तो इसमें एक्सेलरेशन जो आए वो निगेटिव आए, तो x पॉजिटिव के लिए एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, minus constant times x, that is directed towards mean रहे। और x जब निगेटिव हो, X जब निगेटिव हो, x negative हो गया इस डायरेक्शन में जब डिस्प्लेसमेंट रहा तो x negative होने पे हमारा एक्सेलरेशन पॉजिटिव हो जाए। देखो x negative रखोगे, मान लो माइनस टू सेंटीमीटर रखा तो माइनस माइनस प्लस होकर के एक्सेलरेशन हमारा क्या हो जाए, पॉजिटिव हो जाए। जब x negative है, यहाँ पे x हमारा निगेटिव है तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव है, ऐसा होना चाहिए। मीन्स ऐसा OSCILLATION, ऐसा OSCILLATION जिसमें acceleration at any arbitrary displacement x is proportional to the displacement value and it is always directed towards mean. और ऑलवेज ये क्या है, डायरेक्टेड टूवर्ड्स मीन हो तो वो भी हमारा SHM कहलाएगा। फिर से बोल रहा हूँ, SHM is such an oscillation in which displace, in which acceleration at any displacement is proportional to the displacement and acceleration is always directed towards mean. X positive के लिए negative direction में रहे, x negative के लिए positive direction में रहे, it means always mean की तरफ acceleration रहे। अगर हमारा mean से rightward है तो acceleration उधर mean की तरफ चला जाए, that is leftward हो जाए, और जब x negative है तो हमारा positive बन करके acceleration हमेशा हमेशा towards the mean हो। Means such an oscillation in which acceleration is proportional to displacement and acceleration is acceleration is directed towards mean position, directed always directed towards mean position, ऐसा भी हम लोग डिफाइन करते हैं। तुमने ऐसा लिखा होगा, स्कूल वाले ज़्यादातर यही लिखाते हैं कि such an oscillation in which acceleration at any arbitrary displacement is directly proportional to the displacement and the acceleration is always directed towards the mean position. Means x positive के लिए acceleration negative हो और x negative के लिए acceleration positive हो। ठीक है, इस तरह से दो डेफिनेशन हम लोग समझते हैं। अगर इक्वेशन दिया हो तो इस तरह से चेक कर सकते हैं कि भाई single term of harmonic function है या नहीं, इक्वेशन से ऐसे चेक कर लेंगे। या फिर कोई सिचुएशन दिया हो, कोई सिचुएशन दिया हो, मान लो ये सिंपल पेंडुलम ही दिया, पता नहीं है एसएचएम होगा कि नहीं होगा, अरे भाई तो इसमें क्या करोगे, ये इक्वेशन तो लिखा हुआ है नहीं जो ऐसे हम लोग कंपेयर करके दिखा देंगे, इक्वेशन नहीं लिखा हुआ, सिचुएशन दिया हुआ, तो इसमें क्या करेंगे, तो मीन से मीन से एक्स डिस्प्लेसमेंट पे देखेंगे कि इसमें जो नेट फोर्स है वो कितना है, और फोर्स जब निकल जाएगा तो एक्सेलरेशन मिल जाएगा। भाई एक्सेलरेशन कितना है तो एक्सेलरेशन हम लोग निकाल लेंगे, भाई एक्स डिस्प्लेसमेंट पे जो भी फोर्स था नेट डिवाइडेड बाय मास करके एक्सेलरेशन निकाल लेंगे, और एक्सेलरेशन निकाल करके चेक करेंगे कि ये कंडीशन है या नहीं। जैसे ही ये दिखेगा कि ये कंडीशन है तो समझ जाएंगे कि सिस्टम है। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर बात है यहाँ तक, कोई परेशानी नहीं। तो दो तरह से हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं सिंपल हार्मोनिक मोशन को, चाहे तो OSCILLATION में देख ले हम लोग ये, या फिर देख ले इक्वेशन दिया हुआ है तो ये, और दोनों में से कोई एक दिख जाए तो दूसरा ऑटोमेटिकली होगा, वो भी बात को हम लोग समझें। अगर देखो ये फर्स्ट जो डेफिनेशन हम लोगों ने समझा, फर्स्ट डेफिनेशन जो हम लोगों ने समझा कि ऐसा OSCILLATION जिसमें displacement from the mean can be represented by simplest form of harmonic function, that is single term containing harmonic function. अगर ये है, अगर ये डेफिनेशन है तो ये भी ऑटोमेटिकली है। कैसे, ये जरा देखो। अगर मान लो इसको मैं डिफ्रेंशिएट करके चेक करना चाहूँ कि ये जिस एसएचएम को रिप्रेजेंट कर रहा है उसमें क्या ये कंडीशन होता है, क्या ये कंडीशन है कि एक्सेलरेशन निकालें हम लोग तो वो directed towards the mean and directed towards the mean रहे और प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट रहे। तो देखो भाई चेक करके निकाल सकते हैं। When displacement is available as a function of time तो हम लोग differentiating with respect to time करके वेलोसिटी और एक बार और डिफ्रेंशिएट करके एक्सेलरेशन भी निकाल सकते हैं। तो एक बार हमने डिफ्रेंशिएट किया तो भाई d x by d t कर रहे हैं तो क्या मिलेगा हमें, ए साइन ओमेगा टी का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा भाई, तो कॉस ओमेगा टी हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। साइन ओमेगा टी का cos omega t multiplied by omega, तो ये क्या हो जाएगा भाई, तो A omega cos omega t हो गया। ठीक है भाई, A omega cos omega t velocity है। एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा भाई, तो एक्सेलरेशन के लिए तो हम लोग को फिर से डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। चलो भाई फिर से डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो डिफ्रेंशिएशन ऑफ, ये तो ए ओमेगा आया था, वेलोसिटी जो आया था A omega cos omega t आया था, इसको हम लोग फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो यहाँ ए ओमेगा जो है वो कांस्टेंट है, बाहर आ गया, और कॉस ओमेगा टी का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा भाई, तो कॉस ओमेगा टी का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा minus of sine omega t और इंटू ओमेगा। ऐसा ही तो होता है भाई, बिल्कुल होता है, ऐसा ही होता है। तो यहाँ से क्या मिल जाएगा हमें, माइनस हो गया, एक ओमेगा सीधे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस ओमेगा स्क्वायर ए और आ गया साइन ओमेगा टी। तो इससे क्या मिल गया भाई, तो एक्सेलरेशन एट डिस्प्लेसमेंट एक्स, मतलब acceleration as a function of time. ये भी देखें एक्सेलरेशन हमारा ये मिला माइनस ओमेगा स्क्वायर और ए साइन ओमेगा टी को क्या लिखेंगे, एक्स लिखेंगे। एक्सेलरेशन जो हमें मिला वो क्या मिला भाई, तो माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स मिला। It means constant times x मिला। एक्सेलरेशन जो मिला हमें वो क्या मिला, तो कांस्टेंट टाइम्स एक्स मिला, displacement from the mean position. तो देख रहे हो कि अगर ये सेटिस्फाइड है तो automatically velocity and hence acceleration जब निकाला तो ये ऑटोमेटिकली सेटिस्फाइड है। मीन्स अगर फर्स्ट मेथड से हम लोग एसएचएम को डिफाइन कर रहे हैं और सेकंड मेथड क्या था भाई कि ये सीधा सिचुएशन पे चेक करें तो देख रहे हो ये है तो ये भी ऑटोमेटिकली है, सिमिलरली ये है तो ऑटोमेटिकली ये भी होगा। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग जब इक्वेशन अवेलेबल हो तो इससे चेक कर सकते हैं, जब सिचुएशन अवेलेबल हो तो सिचुएशन में एक्सेलरेशन निकाल करके वो भी चेक कर सकते हैं। और जैसे ही तुम्हें ओमेगा मिल जाए, जैसे ही तुम्हें ओमेगा मिल जाए तो टाइम पीरियड भी निकाल लेना, वो क्या होता है भाई, तो टू पाई बाई ओमेगा होता है। तो ये तो हम लोग समझते हैं। कंडीशन क्या हुआ, तो कंडीशन हम लोग चेक कर लिए, acceleration should be proportional to displacement value and acceleration should always be directed towards the mean position. ठीक है, क्लियर है यहां तक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन निकालें एसएचएम के कंडीशन में। तो ठीक है भाई, अब पहले वेलोसिटी देखते हैं। तो वेलोसिटी देखें तो हम लोगों ने अभी देखा कि x is equal to A sine omega t ले लिया था या ए कॉस ओमेगा टी ले लिया था, कुछ भी हम लोग ले लें तो ठीक है भाई। अगर x is equal to हम लोगों ने ए साइन ओमेगा टी लिया है तो वेलोसिटी तो निकाल ही सकते हैं, एक्सेलरेशन भी निकाल सकते हैं, जो अभी हम लोगों ने निकाला था। तो पहले वेलोसिटी निकाला, तो वेलोसिटी के लिए तो भाई d x by d t करने होते हैं, और d x by d t जब करते हो तो डिफ्रेंशिएट किसको करोगे, तो ए साइन ओमेगा टी को डिफ्रेंशिएट किया था भाई। तो ए साइन ओमेगा टी को जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिला था, ए और साइन ओमेगा टी का हुआ omega into cos omega t. Sine omega t का कॉस ओमेगा टी होता है, लेकिन मल्टीप्लाइड बाई टी का जो कोफिशिएंट है ओमेगा, वो भी आएगा। चेन रूल अप्लाई करोगे तो ये मिल गया A omega cos omega t. तो सिमिलरली एक्सेलरेशन जब निकाला था तो क्या मिला था हमें, एक्सेलरेशन मिला था, तो ये ए ओमेगा कांस्टेंट था और डिफ्रेंशिएट किसको करना पड़ा भाई, तो कॉस ओमेगा टी को डिफ्रेंशिएट करना पड़ा। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने ये किया भी था। तो ए ओमेगा और इसका क्या हो जाएगा भाई, तो कॉस ओमेगा टी का होता है minus of sine omega t और मल्टीप्लाइड बाई ओमेगा। बिल्कुल ठीक बात है, यहाँ तक भाई क्लियर है। तो ये एक्सेलरेशन जो आया minus omega square into minus omega square A into sine omega t आया। ठीक है भाई, बिल्कुल ये आ गया। अब जरा हम लोग देखें कि इसको, ये तो acceleration as a function of time मिल गया, ये acceleration as a function of time मिल गया। और अगर acceleration as a function of x चाहिए तो acceleration as a function of x है, acceleration is equal to minus omega square और ए साइन ओमेगा टी को हम लोगों ने एक्स लिखा, तो यहाँ पे ये मिल गया acceleration as a function of x. ठीक है भाई। सिमिलरली वेलोसिटी जो ये आया था, वेलोसिटी जो ये आया था, ये क्या आया था भाई, तो velocity as a function of time आया। अगर हम लोगों को चाहिए कि नहीं भाई वेलोसिटी हमें एक्स के टर्म में बताओ, कितने एक्स, कितना डिस्प्लेसमेंट पे क्या है वेलोसिटी, तो वेलोसिटी यहाँ पे as a function of x निकालना चाहें तो हम लोगों को एक्स लाना पड़ेगा। कैसे लाएंगे भाई, तो ए ओमेगा तो है ही, ए ओमेगा तो है ही हमारा, और कॉस ओमेगा टी को अगर हम लोग यहाँ से रिप्लेसमेंट करें एक्स के टर्म में अगर चाहिए तो यहाँ पे देख रहे हो कि साइन ओमेगा टी का वैल्यू जो है, साइन ओमेगा टी का वैल्यू वो एक्स अपॉन ए है। तो इसको अगर कॉस ओमेगा टी को हम लोग चाहें तो लिख सकते हैं one minus sine square omega t, root under डाल दिया तो मिल जाएगा one minus sine square omega t cos square omega t, root under डाल दिया भाई, ठीक है। तो ये हो गया A omega under root one minus. ये हम लोग इसलिए कर रहे हैं, कॉस को साइन में इसलिए ला रहे हैं कि हमें टाइम नहीं चाहिए, हमें चाहिए as a function of x. तो टाइम कैसे निकालें, तो एक्स टाइम के साथ यहाँ पे है तो यहाँ से हमने साइन ओमेगा टी निकाल लिया ताकि हम लोग टाइम को हटा करके एक्स के टर्म में लिख पाएँ। तो one minus sine omega t को अगर एक्स बाई ए लिखें तो देखो टाइम गायब हो गया और हमें मिल गया ये। तो इससे देखो क्या मिला, तो ए ओमेगा और under root one minus x square upon A square. और अगर इसको हम लोग इवेलुएट करें और इसको इवेलुएट किया जाए तो वेलोसिटी is equal to क्या मिल जाएगा भाई, तो ये ए ओमेगा और ये अगर हम लोग इसका एलसीएम लें तो ये मिल जाएगा ए स्क्वायर, एलसीएम आ जाएगा इसका, ठीक है, और ये ए से कैंसिल भी हो जाएगा, तो यहाँ पे लास्ट में बच जाएगा, ये हो जाएगा A square minus X square, A square minus X square, और ये स्क्वायर जो इधर आया वो ऐसे आ जाएगा, ए ए कैंसिल हो जाएंगे और तब मिल जाएगा हमें वेलोसिटी, वेलोसिटी का वैल्यू मिल जाएगा omega root over A square minus X square. ये मिल गया speed as a function of, यानी velocity as a function of X हम लोग निकाल सकते हैं। Speed as a function of X है ये, ठीक है। अगर हमारा पॉजिटिव समझेंगे राइट वर्ड में है, लेफ्ट वर्ड में है, सो वेलोसिटी भी बोल सकते हैं। तो velocity as a function of X हो गया और यहाँ velocity of as a function of time हो गया, इधर acceleration as a function of X हो गया और acceleration as a function of time भी हो गया। तो इस तरह से हम लोग एक्सेलरेशन एंड वेलोसिटी समझ सकते हैं। इसका हम लोग ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी हमें समझना ज़रूर चाहिए। देखो भाई, जो एग्जाम्पल लिया है उस हिसाब से हम लोग बात करें, जो एग्जाम्पल लिया है उसी के अकॉर्डिंगली बात करते हैं, थोड़ा सा कलर चेंज करके। चलो भाई, तो यहाँ पे मान लो हम लोग निकालना चाहते हैं, यहाँ पे ग्राफ ड्रॉ करना चाहते हैं कि ये x as a function of time क्या था। तो x as a function of time बोले तो ए साइन ओमेगा टी था। X as a function of time क्या था, ए साइन ओमेगा टी। तो ऐसा बोल सकते हो x का मैक्सिमम वैल्यू हो गया प्लस ए, और x का इस डायरेक्शन में यानी कि अपोजिट में जो हमारा है मैक्सिमम वैल्यू वो भी a है। तो इसलिए इसको एम्पलीट्यूड बोलते हो भाई, x का मैक्सिमम वैल्यू को एम्पलीट्यूड बोलते हैं। इस तरह से x as a function of time vary कर रहा है। इसी पे अगर तुम्हें चाहिए कि नहीं भाई x तो ठीक है लेकिन हमें वेलोसिटी भी दिखाना है, तो velocity as a function of time दिखाना चाहते हो तो क्या दिखाओगे भाई, तो velocity as a function of time दिखाना चाहोगे तो वो वेलोसिटी क्या आया था भाई, तो A omega cos omega T. तो ठीक है भाई, A omega cos omega T, तो कॉस वाले की तरह काम करेंगे भाई। ये है तुम्हारा reference line, cos omega T का ग्राफ हमारा इस तरह से चलेगा भाई। कॉस ओमेगा टी का ग्राफ, क्योंकि A omega cos omega T है तो कॉस ओमेगा टी का जो ग्राफ होगा उसी के अकॉर्डिंगली ये काम करेगा। तो कॉस ओमेगा टी का ग्राफ इस तरह से हम लोग दिखाएंगे। तो ये वाला मैक्सिमम वैल्यू जो है वो ए ओमेगा है और ये निगेटिव में मैक्सिमम वैल्यू वो हो जाएगा माइनस ए ओमेगा। और ये जो ग्राफ दिखाया तुमने वो किसका ग्राफ दिखाया भाई, तो ये इस वेलोसिटी का as a function of time graph दिखाया। इसमें और इसमें कुछ खास डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा इसका मैक्सिमम वैल्यू में डिफरेंस है और फेज में देखो पाई बाई टू का डिफरेंस है। मीन्स इसको पाई बाई टू शिफ्ट करो तो साइन को पाई बाई टू से शिफ्ट करने पे ये कॉस आता है, कॉस को पाई बाई टू शिफ्ट करने पे तो साइन और कॉस एक्चुअली में सिर्फ फेज का इनमें डिफरेंस होता है, सिर्फ फेज का डिफरेंस होता है और कोई डिफरेंस नहीं होता है इसमें साइन और कॉस। ठीक है, ये पता लगा। तो एक्स और वेलोसिटी तुमने रिप्रेजेंट कर दिया। अब चाहते हो तुम कि भाई एक्सेलरेशन भी इस पे रिप्रेजेंट करें, तो एक्सेलरेशन भी हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो एक्सेलरेशन कैसे रिप्रेजेंट करोगे भाई, एक्सेलरेशन कैसे रिप्रेजेंट करोगे वो हम लोग देखते हैं भाई। चलो एक्सेलरेशन कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो वही रेफरेंस लाइन को आगे बढ़ाते हैं हम लोग। वही रेफरेंस लाइन मीन्स ये है पाई और ये वाला है two pi, pi and two pi, ये है पाई और ये वाला है टू पाई। ठीक है भाई, तो इस तरह से दिखा रहे हैं। अब एक्सेलरेशन दिखाना चाहते हो तो देखो acceleration as a function of time था minus omega square A sine omega t, mean जो साइन ओमेगा टी है उसी में माइनस लगने हैं। तो साइन ओमेगा टी कैसा होता है भाई, तो साइन ओमेगा टी पहले मैं दिखा देता हूँ कि साइन ओमेगा टी कैसा होता है। तो साइन ओमेगा टी तो ऐसा था, साइन ओमेगा टी तो ऐसा था भाई, साइन ओमेगा टी का ग्राफ इस तरह से था, ठीक है भाई, साइन ओमेगा टी का ग्राफ इस तरह से था, क्लियर है। लेकिन हम लोगों को चाहिए क्या भाई, तो minus omega square A sine omega t. तो साइन ओमेगा टी है तो पहले माइनस साइन ओमेगा टी करो। अच्छा भाई, तो माइनस साइन ओमेगा टी करोगे तो क्या बन जाएगा, तो माइनस साइन ओमेगा टी करोगे तो ये बन जाएगा, माइनस साइन ओमेगा टी करोगे तो ऐसे बन जाएगा, ये है minus of sine omega t, ठीक है भाई, minus of sine omega t ये वैल्यू हो गया, क्लियर है यहाँ तक। चलो ठीक है, थोड़ा सा डिलीट कर दो भाई, ज़्यादा लंबा हो गया इधर, ठीक है, इस तरह से क्लियर है। तो ये माइनस साइन ओमेगा टी हो गया, ये क्या हो गया, minus of sine omega t दिखाया, minus of sine omega t दिखाया। अब हमें क्या दिखाना था, minus omega square A sine omega, तो ओमेगा स्क्वायर ए से मल्टीप्लाई कर दो, तो ओमेगा स्क्वायर ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो ठीक है भाई, जहां पे इसको वन होना था वहां पे ओमेगा स्क्वायर ए होगा, जब माइनस वन होगा तो माइनस ओमेगा स्क्वायर ए हो जाएगा, इसलिए माइनस ओमेगा स्क्वायर ए कुछ इस तरह का बन जाएगा, क्योंकि माइनस साइन ओमेगा टी जब पता है तो minus omega square A sine omega t वो ऐसे बन जाएगा। यही होगा कि अब ये ओमेगा स्क्वायर ए इतना वैल्यू में चलेगा भाई, इसका मैक्सिमम वैल्यू, और इधर जो चलेगा वो क्या हो जाएगा भाई, तो ओमेगा स्क्वायर ए हो जाएगा ये, इस तरह से। सो, हमारा ये ये जो वाइट वाला दिख रहा है, यानी कि अगर हम लोग ग्रीन से दिखाना चाहें तो ग्रीन से भी दिखा सकते थे, अगर मैं येलो से दिखा देता हूँ, चलो ये येलो से दिखा देता हूँ, ये वाला जो ग्राफ है, ये जो ग्राफ है ये हमारा हो गया एक्सेलरेशन का ग्राफ, ये वाला हो गया येलो वाला, वो हो गया एग्जैक्ट एक्सेलरेशन का ग्राफ। तो एक्सेलरेशन का ग्राफ ये इस तरह से चलेगा, ठीक है, ये येलो वाला हो गया एक्सेलरेशन का ग्राफ। तो ये एक्सेलरेशन का ग्राफ इस तरह से हम लोग दिखा सकते हैं, ठीक है, यहाँ से ऐसे हम लोगों ने एक्सेलरेशन का ग्राफ दिखाया, ठीक है, इस तरह से एक्सेलरेशन का ग्राफ हो गया। तो एक ही पे हम लोग ग्राफ दिखा सकते हैं इस तरह से, जैसे x as a function of time है वैसे ही velocity as a function of time है, और इधर क्या है, ये acceleration as a function of time है, acceleration as a function of time है। क्लियर है यहाँ तक बात। चलो एक चीज और दिखाऊं अब मैं तुम्हें। हम लोग अब चाहें तो एक चीज़ और आता है, पूछता है भाई, ये ये सब तो आपको समझना ही है। और भी पूछा जा सकता है कि वेलोसिटी को as a function of x, जैसे ये आया था velocity as a function of x, तो ये आया था omega a square minus x square, इस तरह का है। तो स्पीड का ग्राफ, ये स्पीड का अगर एक्स के टर्म में ग्राफ दिखाना चाहोगे तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड ग्राफ होगा, भाई स्क्वायर करना पड़ेगा और omega square a square minus omega square x square ऐसा हो जाएगा तुम्हारा, ऐसा हो जाएगा, v square is equal to this. तो इसको ग्राफ प्लॉट करना चाहोगे तो इसका ग्राफ थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड आएगा, तुम्हारे सिलेबस से थोड़ा बाहर रहेगा, ठीक है। अभी तो इसकी ज़रूरत है नहीं, इसलिए ये ग्राफ ज़रूर आपको याद रखने हैं, ये ग्राफ ज़रूर याद रखने हैं। हम लोग एनर्जी में जब वेरिएशन दिखाएंगे तो energy as a function of x and energy as a function of time, वो दोनों हम लोगों को ग्राफिकली भी समझना होगा, दोनों ग्राफिकली भी समझना होगा। लेकिन ये फॉर्मूला ज़रूर याद रखने हैं और acceleration is equal to minus omega square x भी ज़रूर याद रखने हैं। Means acceleration as a function of x, velocity as a function of x ज़रूर ध्यान रखने हैं। और साइन में लेके चले थे तो तुमने साइन में जब एक्स को लेके चले थे तो तुम्हारा वेलोसिटी ऐसे निकला। तुम चाहते तो यहाँ पे साइन के बदले में कॉस भी ले सकते थे, और जब यहाँ कॉस लेते तो इधर साइन आता, फिर एक बार और डिफ्रेंशिएट करते तो फिर से वापस कॉस आता और हमारा ये वाला फॉर्मूला ज़रूर फिट होता। It means sign का लेके चलो या कॉस का लेके चलो, a is equal to minus omega square x आना ही आना है। That is acceleration proportional to x and always directed towards mean, ये होना ही होना है। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर साइन के बदले में कॉस होता तो ये कॉस वाला आ जाता, इधर साइन वाला बन जाता, फिर ये वापस कॉस वाला आ जाता। अभी हमारा ये एक्स साइन वाला था तो ये कॉस वाला आया, ये हमारा माइनस साइन स्क्वायर वाला आया, तो माइनस साइन वाला फंक्शन आ गया। तो इस तरह से हम लोग जो भी हो logic will remain same. Sine लेके चला है तो उसके हिसाब से आएगा, कॉस लेके चलोगे तो उसके अकॉर्डिंगली आएगा। चलो नेक्स्ट पॉइंट पे चले हम लोग, force law in SHM. तो एसएचएम में हम लोगों ने देखा कि कोई भी एसएचएम अगर होना है तो ये ज़रूर सेटिस्फाइड होना है। एक्स डिस्प्लेसमेंट पे हमारा एक्सेलरेशन होना चाहिए प्रोपोर्शनल टू एक्स। तो अगर एक्सेलरेशन पता है तो क्या हम लोग फोर्स नहीं, फोर्स का लॉ नहीं बता सकते? एक्सेलरेशन का लॉ बता रहे हैं कि एसएचएम के लिए एक्सेलरेशन इस लॉ से बंधा होना चाहिए, इस लॉ से कॉन्स्ट्रेंट होना चाहिए if the oscillation is to be SHM. तो सिमिलरली हम लोग फोर्स से रिलेटेड लॉ भी बोल सकते हैं कि अच्छा अगर एसएचएम होना है तो एक्स डिस्प्लेसमेंट पे, एक्स डिस्प्लेसमेंट पे जो फोर्स होना चाहिए वो मास इंटू एक्स डिस्प्लेसमेंट पे जो एक्सेलरेशन होता है उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए, क्योंकि एसएचएम का कंडीशन तो ये सेटिस्फाई करता है। तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि भाई मास इंटू एक्सेलरेशन जो कि माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है उसके हिसाब से काम होना चाहिए। It means at arbitrary displacement x force will be Minus of m omega square x. और एम ओमेगा स्क्वायर क्या हुआ भाई, तो कुछ कांस्टेंट हुआ। It means minus of constant times x होना चाहिए। Means force should be proportional to x, value of force should be proportional to x and force should be always directed towards the mean, directed towards the mean, ये होना चाहिए। जैसे एसएचएम का कंडीशन हम लोग लिखते हैं एक्सेलरेशन के लिए, क्या दो कंडीशन हुआ भाई, acceleration should be proportional, acceleration का वैल्यू जो है वो प्रोपोर्शनल टू एक्स होना चाहिए और एक्सेलरेशन का डायरेक्शन क्या होना चाहिए भाई, तो माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स का डायरेक्शन, एक्स जिधर होगा उसके अपोजिट होगा क्योंकि माइनस लगा हुआ है। सिमिलरली हम लोग लिख सकते हैं कि फोर्स का जो वैल्यू होना चाहिए वो प्रोपोर्शनल टू एक्स होना चाहिए और फोर्स का जो डायरेक्शन होना चाहिए वो minus constant times, minus constant times, तो यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर ना लिख करके एम ओमेगा स्क्वायर लिख दूंगा मैं, minus of m omega square into x, means ये कांस्टेंट टाइम्स एक्स होना चाहिए। एक्स पॉजिटिव है, एक्स अगर आई कैप में है तो फोर्स माइनस आई कैप में होगा और एक्स माइनस आई कैप में है तो फोर्स हमारा आई कैप में होगा। तो ये वाला और ये वाला में कुछ खास डिफरेंस नहीं है, दोनों में क्या है, एनालॉगी की तरह है, दोनों भाई एक ही तो है, कांस्टेंट एम से मल्टीप्लाई कर दो तो एक्सेलरेशन बन जाता है फोर्स। सो फोर्स का लॉ यही हुआ for S H M, for S H M अगर होना है तो force should be proportional to x and force should be directly proportional to x and directed towards the mean. It means जो फोर्स का लॉ है वो इस तरह का लॉ होना चाहिए। फोर्स और एक्स में जो ग्राफ होना चाहिए वो किस तरह का होना चाहिए भाई, तो फोर्स और एक्स में जो ग्राफ होना चाहिए वो इस तरह का होना चाहिए। मीन्स एक्स अगर पॉजिटिव है तो फोर्स होना चाहिए निगेटिव में और प्रोपोर्शनल टू एक्स होना चाहिए, और अगर हमारा एक्स निगेटिव है तो फोर्स होना चाहिए पॉजिटिव वैल्यू में। तो यही तो हो गया F is equal to minus constant times x का ग्राफ ये है। सिमिलरली अगर बोलें कि एक्सेलरेशन एक्स में कैसा रिलेशन होना चाहिए भाई, तो वो भी रिलेशन ऐसा ही होना चाहिए, वो भी रिलेशन ऐसा ही होना चाहिए। एक्स पॉजिटिव के लिए एक्सेलरेशन निगेटिव, एक्स निगेटिव के लिए acceleration positive and it is always directed towards x होना चाहिए, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। तो ये वाला बात बोलें या ये बात बोलें, एक ही बात है। और ऐसा फोर्स कौन फॉलो करता है, तो ऐसा फोर्स हमारा स्प्रिंग जरूर फॉलो करता है। स्प्रिंग तो होता ही है माइनस के टाइम्स एक्स। स्प्रिंग का जो फोर्स डेवलप होता है जब भी उसमें इलोंगेशन करते हैं तो इसी टाइप से तो डेवलप होता है, यही वाला फोर्स इक्वेशन सेटिस्फाई होता है। मीन्स जो हमारा एसएचएम के लिए चाहिए वैसा फोर्स डेवलप होता है स्प्रिंग में। स्प्रिंग में भी ऐसा ही फोर्स डेवलप होता है। अगर स्प्रिंग में ब्लॉक लगा दिया और ऐसे इसको हम लोग एक्स अगर पॉजिटिव करें तो इसमें हमारा इस डायरेक्शन में फोर्स, स्प्रिंग फोर्स डेवलप होगा और ये स्प्रिंग फोर्स ऐसे लिखा जाएगा। It means spring mass system, इसीलिए तो ये एसएचएम करता हुआ आइडियल एसएचएम समझा जाता है। Spring mass system is ideal SHM. Ideal SHM कौन? Spring mass system. बिल्कुल स्प्रिंग में वैसा ही फोर्स डेवलप होता है जैसा हमें एसएचएम के लिए चाहिए।
तो इसलिए हम लोग आइडियल एसएचएम बोलते हैं। किसको भाई? स्प्रिंग मास सिस्टम को। तो फोर्स रिलेटेड कंडीशन समझ गए, फोर्स लॉ फॉर एसएचएम हम लोगों ने समझा। Force law for SHM, force में क्या रिलेशन होना चाहिए, तो इसमें जो आपको लगे यूजफुल वो ज़रूर आपको नोट करके रखना चाहिए। खोपड़ी में तो कम से कम सेट कर ही लेना चाहिए, खोपड़ी में सेट रहेगा तभी काम बनेगा, नहीं तो काम नहीं बनेगा। चलो अब जरा देखते हैं हम लोग एनर्जी वेरिएशन इन एसएचएम, एनर्जी का कैसे वेरिएशन होता है इसके बारे में जरा हम लोग देखें। तो चलो भाई एनर्जी वेरिएशन कैसे निकालें, तो दो तरह का एनर्जी होता है, कौन कौन भाई, तो काइनेटिक एनर्जी और प्लस पोटेंशियल एनर्जी, इन दोनों के सम को क्या बोलेंगे, तो total energy, total energy in SHM बोलेंगे। ठीक है भाई, potential energy and kinetic energy, तो बीच में हमने लाइन डाला क्योंकि हमें energy as a function of time भी चाहिए, energy as a function of x भी चाहिए। तो अभी फिलहाल हम energy in SHM as a function of x समझें। ठीक है भाई, तो as a function of x समझने के लिए सबसे पहले तो हम लोग x is equal to something ले लेते हैं भाई। मान लो ए साइन ओमेगा टी लिया, तो आप लोगों ने अभी देखा था कि वेलोसिटी हो जाता है जो इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो वो क्या मिलता है भाई, तो ये मिलता है A omega cos omega t, ऐसा मिलता है। और फाइनली हम लोग अगर as a function of x लिखना चाहते हैं तो ये आया था omega under root A square minus x square. कैसे आया था भाई, तो इस कॉस ओमेगा टी को हम लोगों ने under root one minus sine square omega t लिखा और साइन ओमेगा टी का वैल्यू एक्स अपॉन ए लिखा था अभी थोड़ी देर पहले। तो ये है स्पीड यानी velocity as a function of time है यहाँ पे। ठीक है भाई, ये है। अब जरा देखो कि हम लोगों को काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी लिखना चाहते हैं, तो ठीक है भाई, एक चीज़ और ध्यान रखना कि किसी भी ऑसिलेटिंग सिस्टम में मान लो फोर्स जो कि माइनस कांस्टेंट टाइम्स एक्स होना चाहिए, तो ये कांस्टेंट होता क्या है भाई, तो एम ओमेगा स्क्वायर होता है। क्या होता है ये कांस्टेंट? किसी भी एसएचएम के लिए, for any SHM, for any SHM जो होना चाहिए फोर्स वो इस तरह के फॉर्मेट में होना चाहिए, क्योंकि एक्सेलरेशन जो होता है वो माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है भाई, तो इसी में तो एम से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर्स बनना चाहिए। इट मीन्स एक्स डिस्प्लेसमेंट पे जो फोर्स बनना चाहिए वो फोर्स होगा एम से मल्टीप्लाई करोगे तो एम ओमेगा स्क्वायर एक्स, तो ये है। इट मीन्स जो हमारा ये फोर्स में प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट जो है वो के means just like spring constant जो है वो के क्या होना चाहिए भाई, तो एम ओमेगा स्क्वायर होना चाहिए। ये हर ऑसिलेटिंग सिस्टम के लिए अपना अपना अलग अलग वैल्यू होता है। Every oscillating system has got different value of K, that is different value of M omega square, क्योंकि हर ऑसिलेटिंग सिस्टम में कोई तो पार्टिकल है जो ऑसिलेट करेगा, उसका मास मल्टीप्लाइड बाई ओमेगा, और ओमेगा क्या है भाई, तो चाहो तो two pi by omega time period से भी हम लोग लिख सकते हैं कि ओमेगा हर ऑसिलेटिंग सिस्टम के लिए भाई अपना अपना होता है, क्योंकि हर ऑसिलेटिंग सिस्टम का अपना अपना टाइम पीरियड होता है भाई, और जब अपना अपना टाइम पीरियड है तो उसी के अकॉर्डिंगली अपना अपना एंगुलर फ्रीक्वेंसी है। ओमेगा का दूसरा नाम क्या है? एंगुलर फ्रीक्वेंसी। ऐसे तो इसको एंगुलर स्पीड बोलते हैं, बट ये एंगुलर फ्रीक्वेंसी के नाम से जाना जाता है एसएचएम चैप्टर में। ऐसे एंगुलर स्पीड होता है, लेकिन एंगुलर स्पीड से अभी कोई लेना देना नहीं है हम लोगों को, एंगुलर फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। इन दोनों में क्या रिलेशन है तो हम लोग वो देखेंगे, टॉपिक आएगा इसमें, सब topic uniform circular motion and SHM क्या रिलेशन है। तो ये ओमेगा एंगुलर फ्रीक्वेंसी है, यहाँ पे इसका नाम एसएचएम चैप्टर में इसको क्या बोलेंगे भाई, तो इसको बोलेंगे एंगुलर फ्रीक्वेंसी, एंगुलर फ्रीक्वेंसी, ठीक है भाई। तो ये तो बात खैर है, ये तो बात अलग से हम लोग साइड में रखते हैं, इसको साइड में रखते हैं, अभी इसको साइड में रखते हैं। अब ये स्पीड आ गया, हम लोग जरा यहाँ पे kinetic energy and potential energy का वेरिएशन देखना था, तो चलो भाई काइनेटिक एनर्जी देखा जाए तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगा भाई, तो हाफ एम वी स्क्वायर होता है, तो हाफ एम और वी स्क्वायर, तो इसी को स्क्वायर करो भाई, तो ओमेगा स्क्वायर और ये हो जाएगा A square minus X square, ये हो गया तुम्हारा काइनेटिक एनर्जी। अगर इसको एक्सपेंड कर दें तो ये क्या मिल जाएगा, तो half M omega square A square minus minus half M omega square और एक्स स्क्वायर, ये मिल जाएगा क्या भाई, तो ये मिल गया हमें काइनेटिक एनर्जी। ठीक है भाई, ये मिल गया हमें kinetic energy as a function of X, ये मिल गया काइनेटिक एनर्जी। पोटेंशियल एनर्जी की बात करें, चलो भाई पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हैं। पोटेंशियल एनर्जी तो हाफ के एक्स स्क्वायर होता है। अगर स्प्रिंग मास सिस्टम समझते हैं, स्प्रिंग मास सिस्टम को आइडियल सिस्टम समझना, क्योंकि स्प्रिंग में जो होता है वही हमारा किसी भी ऑसिलेशन के लिए होता है, किसी भी एसएचएम के लिए होता है। जो स्प्रिंग में होता है ना माइनस के एक्स, तो ये किसी भी ऑसिलेटिंग सिस्टम के लिए तो होगा। हाँ ये बात अलग है कि हर ऑसिलेटिंग सिस्टम के लिए अपना अपना एम है, अपना अपना ओमेगा है, इसलिए करस्पॉन्डिंग फोर्स कॉन्स्टेंट के जो होगा वो एम ओमेगा स्क्वायर होगा। कोई बात नहीं है, हर ऑसिलेटिंग सिस्टम को हम लोग एनालॉगी में इक्विवेलेंटली समझ सकते हैं कि अच्छा अच्छा ये एसएचएम हो रहा है तो उसके बदले में एक स्प्रिंग मास सिस्टम समझो, तो उसका स्प्रिंग इक्विवेलेंट क्या समझेंगे, स्प्रिंग में इक्विवेलेंट फोर्स कांस्टेंट क्या लेंगे भाई, तो उस ऑसिलेटिंग सिस्टम का मास और उस ऑसिलेटिंग सिस्टम का ओमेगा स्क्वायर, तो K is equal to M omega square, ऐसा समझते हैं हम लोग। ठीक है, तो किसी भी ऑसिलेटिंग सिस्टम के जब पोटेंशियल एनर्जी निकालेंगे तो के का वैल्यू क्या होगा, तो के का वैल्यू होगा एम ओमेगा स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर तो है ही, तो ये वाला हो गया तुम्हारा potential energy as a function of X. Clear है यहाँ तक? ठीक है भाई। अब जब पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी हो गया तो अब जरा टोटल एनर्जी भी निकाल लेंगे। टोटल एनर्जी में क्या करेंगे भाई, तो काइनेटिक एनर्जी और प्लस पोटेंशियल एनर्जी करेंगे। ठीक है भाई, kinetic energy as a function of X, potential energy as a function of X, तो मिल जाएगा हमें total energy as a function of X. तो भाई इन दोनों को सम करोगे, kinetic energy plus potential energy, ये देख रहे हो कि half omega square A square minus half omega square X square और ये वाला half omega square X square, जब हम लोग सम करेंगे तो ये वाला क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा और बच जाएगा क्या, सिर्फ ये कितना, तो half M omega square A square, इतना ही बच गया। और ये total energy as a function of X जो आया, तो as a function of X तो निकाले हम लोग एक्स डिस्प्लेसमेंट पे टोटल एनर्जी क्या होगा, तो ये आया कांस्टेंट, इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स आया। क्या आया भाई, तो इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स आया। और जब इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स आया इसका मतलब एक्स से कोई लेना देना है ही नहीं। Total energy independent of x आया, इसका मतलब ये कांस्टेंट है भाई, ये एक्स से कोई लेना देना नहीं, चाहे एक्स हमारा कुछ भी हो, इसका वैल्यू फिक्स रहेगा। कितना भाई, तो any oscillating system will have total energy कितना भाई, तो ये half m omega square A square, ये हमारा total energy of any oscillating system जो एस एच एम में ऑसिलेट कर रहा है वो ये एनर्जी रखा है, और ये कांस्टेंट है with respect to time and position. अभी तो फिलहाल विद रिस्पेक्ट टू पोजीशन हमारा with respect to x it is constant, x के साथ ये वेरी नहीं कर रहा। क्लियर है? टाइम वाला तो अभी देखेंगे थोड़ी देर में। तो फिलहाल हम लोगों ने as a function of x speed देखा, और फिर जब हम लोगों ने स्पीड निकाल लिया तो kinetic energy and potential energy निकाल लिया, दोनों का सम किया तो देखा इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स आया, it means for any x it will remain constant. अब इसका कभी-कभी हमारा ऑब्जेक्टिव में या फिर स्कूल वाले भी पूछ देते हैं ग्राफ, तो ग्राफ कैसा भाई पूछ देते हैं, तो ग्राफ ऐसा पूछते हैं कि यहाँ पे एनर्जी दिखाओ, यहाँ पे एनर्जी दिखाओ और इधर एक्स दिखाओ और इसका ग्राफ दिखाओ। किसका किसका ग्राफ दिखाओ भाई, तो काइनेटिक एनर्जी का, पोटेंशियल एनर्जी का, टोटल एनर्जी का, इन सब का ग्राफ दिखाने हैं मान लो। तो चलो भाई दिखाया जाए। सबसे पहले तो हम लोग अगर निकालें टोटल एनर्जी का ही ग्राफ, तो टोटल एनर्जी तो भाई ऐसे चलेगा, टोटल एनर्जी तो कांस्टेंट है, टोटल एनर्जी कितना है, तो वो है half m omega square A square. This is total energy, this is total energy, total energy तो भाई ये है, और वो x का वैल्यू, x का वैल्यू प्लस ए पे भी है और x का वैल्यू माइनस ए पे भी है, x का वैल्यू माइनस ए पर भी है, दोनों पे सेम है। और ये तो क्या है भाई, तो ये तो x इक्वल टू जीरो है, मीन पोजीशन है, तो मीन पोजीशन पर रहे तब भी हमारा टोटल एनर्जी उतना ही रहने हैं, और एक्सट्रीम पोजीशन पर रहेगा तब भी टोटल एनर्जी उतने ही रहने हैं। क्लियर है यहाँ तक बात? चलो अब बात करें हम लोग पोटेंशियल एनर्जी की बात। तो पोटेंशियल एनर्जी देख रहे हो half k x square, it means half और कांस्टेंट टाइम्स एक्स स्क्वायर। तो चलो भाई, तो हाफ यानी कि समझो कि टेन एक्स स्क्वायर टाइप का है, y is equal to ten x square type का है, तो इसका ग्राफ हमारा इस तरह का होता था, याद होगा, इस तरह का ग्राफ होगा इसका भाई। पोटेंशियल एनर्जी एक्सट्रीम पोजीशन में मैक्सिमम, मीन पोजीशन पे जीरो, क्योंकि एक्स ही है जीरो, और हाफ के एक्स स्क्वायर होता है पोटेंशियल एनर्जी। तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि पोटेंशियल एनर्जी का वेरिएशन इस तरह से ये पैराबोलिकली इसको रिप्रेजेंट कर पाएंगे। जीरो पोटेंशियल एनर्जी होगा मीन पोजीशन पे, मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी होगा एक्सट्रीम पोजीशन पे। ठीक है बात भाई, यहाँ तक क्लियर है। अब काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो काइनेटिक एनर्जी है maximum energy minus potential energy, यानी मैक्सिमम एनर्जी जो था total energy minus potential energy, तो बस इसको माइनस ही समझो कर देने हैं। तो ये इस तरह से इसका ग्राफ पैराबोलिक ही है, बट ये रिवर्स होके ये पैराबोलिक है, इसका ग्राफ हमारा इस तरह का आएगा और इस तरह से दोनों का सम क्या होगा, तो ऑलवेज टोटल एनर्जी रहने हैं और वो कांस्टेंट रहने हैं, ठीक है। तो ये जो वाइट वाला हो गया वो क्या है भाई, तो ये है काइनेटिक एनर्जी, वाइट वाला है काइनेटिक एनर्जी, ये वाला तो भाई टोटल एनर्जी है, और ये वाला जो दिख रहा है तुम्हें वो है पोटेंशियल एनर्जी। रेड वाला दिख रहा है वो क्या है, पोटेंशियल एनर्जी, रेड वाला है हमारा पोटेंशियल एनर्जी। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है भाई, ये समझ गए हम लोग। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस x के वैल्यू के लिए, x के किस वैल्यू के लिए potential energy and kinetic energy equal होंगे, x के किस वैल्यू के लिए। तो हम लोग चाहें तो इन दोनों का वैल्यू इक्वेट करके सॉल्व कर सकते हैं। मीन्स जब पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू क्या हो जाए, सेम हो जाए, तो ये है काइनेटिक एनर्जी और ये है पोटेंशियल एनर्जी, दोनों का वैल्यू जब इक्वेट कर दो तो ये वाला जब इसके साथ इक्वेट करोगे तो हाफ एम ओमेगा स्क्वायर तो कैंसिल हो जाएगा। इसको हम लोग इसके साथ इक्वेट करें, हाफ ओमेगा स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी वाले साइड में आएगा A square minus X square और इधर वाले साइड में आएगा एक्स स्क्वायर, बस इतना ही तो आएगा, एक्स स्क्वायर इस तरह का आएगा। इसलिए ये क्या बन जाएगा, two x square is equal to A square, तो एक्स का वैल्यू मिल जाएगा plus minus A by two x square is equal to A square, तो x square is equal to A square by two, तो plus minus A by root two, x का value plus minus A by root two आएगा, जिसके लिए ये दोनों वैल्यू इक्वल हो जाएंगे, kinetic energy and potential energy का वैल्यू इक्वल हो जाएगा। It means क्या मिला भाई हमें, तो x is equal to A by root two position पे, और इधर है x is equal to minus A by root two position पे, दोनों एनर्जी इक्वल होंगे। क्लियर है यहाँ तक बात? चलो बहुत बढ़िया। कई बार ऐसा भी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, कैसा क्वेश्चन पूछ दिया जाता है भाई कि कब, फॉर what x, मतलब x के किस वैल्यू के लिए potential energy will be 75% of kinetic energy, 75% of kinetic energy ऐसा हो जाए भाई, अरे भाई 75% ऑफ काइनेटिक एनर्जी हो जाए तो क्या करोगे, तो कोई बात नहीं है भाई, जो पोटेंशियल एनर्जी है वो लिखोगे half m omega square x square, ये होना चाहिए 75% 75 by hundred into kinetic energy, kinetic energy का वैल्यू लिखोगे half m omega square A square minus half m omega square x square, बस ऐसा लिखेंगे हम लोग और बस इसको सॉल्व कर देंगे। हाफ एम ओमेगा स्क्वायर तो सब में से शहीद है, तो इसलिए सीधा वैल्यू आ जाएगा x square is equal to three by four और ये हो जाएगा वन माइनस यानी A square minus x square, A square minus x square ऐसा आ जाएगा। अब इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो, एक्स का वैल्यू तुम्हें मिल जाएगा, एक पॉजिटिव वैल्यू आ जाएगा, एक नेगेटिव वैल्यू आ जाएगा, मिल जाएगा तुम्हें वैल्यू, इसमें कोई परेशानी नहीं है। कैसा भी दे, जब भी जो कंडीशन देगा उस हिसाब से काम करेंगे, कंडीशन लिखने पड़ते हैं, काम करने पड़े हैं। किसी भी पोजीशन एक्स डिस्प्लेसमेंट पे काइनेटिक एनर्जी हमारा ये है तो पोटेंशियल एनर्जी ये है, तो बात उसमें अब जैसा कंडीशन दिया रहेगा उस हिसाब से हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं। चलो क्लियर है यहाँ तक बात, यहाँ तक तो बात क्लियर हो चुका है।
ठीक है, ठीक है भाई, छोटा वाला इरेजर आ जाए, हाँ ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो अब जरा हम लोग चलें इस पे, किससे भाई, तो energy consideration as a function of time भी जरा देखें। ठीक है भाई, फिर कोई एग्जांपल ले लेते हैं, x is equal to A cos omega t लेके चलते थे, एक x equal to A sine omega t लेके चलते थे, इन दोनों में से कोई भी ले सकते हैं हम लोग, काम कर लेंगे भाई। तो x is equal to मान लो अगर हमने a sine omega t लेकर के चला तो वेलोसिटी क्या आया भाई, तो a omega cos omega t आया, और एक्सेलरेशन क्या आया भाई, तो एक्सेलरेशन की ज़रूरत तो वैसे नहीं है, लेकिन ये माइनस ओमेगा स्क्वायर ए और साइन ओमेगा टी आता है, तभी तो ए साइन ओमेगा टी को लिख देते हुए x minus omega square x हो जाता है एक्सेलरेशन। लेकिन अभी हमें इससे मतलब है क्योंकि हमें पोटेंशियल एनर्जी में half k x square means x का वैल्यू चाहिए as a function of time, और काइनेटिक एनर्जी में हाफ एम वी स्क्वायर, तो वी का वैल्यू चाहिए as a function of time. तो हम लोग as a function of time ही तो अब देखने जा रहे हैं, means kinetic energy T time पे क्या होगा as a function of time, potential energy and total energy भी निकालेंगे। तो चलो भाई सबसे पहले हम लोग निकालते हैं पोटेंशियल एनर्जी टी टाइम पे क्या होगा। तो भाई वो तो होता है half k x square, potential energy तो हाफ के एक्स स्क्वायर होता है, तो हाफ के का वैल्यू एम ओमेगा स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का वैल्यू मतलब ए साइन ओमेगा टी का whole square, A sine omega t का होल स्क्वायर, क्योंकि एक्स का वैल्यू तो टाइम के रिस्पेक्ट में यही है, तो इससे मिल गया half m omega square A square और साइन स्क्वायर ओमेगा टी, ये मिल गया potential energy as a function of time. Clear है यहां तक? क्लियर है, कोई परेशानी नहीं। चलो अब निकालना चाहते हैं हम लोग kinetic energy as a function of time. तो kinetic energy as a function of time निकालोगे तो फिर तुम्हें क्या करने पड़ेंगे, half m into V, V जो कि टी टाइम पे है, हाफ एम और वी टी टाइम का स्क्वायर। तो v as a function of time तो पता है, v as a function of time तो हमें निकल चुका है, तो ये लिखेंगे half m into V square, तो v है a omega cos omega t, तो a omega cos omega t का स्क्वायर करेंगे, it means क्या मिलेगा, तो half m omega square A square, half m omega square A square, और ये क्या मिला, तो कॉस स्क्वायर ओमेगा टी ये मिला। ठीक है भाई, तो यहाँ पे हमें kinetic energy as a function of time भी मिल गया। तो यह है इक्वेशन नंबर वन, यह है इक्वेशन नंबर टू। चलो भाई बहुत बढ़िया। अब हम लोग क्या करें कि दोनों का सम करते हैं, टोटल एनर्जी भी चलो निकाल लेते हैं। तो टोटल एनर्जी टी टाइम पे निकालेंगे तो potential energy and kinetic energy, kinetic energy T time का प्लस पोटेंशियल एनर्जी भी टी टाइम का, ऐसा काम करने पड़ेंगे। दोनों को जब सम करेंगे तो क्या होगा, half m omega square A square, यहाँ पे भी half m omega square A square, sine square omega t plus cos square omega t बन जाएगा वन। तो half m omega square A square आ गया और sine square omega t plus cos square omega t ये वन बन चुका है। It means ये अगेन आया टोटल एनर्जी टी टाइम पे वो आया इंडिपेंडेंट ऑफ टाइम। क्या आया भाई? तो independent of time means time चाहे कुछ भी हो हमारा टोटल एनर्जी इतना ही आएगा। इधर आया था independent of x means x कुछ भी हो हमारा total energy half m omega square A square है। यहाँ पे भी half m omega square A square ही है total energy. So total energy in S H M is independent of x as well as independent of time. So time के साथ भी ये वेरी नहीं करेगा। क्लियर है यहाँ तक? चलो अब जरा इसका हम लोग वेरिएशन थोड़ा ग्राफिकली डिपिक्ट करें। तो कैसे करेंगे भाई? तो यहाँ पे हम लोग एक ग्राफ दिखाते हैं। चलो ठीक है, एक ग्राफ यहाँ देखते हैं। Kinetic energy, potential energy as a function of time देखना चाहते हैं। ठीक है भाई, थोड़ा कलर अलग ले लें। चलो अब जरा देखते हैं हम लोग किसको दिखाना चाहेंगे भाई। तो सबसे पहले हम लोग दिखाते हैं, चलो काइनेटिक एनर्जी को दिखाते हैं। अगर काइनेटिक एनर्जी दिखाना चाहते हो तो कॉस स्क्वायर वाला चाहिए। अच्छा, तो कॉस स्क्वायर ओमेगा टी चाहिए तो पहले तो कॉस ओमेगा टी जानो। ठीक है भाई, तो कॉस ओमेगा टी तो ऐसा होता है ग्राफ, कॉस ओमेगा टी का ऐसा होता है ग्राफ। ठीक है, चलो कॉस ओमेगा टी का ऐसा ग्राफ है तो कॉस स्क्वायर ओमेगा टी का कैसा ग्राफ होगा भाई? तो कॉस स्क्वायर ओमेगा टी का ऐसा होगा ग्राफ। जब कॉस ओमेगा टी का ग्राफ पता है ऐसे, तो कॉस स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ, तो कॉस स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ होगा ऐसे, कॉस स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ होगा ऐसे। ये हो गया व्हाइट वाला कॉस स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ। और कॉस स्क्वायर ओमेगा टी में हम लोग half omega square A square से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिल जाएगा भाई? तो हमें मिल जाएगा, तो इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं half omega square A square से, तो ठीक है भाई, इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया half omega square A square से, तो कॉस स्क्वायर ओमेगा टी जो था वो अब हो गया ये, ये वाला बन गया half m omega square A square और cos square omega t, cos square omega t. ये हो गया तुम्हारा ग्रीन वाला हो गया, ये हमारा हो गया half omega square omega square cos square omega t. तो ये बन गया तुम्हारा क्या भाई, तो ये कॉस स्क्वायर वाला था काइनेटिक एनर्जी, तो ये मिल गया तुम्हें kinetic energy as a function of time मिल गया। चलो ये ग्रीन वाला मिल गया। अब जरा हम लोग देखो, बाकी सब रेफरेंस लाइन थे, ये सब ऑरेंज वाला हो या व्हाइट वाला हो, ये सब रेफरेंस लाइन थे। मेन हो गया ग्रीन वाला, वो ग्रीन वाला क्या हुआ भाई, तो हमें मिल गया kinetic energy as a function of time. फिर वैसे ही अगर हम लोग साइन ओमेगा टी का ग्राफ ऐसा अगर है, साइन ओमेगा टी का ग्राफ ये है, तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ ऐसे हो जाएगा, साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ ऐसे हो जाएगा। ठीक है, ये वाला हो गया, ये साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ हो गया। ध्यान देना, ये साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ हो गया।
ग्रीन वाला हमारा अगर साइन ओमेगा टी का ग्राफ है तो ये वाइट वाला जो हो गया हमारा वो साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ है। और ये जब साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ है तो ऐसा ही ग्राफ तुम्हारा साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ है, तो वैसा ही पोटेंशियल एनर्जी वाले में ग्राफ आएगा। तो ये इस तरह से आएगा। तो मैं डिफरेंट कलर से थोड़ा दिखा दूँ इसको, डिफरेंट कलर, चलो येलो से दिखा देता हूँ, ठीक है भाई। तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ यहाँ जीरो से स्टार्ट होगा, साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ तो इसका भी होगा, और कहाँ तक जाना है भाई, तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी को भी half omega square A square तक जाना पड़ेगा। तो ये इस तरह से चलेगा, साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ इस तरह से चलेगा। तो half omega square A square और साइन स्क्वायर ओमेगा टी का ग्राफ ये हमारा येलो कलर से चल रहा है। येलो कलर दिखने में प्रॉब्लम हो रहा हो तो मैं जिगजैग करके दिखा देता हूँ। ये है येलो कलर वाला ग्राफ, ठीक है। ये वाला हो गया हम लोगों का क्या भाई, तो ये हो गया पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ। अगर वो काइनेटिक एनर्जी का ग्राफ था तो ये वाला हो गया potential energy as a function of time का ग्राफ। और total energy as a function of time क्या है भाई, तो total energy as a function of time तो ये वाला है वाइट वाला, जो कि वैल्यू टोटल एनर्जी वो कांस्टेंट रहता है। कितना वैल्यू पे रहता है भाई, तो ये टोटल एनर्जी जो है वो कितने वैल्यू पे रहेगा, तो ये तो रहेगा भाई हाफ एम ओमेगा स्क्वायर और ए स्क्वायर। ये हमारा टोटल एनर्जी है जो कि वाइट कलर से दिखाया, वो तो हमारा हमेशा कांस्टेंट रहने हैं। ठीक है, बात क्लियर है। ये थोड़ा सा ऊपर बढ़ गया है, ये थोड़ा सा ऊपर नहीं रहेगा, सब एक लेवल पे रहेंगे। क्लियर है यहाँ तक। तो इस तरह से as a function of time variation भी हम लोग समझते हैं। साइन ओमेगा टी ये है तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी इस तरह से है। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है भाई। ये भी हम लोगों ने देख लिया वेरिएशन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। हम लोग कुछ ऑसिलेटिंग सिस्टम का देखें कि टाइम पीरियड कैसे निकालते हैं भाई। तो स्प्रिंग मास सिस्टम अभी हम लोगों ने देखा था, स्प्रिंग मास सिस्टम हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है और वर्टिकल भी हो सकता है। अगर मैं स्प्रिंग मास सिस्टम की बात करूँ तो एक होगा मीन पोजीशन, वो मीन पोजीशन कौन सा होता है, जहां नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो होता है। अब इससे हमने एक्स डिस्प्लेसमेंट पे, एक्स डिस्प्लेसमेंट पे देखा, इससे एक्स डिस्प्लेसमेंट पे एक्सेलरेशन कितना होगा, तो ये वाल है भाई, स्प्रिंग कांस्टेंट के है। तो acceleration at x displacement is equal to force divided by mass, ठीक है। Acceleration at x displacement is force divided by mass, और फोर्स का वैल्यू स्प्रिंग में कितना होता है, तो माइनस के एक्स होता है, डिवाइडेड बाय मास करेंगे तो माइनस के अपॉन एम एक्स आएगा। लेकिन हम लोग जानते हैं स्टैंडर्ड क्या है भाई, तो स्टैंडर्ड ये है एस एच एम के लिए कि ये माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है। It means इसको अगर हम लोग कंपेयर करें तो यहाँ पे पता लग जाएगा, हम लोग कंपेयर करते हैं भाई, ठीक है। क्या करते हैं, तो कंपेयर करते हैं। तो हम लोग कंपेयर करें तो comparing we get the value of omega square जो कि है यहाँ पे K upon M, spring constant divided by mass of the oscillating system. Means omega का वैल्यू हो गया कितना भाई, तो under root K upon M हो गया। सो टाइम पीरियड का वैल्यू क्या हो जाएगा भाई, तो two pi root over M by K हो जाएगा। तो टाइम पीरियड सिंपल हम लोग निकालें spring mass system in the horizontal position तो वो ये मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, क्लियर है, कोई बात नहीं है। और स्प्रिंग जब अपने नेचुरल लेंथ में है तो इसका मीन पोजीशन होता है, तो इसका मीन पोजीशन मीन्स कोई एक्सटेंशन नहीं है और उस कंडीशन में स्प्रिंग फोर्स भी जीरो है, ठीक है, यही मीन पोजीशन बनता है, ठीक है। ये spring mass system horizontal position में है। अगर मैं वर्टिकल पोजीशन की बात करूं, किसकी बात करें भाई, तो वर्टिकल पोजीशन की बात करें तो वर्टिकली अगर स्प्रिंग को हम लोग ऑसिलेट कराएँ तो वर्टिकल ऑसिलेट कराएँगे तब भी हमारा इसका टाइम पीरियड वही रहेगा, टाइम पीरियड वही रहेगा two pi root over M by K, बस हमारा मीन पोजीशन चेंज कर जाता है। मीन पोजीशन जो होता है, mean position is at extension, is at extension x naught is equal to M G by K. ये रिजल्ट मैंने दिखाया, रिजल्ट है, बाकी तो हम लोग इसको समझ सकते हैं कहाँ से आया। देखो भाई, जब ये नहीं भी ऑसिलेट कर रहा है ना, बिल्कुल ये रेस्ट में है, बिल्कुल रेस्ट में है ये, तो उस कंडीशन में जब ये रेस्ट में है मीन्स इक्विलिब्रियम भी है और ये रेस्ट में रुका हुआ है बस, तो ऐसे कंडीशन को हम लोग समझते हैं x इक्वल टू जीरो। लेकिन ये x equal to zero S H M के लिए है, x equal to zero mean position, ये मीन पोजीशन है और एस एच एम के लिए हम लोग समझें कि ये मीन पोजीशन ऑफ एसएचएम है और इसलिए x इक्वल टू जीरो समझ रहे हैं। अगर चेंज इन लेंथ की बात करें तो ये यहाँ पे ओरिजिनल लेंथ था और इसमें ऑलरेडी इसमें एक्सटेंशन हुआ पड़ा है एक्स नॉट, क्योंकि ऐसे कंडीशन में जब मीन पोजीशन है यानी नेट फोर्स जीरो है तो इस एम जी वेट को जरूर इसने स्प्रिंग ने काउंटर बैलेंस किया होगा, और अगर उस समय इक्विलिब्रियम में एक्सटेंशन एक्स नॉट है तो के एक्स नॉट फोर्स लगाया होगा स्प्रिंग फोर्स। ये स्प्रिंग फोर्स कितना वैल्यू का लगा भाई, तो के एक्स नॉट वैल्यू का, क्योंकि x naught is the elongation, तो एक्स नॉट एलोंगेशन से ये इक्विलिब्रियम में किया होगा। और हम लोग लिख सकते हैं K x naught must be counter balancing M G, so x naught जो मीन पोजीशन पे हमारा एक्सटेंशन है वो हमारा एम जी बाई के है। मीन पोजीशन पे जो एक्सटेंशन है वो क्या है भाई, तो वो एम जी बाई के है मीन पोजीशन पे extension in the spring. Means already जो है वो नेचुरल लेंथ में रह करके स्प्रिंग मीन पोजीशन को नहीं अटेन किया रहेगा, वो नेचुरल जो लेंथ है उससे एक्स नॉट एक्सटेंशन पे है। ये मीन एक्सटेंशन है हमारा, ये मीन पोजीशन पे एक्सटेंशन इन द स्प्रिंग है, इलोंगेशन इन द स्प्रिंग है। लेकिन x इक्वल टू जीरो इसको इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये हमारा एसएचएम के लिए मीन पोजीशन है, ये एसएचएम के लिए हमारा मीन पोजीशन है। अब इससे अगर हम लोग, अब इससे हम लोग इसको ऑसिलेट कराने के लिए हमने क्या किया कि इसको थोड़ा सा डिस्प्लेस करा करके रिलीज कर दिया, चाहे वर्टिकली अपवर्ड या डाउनवर्ड, ऐसे रिलीज कर दें तो ये इस तरह से ऑसिलेट करने लग जाएगा। ये इसका मीन पोजीशन होगा, ये इसका क्या है, मीन पोजीशन है। तो अब इस कंडीशन में कैसे निकालेंगे कि एसएचएम होगा कि नहीं होगा, तो भाई इसका जो मीन पोजीशन है उससे एक्स डिस्प्लेसमेंट फर्दर ले जाओ और देखो कि उस पर लगने वाला नेट फोर्स क्या है और एक्सेलरेशन क्या है, तुम्हें अपने आप मिल जाएगा कंडीशन कि एसएचएम होना है कि नहीं होना है। तो भाई हमने एक्स डिस्प्लेसमेंट पे इसका अब एनालिसिस करना शुरू किया। तो इधर से फोर्स लगेगा स्प्रिंग का फोर्स, इधर से फोर्स लगेगा एमजी, तो नेट फोर्स जो लगेगा हमारा वो अगर हमने एक्स डिस्प्लेसमेंट पे देखा है, यानी कि एक्स डायरेक्शन डाउनवर्ड है, ये एक्स इक्वल टू ज़ीरो है, तो उस कंडीशन में बोल सकते हैं कि स्प्रिंग फोर्स हमारा ज़्यादा लगेगा और ये एमजी से, तो अगर ये ज़्यादा लगेगा तो उस कंडीशन में हम लोग ईजिली निकाल सकते हैं, क्या भाई निकाल सकते हैं कि नेट फोर्स कितना है। तो net force will be equal to x positive के लिए नेट फोर्स होगा निगेटिव डायरेक्शन में और वो कितना वैल्यू का हो जाएगा, तो जितना स्प्रिंग फोर्स है माइनस एम जी फोर्स, और स्प्रिंग फोर्स कितना है भाई, तो ये स्प्रिंग फोर्स का जो वैल्यू है वो के इंटू एक्स नॉट, तो पहले से ही स्प्रिंग इलोंगेटेड था उसमें एक्स और इलोंगेशन हुआ है, तो ये लगा हमारा spring force K x naught plus x लगा हमारा क्या भाई, तो स्प्रिंग फोर्स, और ये लग गया टोटल नेट फोर्स। तो यहाँ से वैल्यू मिला माइनस ऑफ, और यहाँ लिखेंगे K x naught plus K x और माइनस एम जी, लेकिन हमारा के एक्स नॉट और एम जी दोनों इक्वल हैं, के एक्स नॉट और एम जी दोनों क्या हैं, वो इक्वल वैल्यू के हैं, इसलिए वो तो कैंसिल हो गया। और मिला क्या हमें भाई, तो मिला हमें minus K x, means net force जो निकाला हम लोगों ने x elongation, x displacement from the mean, तो वो आया minus of K x, minus of K x ऐसा आया। तो इससे हम लोग कंक्लूजन निकाल सकते हैं अगेन कि जब हमारा इस फोर्स ही ऐसा आया तो एक्सेलरेशन के लिए तो हम लोग भाई फोर्स डिवाइडेड बाय मास करेंगे, और फोर्स डिवाइडेड बाय मास करेंगे तो minus K by M x आएगा ही पहले की तरह, इसलिए ओमेगा स्क्वायर का वैल्यू क्या मिला भाई, तो के बाई एम मिला, ओमेगा का वैल्यू अंडर रूट और टाइम पीरियड का वैल्यू हो गया two pi by omega, that is two pi root over M by K. So time period तो वही आएगा, टाइम पीरियड तो वही आएगा, जैसे हॉरिजॉन्टल वाले में आया था टाइम पीरियड, वही टाइम पीरियड यहाँ भी आएगा, सेम टाइम पीरियड है, बट मीन पोजीशन ये डिस्प्लेस हो गया। मीन पोजीशन जहां हॉरिजॉन्टल वाले में नेचुरल लेंथ पे होता था मीन पोजीशन, यहां इस कंडीशन में नेचुरल लेंथ से एक्स नॉट एक्सटेंशन, जहां पे एक्स नॉट एक्सटेंशन क्या है भाई, तो एम जी बाई के है, इतना एक्सटेंशन नीचे आया तब जाके इसका मीन पोजीशन है, और इसी की दोनों तरफ ये इक्वल वैल्यू से डिस्प्लेस होता रहेगा और OSCILLATION चलता रहेगा, जिसका टाइम पीरियड वही रहेगा two pi root over M by K. Clear है यहाँ तक, कोई परेशानी नहीं। तो इस तरह से स्प्रिंग मास सिस्टम हम लोगों ने देखा, हॉरिजॉन्टल देखा एंड वर्टिकल देखा। हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में टाइम पीरियड का कोई डिफरेंस नहीं है, ओमेगा का कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ मीन पोजीशन का डिफरेंस है। यहाँ पे नेचुरल लेंथ से M G by K distance extension पे मीन पोजीशन ऑब्टेन हुआ है, M G by K displacement.
नेक्स्ट टॉपिक पे चलें, स्टेप्स टू फाइंड। अगर किसी ऑसिलेटिंग सिस्टम का हमें टाइम पीरियड निकालना है तो उसके डिफरेंट स्टेप्स क्या होंगे भाई? तो कुछ नहीं, इसमें स्टेप वन क्या करना है, तो पहले तो ये चेक करो कि OSCILLATION हो रहा है कि नहीं। अरे भाई जब OSCILLATION ही नहीं होगा तो एसएचएम के लिए क्या टेस्ट करोगे और कैसे टाइम पीरियड निकालने का सोचोगे। पहले तो ये देखो OSCILLATION है कि नहीं, OSCILLATION है, ठीक है भाई। तो उसके बाद क्या करेंगे भाई, तो इसका हम लोग कंसिडर करेंगे, एक पहले मीन पोजीशन निकाल लो, पहले मीन पोजीशन निकाल लो, मीन पोजीशन फाइंड करो, mean position, find mean position, that is x equal to zero वाला पोजीशन जहां पे हम लोग, यानी कि वो कैसे निकालेंगे भाई, तो जहां नेट फोर्स जीरो होता है, where net force is zero on the oscillating system. Step number two, जैसे ही मीन पोजीशन निकल गया तो उसके बाद कंसीडर करो भाई, consider the oscillating system, consider the oscillating system. Oscillating system को कहाँ कंसीडर करें भाई, तो at displacement x, at displacement कहाँ भाई, एक्स फ्रॉम मीन पोजीशन, जो मीन निकाले हो भाई उससे एक्स डिस्प्लेसमेंट पे कंसीडर करो एंड फाइंड, क्या फाइंड करोगे भाई कंसीडर करके, find acceleration at displacement x, ठीक है, as a function of x जब हम लोग निकालेंगे, दैट is x displacement में कंसीडर करो और एक्सेलरेशन निकालो। कैसे निकालोगे भाई, तो पहले फोर्स निकाले होगे उसके बाद मास से डिवाइड करके निकाल लोगे। थर्ड स्टेप में काम करेंगे क्या भाई, तो जैसे ही ये निकल गया फोर्स तो फिर चेक करोगे भाई, चेक एक्सेलरेशन जो हमारा माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स वाला कंडीशन सेटिस्फाइड है या नहीं। अगर ये सेटिस्फाइड है तो एसएचएम होगा। Check whether this condition is satisfied और not. If it is satisfied find omega. Satisfied है अगर मान लो आ गया माइनस टेन टाइम्स एक्स आया तो भाई है ना भाई कांस्टेंट टाइम्स एक्स, तो ओमेगा का वैल्यू हो गया अंडर रूट टेन, और जैसे ही ओमेगा निकला तो बस टाइम पीरियड ठोक दो यहीं पे, यहीं ठोक दिया, टाइम पीरियड चिपका दिया यहाँ पे, ओमेगा का वैल्यू निकल चुका है, मार दिया इस पर लगा दिया, मिल गया हमें टाइम पीरियड। तो ये तो जनरल है भाई। क्या करना है हमें, सिचुएशन को समझना है, सिचुएशन का मीन पोजीशन हमें फाइंड करना है, कहाँ है भाई मीन पोजीशन, जहाँ पे ऑसिलेटिंग सिस्टम पे नेट फोर्स जीरो लग रहा होगा, और जैसे ही मीन पोजीशन मिल गया अब पकड़ो उस ऑसिलेटिंग सिस्टम को, कंसीडर करो x displacement from the mean, और एक्स डिस्प्लेसमेंट पे कंसीडर करके एक्सेलरेशन निकाल लो। फोर्स पहले निकालो और उसका एक्सेलरेशन निकल जाएगा। एक्सेलरेशन निकला तो उसको चेक करो स्टैंडर्ड के साथ, एसएचएम वाला तो ऐसा फॉर्म में होता है एक्सेलरेशन, अगर ये फॉर्म है कांस्टेंट टाइम्स एक्स है तो वो एसएचएम होगा, नहीं है तो एसएचएम नहीं होगा। और जैसे ही मिल गया तो कांस्टेंट का वैल्यू मिल जाएगा, ओमेगा स्क्वायर का वैल्यू मिल जाएगा, और उससे हम लोग टाइम पीरियड लेकर के निकाल लेंगे। ठीक है, इसका एक एग्जांपल समझ लो कि मान लो सिंपल पेंडुलम ही है, तो चेक करना है कि एसएचएम होगा कि नहीं होगा, और होगा तो क्या होगा इसका टाइम पीरियड। तो भाई हमने पेंडुलम को ऐसे लिया, इसका मीन पोजीशन कहाँ होगा भाई, जब ये रेस्ट में मान लो पड़ा है, रेस्ट में तो ऐसे वर्टिकल ही रहेगा, जहाँ M G is counter balance by the tension. तो ये इस तरह से इसका मीन पोजीशन है और tension is equal to M G यहाँ पे मीन पोजीशन में अपना पड़ा हुआ है बेचारा चुपके से, दस सालों से पड़ा हुआ है ऐसे ही। अब कोई रमेश आया, इसको ऐसे ऑसिलेट कराकर छोड़ दिया। तो ठीक है भाई, अब इसको हम लोग क्या करेंगे, तो थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट पे देखा हम लोगों ने मीन पोजीशन से, सपोज एक्स डिस्प्लेसमेंट पे ये है। अब एक्स डिस्प्लेसमेंट पे चेक करेंगे कि इसका एक्सेलरेशन कितना है। एक्स डिस्प्लेसमेंट है ये, इस लाइन पे समझो कि मोशन हो रहा है, ऑलमोस्ट लाइन की तरह का छोटा सा अगर डिस्प्लेसमेंट है तो इस तरह से हम लोग देखेंगे। अब इस एक्स डिस्प्लेसमेंट पे हम लोग मान लो ये थीटा एंगल है इस समय, तो हम लोग बोल सकते हैं ये एल है, तो theta is equal to x upon L भी बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं theta is equal to x upon L, ये एक्स है वैल्यू। ठीक है भाई, तो हम लोग निकालना चाहते हैं, फर्स्ट स्टेप देखा कि ये OSCILLATION कर रहा है भाई, OSCILLATION कर रहा है तो एक्स डिस्प्लेसमेंट पे हमने कंसिडर किया, यहाँ पे हमने बॉब को कंसिडर किया। अब यहाँ कंसिडर करोगे तो इस पे लगने वाला फोर्स देखेंगे, एक फोर्स रहेगा एम जी, एक फोर्स क्या रहेगा भाई, तो वो एम जी रहा। इस एम जी का कंपोनेंट होगा कुछ, एम जी का कुछ कंपोनेंट होगा, और कितना कंपोनेंट होगा वो जरा देखें। तो इस एम जी का कंपोनेंट है, एक तो इधर है भाई बिल्कुल स्ट्रिंग के डायरेक्शन में, वो है एम जी, और ये वाला भी एंगल थीटा है, इसलिए ये हो गया एम जी कॉस थीटा। और इधर वाला जो कंपोनेंट होगा, जो इधर वाला कंपोनेंट होगा इसके जस्ट परपेंडिकुलर, वो इधर वाला कंपोनेंट है एम जी साइन थीटा, और ये M G sine theta component जो है यही इस बॉब को वापस लाने का टेंडेंसी रखेगा, मीन के तरफ यही लग रहा है। सो एक्स डिस्प्लेसमेंट पे जो इधर तो टेंशन का फोर्स है भाई, इधर टेंशन का फोर्स है, हमें चाहिए तो भाई टेंशन का फोर्स है ये, हमें चाहिए ये कि मीन की तरफ कितना फोर्स लग रहा है। तो यहाँ पे एक्स डिस्प्लेसमेंट पे देखा हम लोगों ने, तो ये जो फोर्स लग रहा है वो लग रहा है एम जी साइन थीटा। क्या लग रहा है भाई, M G sine theta, minus sign दिखा रहे हैं रीस्टोरिंग नेचर के लिए। तो फोर्स जो मिला हमें एक्स डिस्प्लेसमेंट पे माइनस एम जी और साइन थीटा का वैल्यू, अगर स्मॉल थीटा है फॉर वेरी स्मॉल थीटा, अगर हमारा स्मॉल थीटा हो तो साइन थीटा और थीटा जो है वो क्या होते हैं, सेम ही होते हैं। तो स्मॉल थीटा के लिए ऐसे लिखते हैं और माइनस एम जी और थीटा का वैल्यू हम लोग एक्स अपॉन एल लिख देते हैं। थीटा का वैल्यू क्या लिखेंगे, एक्स अपॉन एल। तो इससे हमें फोर्स मिल गया भाई। जैसे ही फोर्स मिला हमें तो एक्सेलरेशन भी निकाल सकते हैं भाई। तो एक्सेलरेशन निकाला तो फोर्स डिवाइडेड बाई मास करेंगे, ठीक है भाई। तो फोर्स डिवाइडेड बाई मास करेंगे तो एम जी और एक्स बाई एल आया था, ये फोर्स डिवाइडेड बाई मास करेंगे तो एम एम कैंसिल हो जाएगा और acceleration at displacement x is minus g by L into x. क्या ये प्रोपोर्शनल टू एक्स आया भाई? अब थर्ड स्टेप की बात करें, एक्सेलरेशन तो निकाल चुके सेकंड स्टेप वाला काम। थर्ड स्टेप में देखिए क्या ये A is equal to minus omega square x वाला फॉर्मेट में है कि नहीं, तो है भाई, जी कांस्टेंट एल कांस्टेंट, इसलिए ये हमें कंपेयर करना पड़ेगा इसको। किससे कंपेयर करोगे भाई इसको, तो comparing with standard, comparing with standard equation of SHM। तो A is equal to minus of omega square x होता है, तो इससे हमें ओमेगा का वैल्यू मिला कितना भाई, तो under root G by L मिला। इसलिए टाइम पीरियड कितना होगा भाई, तो two pi under root L by G, क्योंकि टू पाई बाई ओमेगा होता है भाई, तो टाइम पीरियड यहाँ से हम लोग निकाल लेंगे। लेकिन यहाँ पे ध्यान रहे कि हम लोग इफेक्टिवली जब इसका यूज़ करते हैं तो ये two pi root over L effective upon G effective होता है। और एल इफेक्टिव क्या होता है भाई, तो एल इफेक्टिव होता है सस्पेंशन पॉइंट से। एल इफेक्टिव क्या है, तो सस्पेंशन पॉइंट से centre of bob, centre of bob का ये डिस्टेंस, ये है हमारा एल इफेक्टिव। ये वाला नहीं है, इतना ही लेंथ नहीं है एल इफेक्टिव, एल इफेक्टिव है सेंटर तक का, यानी सेंटर ऑफ मास तक का। हालांकि ये साइज इतना स्मॉल होता है कि ये दोनों एल ऑलमोस्ट सेम रहते हैं, क्योंकि बॉब का साइज वेरी वेरी स्मॉल होता है। सिंपल पेंडुलम बोलते ही उसको है जिसमें कि ये बॉब का साइज वेरी वेरी स्मॉल हो compare to the length of the pendulum. तो एल इफेक्टिव और एल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। फिर भी कभी अगर माइन्यूटली पूछा जाए तो L effective is centre of the bob to suspension point distance, ठीक है। और जी इफेक्टिव क्या है जरा उसको समझेंगे हम लोग। तो जी इफेक्टिव हम लोग निकालते हैं। कई बार क्या होता है कि जी सिंपल नहीं होता, उसको लिफ्ट में डाल दिया तो सैटेलाइट में डाल दिया, कहीं पे कार में पेंडुलम लटका दिया, तो उसके लिए जी इफेक्टिव हमें अलग से निकालने का ट्रिक पता होना चाहिए। तो ये सिंपल पेंडुलम तो समझ गया कम से कम क्या है, जी इफेक्टिव कैसे निकालेंगे ये नेक्स्ट टॉपिक इसमें देखने जा रहे हैं अभी हम लोग। ये समझ गए, यहाँ तक क्लियर है। अब जरा जी इफेक्टिव को कैलकुलेट करें, finding effective value of G for SHM simple pendulum के लिए। देखो भाई जी इफेक्टिव क्या होता है, तो कोई भी पेंडुलम कहीं भी सस्पेंडेड हो, कहीं भी ये सस्पेंडेड हो, तो यहाँ पे जी इफेक्टिवली क्या होगा वो ज़रा समझो। तो ये कई बार होता है कि भाई लिफ्ट में डाल दिया, कार में डाल दिया, तो इस पर और भी फोर्सेस लग सकते हैं। तो एक टेंशन फोर्स तो लगता ही है और एमजी फोर्स लगता ही है, कोई और भी फोर्स लगने लगे, इलेक्ट्रिकल फोर्स लगने लग जाए, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगने लग जाए, तो और भी फोर्स इस पर लग सकते हैं। मान लो एफ वन लग गया, एफ टू लग गया, इस तरह से। तो आपको क्या करना है जी इफेक्टिव निकालने के लिए, तो जी इफेक्टिव निकालने के लिए टेंशन फोर्स छोड़ दो और बाकी फोर्सेस पे जोड़ दो, बाकी फोर्सेस को सम करो, जितने भी फोर्स हैं एक्सेप्ट टेंशन उन सब का नेट निकालो, value divided by mass will be the value of G effective. या यूं बोलें कि जी इफेक्टिव निकालने के लिए हमें टेंशन वैल्यू ही चाहिए एट इक्विलिब्रियम।
टेंशन का value at equilibrium of the system divided by mass. अब ये टेंशन का वैल्यू थोड़ी इजीली निकाल पाओगे। टेंशन का वैल्यू निकालने के लिए देखो भाई, इक्विलिब्रियम कंडीशन में ये ध्यान रखना, इक्विलिब्रियम कंडीशन में ये होना चाहिए। अभी तो इसमें मैंने दिखाया कि ये फोर्स लग सकते हैं, लेकिन आपको ये वैल्यू जो निकालने हैं फोर्स के, वो कब निकालने हैं, जब पेंडुलम हमारा इक्विलिब्रियम में हो। जब पेंडुलम क्या हो, इक्विलिब्रियम में हो, तब देखो उस पर कौन कौन सा फोर्स लग रहा है। एफ वन लग रहा है, एफ टू लग रहा है, मान लो एफ वन लग रहा है, एफ टू लग रहा है, और टेंशन फोर्स तो ऑब्वियसली लगेगा ही। तो टेंशन फोर्स छोड़ दो और बाकी फोर्सेस को वेक्टोरियली जोड़ दो। जो जोड़ना मतलब ऐड करना, तो इनको हम लोग ऐड कर देंगे। क्यों भाई, देखो भाई, at equilibrium, at equilibrium net force क्या होता है, तो नेट फोर्स तो जीरो होता है। तो नेट फोर्स जीरो होता है, इसका मतलब कि F one force plus F two force plus M G force और प्लस टेंशन फोर्स मिलके होगा ना जीरो। तो हमें चाहिए टेंशन का वैल्यू इक्विलिब्रियम के कंडीशन में। तो इक्विलिब्रियम का मतलब नेट फोर्स जीरो, तो नेट फोर्स जीरो है। अब टेंशन का वैल्यू क्या होगा, तो बाकी जितने भी फोर्सेस हैं एफ वन एफ टू उन सबको उधर ले जाएंगे, तो बाकी जो फोर्सेस हैं इनका वेक्टर सम करो, इनका वेक्टर सम करो और उसमें इक्वल एंड अपोजिट, मीन्स जितना रिजल्टेंट, टेंशन का वैल्यू उतना ही होगा जितना बाकियों का रिजल्टेंट वैल्यू है, उसी के इक्वल एंड अपोजिट। इसलिए हम लोग क्या करते हैं कि बाकियों का ही वेक्टर सम करके नेट फोर्स का वैल्यू निकाल लेते हैं। तो वही मैंने लिख दिया कि जितना भी टेंशन फोर्स को छोड़ करके इक्विलिब्रियम में, ये सब कब है, एट इक्विलिब्रियम। तो इक्विलिब्रियम पोजीशन पे हम लोग देखेंगे कि टेंशन छोड़ के बाकी जो फोर्सेस हैं उनका वेक्टर सम करो और वैल्यू निकालो, mod value of the net force except tension divided by mass. ऐसा हम लोग कर सकते हैं और इफेक्टिवली हम लोग का मिल जाएगा। और जी इफेक्टिव मिल गया तो टाइम पीरियड के लिए फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। एग्जाम्पल तो मैं बताता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मान लो, और भी तो न्यूमेरिकल जब सॉल्व करोगे तो बहुत सारे एग्जाम्पल मिलेंगे, बहुत सारे मिलेंगे, लेकिन एक एग्जाम्पल मैं तुम्हें दिखा दूं। मान लो एक लिफ्ट है, क्या ये एक लिफ्ट है ये, और इस लिफ्ट में हम लोग क्या करें, एक पेंडुलम है और ये लिफ्ट को अपवर्ड एक्सेलरेट करा दिया, मान लो जी बाई टू से अपवर्ड एक्सेलरेट करा दिया। अब ये इसको ऑसिलेट कराएंगे तो इसका टाइम पीरियड ये क्या ऑब्जर्व करेगा, लिफ्ट ऑब्जर्वर। तो विद रिस्पेक्ट टू लिफ्ट की हम लोग बात करें तो इसका टाइम पीरियड निकालना चाहते हैं भाई, विद रिस्पेक्ट टू लिफ्ट हम लोग निकालना चाहते हैं टाइम पीरियड कि ऑसिलेट करेगा। देखो भाई ग्राउंड फ्रेम में तो ये ऑसिलेट करता हुआ दिखेगा ही नहीं, क्यों? क्योंकि ऑसिलेट करने के साथ साथ लीनियर मोशन भी कर रहा होगा, वो भी एक्सेलरेटेड, तो ये तो ऐसे ऐसे करता हुआ ऐसे ऐसे जा रहा होगा, ऊपर की तरफ जा रहा होगा विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। इसलिए with respect to ground it is not S H M, ये तो जिगजैग मोशन हो गया, लेकिन विद रिस्पेक्ट टू लिफ्ट ये ज़रूर एस एच एम की तरह करेगा। इसलिए हम लोग किधर बात करेंगे भाई, तो हम लोग बात करेंगे विद रिस्पेक्ट टू लिफ्ट। तो विद रिस्पेक्ट टू लिफ्ट की बात करें तो इस पे फोर्स जो लगेंगे, अब जरा देखो ध्यान से कि इक्विलिब्रियम कंडीशन में इसमें टेंशन का फोर्स लगेगा, बिल्कुल लगेगा भाई, एमजी का फोर्स लगेगा, बिल्कुल लगेगा भाई, और अपवर्ड एक्सेलरेटेड है इसलिए ये कैसा फ्रेम है भाई, तो नॉन इनर्शियल फ्रेम है। नॉन इनर्शियल फ्रेम है तो इसको एक सूडो फोर्स भी लगाने पड़ेंगे। वो सूडो फोर्स कितना लगेगा, तो मास इंटू एक्सेलरेशन of the non inertial frame, और वो भी अपोजिट में, क्योंकि याद होगा स्यूडो फोर्स क्या होता था, pseudo force minus M A naught, where acceleration is acceleration of non inertial frame. तो इस तरह से ये लगाएंगे। अब यही तो तीन फोर्स लग रहे हैं, इसलिए जी इफेक्टिव निकालना होगा, तो टेंशन को छोड़ दो, बाकी फोर्सेस को जोड़ दो, ऐड करें हम लोग। वेक्टोरियल दोनों एक ही डायरेक्शन में है तो सीधा ऐड ही हो जाएंगे भाई। जब हमारा दोनों एक ही डायरेक्शन में है तो डायरेक्ट ऐड हो जाएगा, और डिवाइडेड बाय मास करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, जी प्लस ए नॉट, यानी कि जी प्लस और ए नॉट का वैल्यू था कितना, जी बाई टू था, यानी कितना मिल गया थ्री जी बाई टू। अब जब थ्री जी बाई टू हो गया जी इफेक्टिव तो टाइम पीरियड भी मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा टाइम पीरियड भाई बताओ, टाइम पीरियड कितना मिल जाएगा? तो टाइम पीरियड होता है two pi root over L upon G effective. G effective आ चुका है थ्री जी बाई टू, तो थ्री जी बाई टू हो गया। इस तरह से time period is two pi under root two L by three C, ये मिल गया हमें टाइम पीरियड। क्लियर है यहाँ तक? चलो बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है। कभी-कभी ऐसा भी होता है मेरे भाई कि ये कार में लटका दिया, ट्रक पे लटका दिया, बस में लगा दिया, अब ये बस भागा जा रहा है, इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है, मान लो इसका एक्सेलरेशन अगेन हमारा कुछ भी है जी बाई टू है एक्सेलरेशन। तो ऐसे कंडीशन में अगर ये पेंडुलम है तो बस ऑब्जर्वर जो देखेगा इसको ऑसिलेट करता हुआ, तो पहले तो इक्विलिब्रियम में चले जाओ भाई। तो इक्विलिब्रियम यहाँ पे इस तरह से होगा, यहाँ पे वर्टिकल रह करके इक्विलिब्रियम नहीं बन पाएगा क्योंकि इस पे एक लगेगा इधर pseudo force M A naught, बाकी लगेगा ये एम जी और ये लगेगा टेंशन फोर्स। तो अगर हम लोग बात करें, ये टेंशन फोर्स तो ऐसे लग गया, अब इस पे एम जी और ये एम ए नॉट जो कि आपस में परपेंडिकुलर हैं, ये तीन फोर्स लग रहे हैं। तो at equilibrium net force zero होना है, इसलिए टेंशन का वैल्यू बाकियों का इक्वल एंड अपोजिट, बाकियों का सम निकालने हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पे G effective, G effective is equal to हम लोग बोलेंगे कि एम ए नॉट जो फोर्स है और प्लस एम जी जो फोर्स है, इसी को वेक्टर सम करके और हम लोग इफेक्टिवली निकालेंगे। तो बताओ भाई, ए नॉट का वैल्यू इधर है, ये इधर है, तो हमारा ये जो टेंशन का वैल्यू एट इक्विलिब्रियम यानी कि इन दोनों का नेट वैल्यू, तो ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर हैं, ये दोनों आपस में क्या है, परपेंडिकुलर। एम ए नॉट जो हमारा इधर है इस डायरेक्शन में सूडो फोर्स और ये इस डायरेक्शन में है, तो दोनों आपस में क्या है, परपेंडिकुलर, इसलिए ये जो वैल्यू होगा वो होगा M A naught square plus M G का square divided by M, M M common लेके कैंसिल हो जाएगा और ये मिल जाएगा ए नॉट का स्क्वायर प्लस जी स्क्वायर। हमारा जी इफेक्टिव का वैल्यू मिल चुका है G square plus A naught square. इसलिए यहाँ पे जो टाइम पीरियड लिखेंगे तो time period two pi root over L divided by G effective, तो जी इफेक्टिव कितना था, तो ए नॉट, ए नॉट का वैल्यू जी बाई टू था, तो जी बाई टू का स्क्वायर करेंगे और इधर ये जी स्क्वायर तो ये है ही, और ये जो वैल्यू आएगा वही टाइम पीरियड हो जाएगा।
इस तरह से हम लोग निकाल सकते हैं जी इफेक्टिव की बात। आगे बढ़ते हैं हम लोग free force and damped oscillation. Free force oscillation, damped oscillation, resonance, ये समझते हैं। देखो भाई, कोई भी ऑसिलेटिंग सिस्टम है, ध्यान देना, कोई भी ऑसिलेटिंग सिस्टम है, इसको हम लोगों ने ऑसिलेट कराया और छोड़ दिया कि भाई ठीक है अब तू ऑसिलेट करता रहे, आज़ाद है। तो ये अंडर the, uh, restoring force जो जो भी डेवलप हुआ है सिस्टम में, under the action of restoring force, under the action of restoring force, ठीक है, रीस्टोरिंग फोर्स ये अपना ऑसिलेट करना शुरू करेगा और ये जब ऑसिलेशन करेगा तो इसका अपना कुछ टाइम पीरियड होगा, टाइम पीरियड होगा भाई अपना, ठीक है भाई, अपना कुछ टाइम पीरियड होगा और अपना कुछ फ्रीक्वेंसी भी होगा, one upon time period frequency होगा, तो ठीक है भाई अपना फ्रीक्वेंसी भी होगा under root G by L. तो ये अपना जो फ्रीक्वेंसी अपने आप free under the effect of, under the action of only restoring force, यहाँ पे कोई एक्सटर्नल फोर्स अब नहीं लगा रहे हैं, अब कोई एक्सटर्नल फोर्स इस पे नहीं लगा रहे हैं, नेट एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, जो है उसका अपना रीस्टोरिंग फोर्स जो सिस्टम के अंदर डेवलप हुआ है वही रीस्टोरिंग फोर्स इसको बार बार ऑसिलेट करा रहा है, बार बार इसको वापस मीन की तरफ ला रहा है, और मीन की तरफ जब आता है तो due to inertia of motion आगे डिफ्लेक्ट हो जाता है, फिर ये इधर लाता है, फिर due to inertia of motion आगे बढ़ जाता है, इस तरह से ऑसिलेट करता रहता है under the action of restoring force. कोई हम लोग एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स नहीं लगा रहे हैं, एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स कि भाई तू ऑसिलेट कर, उसके लिए नहीं लगा रहे हैं। तो under the action of restoring force ये जो जिस फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करें इसका हम लोग नेचुरल फ्रीक्वेंसी बोलते हैं और या फिर सिंपली फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। और ऐसे oscillation which is free from dissipative force और रिपीटिंग और पीरियोडिक एक्सटर्नल फोर्स, ये फ्री है किससे भाई, तो फ्री फ्रॉम, फ्री फ्रॉम किससे भाई, तो कोई भी डिसिपेटिव फोर्स नहीं है, कोई भी मतलब एयर फ्रिक्शन भी नहीं है, डिसिपेटिव फोर्स नहीं है, free from dissipative force and external periodic force, कोई भी एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स इसको हम लोग ऑसिलेट कराने के लिए भी नहीं लगा रहे हैं, ठीक है, नहीं लगा रहे हैं। तो ऐसा oscillation is known as free oscillation. Forced oscillation किसको बोलते हैं? फोर्स्ड OSCILLATION की बात सोचें तो फोर्स्ड OSCILLATION किसको बोलेंगे भाई, तो ऐसा कोई ऑसिलेटिंग सिस्टम जिस पे हम लोग एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स लगा रहे हों। मान लो यहाँ पे एक टेबल फैन रखा और टेबल फैन से हम लोगों ने इस पे फोर्स लगाना शुरू किया, ऐसे पीरियोडिक फोर्स, और इसका स्विच को ऑन ऑफ ऑन ऑफ कर रहे हैं, मीन्स एयर थ्रो कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं, फिर एयर थ्रो कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं, मीन्स पीरियोडिकली ये ऑन ऑफ करते जा रहे हैं विद सर्टेन फ्रीक्वेंसी। मान लो ये एक्सटर्नल जो इस पर फोर्स लगा रहे हैं, एयर थ्रो करा करा के ऑन करोगे तो ये टेबल फैन फोर्स लगाएगा, ऑफ करोगे छोड़ देगा, नॉर्मल हो जाएगा, फिर फोर्स लगाएगा, on off on off periodically कर रहे हैं विद फ्रीक्वेंसी मान लो टेन हर्ट्ज।
इसका अपना जो ऑसिलेट करने का जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी था, इसका जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी था दैट इज वन अपॉन इसका अपना टाइम पीरियड जो था वो एट हर्ट्ज का था। तो एट हर्ट्ज का था और यहाँ पे तो ये एट हर्ट्ज से भाई मान लो इसका नेचुरल फ्रीक्वेंसी ही एट हर्ट्ज है तो ये तो अपना एट हर्ट्ज से ऑसिलेट कर रहा है, लेकिन यहाँ पे इसका अपना नेचुरल फ्रीक्वेंसी एट हर्ट्ज का है, but we are applying external periodic force. ये क्या अप्लाई कर रहे हैं? External periodic force. ये एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स अप्लाई कर रहे हैं टेन हर्ट्ज का। तो ये क्या करेगा इस कंडीशन में, ये ऑसिलेशन स्टार्ट तो होगा एट हर्ट्ज से, इसका नेचुरल फ्रीक्वेंसी था, थोड़े टाइम के बाद देखोगे कि ये नाइन हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करना शुरू कर दिया, फिर थोड़े टाइम के बाद देखोगे धीरे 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 अपना वैल्यू नाइन पॉइंट एट हर्ट्ज कर लिया, फिर देखोगे धीरे धीरे वैल्यू अपना ये टेन हर्ट्ज कर लिया और फाइनली ये टेन हर्ट्ज पे ऑसिलेट कर रहा है। ये टेन हर्ट्ज कौन सा फ्रीक्वेंसी है? वही एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स का फ्रीक्वेंसी है। तो जब भी कोई ऑसिलेटिंग सिस्टम अपना नेचुरल फ्रीक्वेंसी धीरे धीरे भूल करके और एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स का फ्रीक्वेंसी एडॉप्ट कर ले, एडजस्ट कर ले अपना frequency equal to the applied restoring applied जो पीरियोडिक फोर्स है उसके फ्रीक्वेंसी को एडॉप्ट कर ले, तो in that condition the oscillating system will be known as force oscillation. Force मतलब जबरदस्ती कंपेल किया गया है। क्या कंपेल किया गया, क्या फोर्स किया गया भाई? तो फोर्स किया गया है, हम लोगों ने फोर्स किया है इसका फ्रीक्वेंसी को कि भाई तू अपना फ्रीक्वेंसी छोड़ दे और मेरा जो एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स है उसका फ्रीक्वेंसी को पकड़ ले, तो इसी से ऑसिलेट करो। तो इस कंडीशन में ये बोला जाएगा कि ये फोर्स ऑसिलेशन है क्योंकि इसका फ्रीक्वेंसी फोर्सेबली चेंज करके एडजस्ट करा करके एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स के इक्वल कर दिया गया है, हो गया है। धीरे धीरे स्टार्ट तो होगा अपना नेचुरल फ्रीक्वेंसी से, लेकिन एडजस्ट करेगा अपने ये एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स के फ्रीक्वेंसी पे। अगर इसका एट था और तुमने एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स 80 हर्ट्ज का कर दिया, तो भाई अगर एट से टेन करोगे तो ये मान लो कि दो घंटे में एडजस्ट कर लेता है, तो ये 80 हर्ट्ज वाले को एडजस्ट करने में बहुत टाइम लगाएगा, बहुत टाइम लगाएगा। उतने टाइम तक अगर ये कंटिन्यूसली चलता रहा, पीरियोडिक फोर्स लगता रहा, तो फिर ये एडजस्ट करेगा, अदरवाइज ये पहले ही डिस्टर्ब हो जाएगा, क्योंकि जितना ज़्यादा गैप होगा natural and external periodic force के फ्रीक्वेंसी में उतना बहुत ज़्यादा टाइम भी लगेगा। अगर एट से नाइन पे एडजस्टमेंट बनाना हो जल्दी एडजस्ट कर लेगा, अगर हमारा एट से एट हंड्रेड पे एडजस्टमेंट बनाना हो तो बहुत टाइम लगाएगा। तो फोर्स्ड ऑसिलेशन समझ गए, in which frequency is forced to adjust equal to the frequency of the applied periodic force. Clear है यहाँ तक? ठीक है भाई, ठीक है। अब देखो डैम्ड ऑसिलेशन, और अगर हमारा ये पीरियोडिक फोर्स, ये जो हम लोगों ने देखा था कि ये जो पीरियोडिक फोर्स लगाए हो, अगर मान लो इस फोर्स को लगाना बंद कर दिया, तो अब ये धीरे धीरे जो टेन हुआ था ना, ये ये टेन पे एडजस्ट कर गया था, अब इसको हमने बंद कर दिया कि ठीक है भाई अब टेन से ऑसिलेट कर, तो धीरे धीरे ये टेन से छोड़ते छोड़ते फिर वापस आएगा नाइन पे, नाइन से होते होते एट पे, एट पे आकर के ये ऑसिलेट करेगा अपने नेचुरल फ्रीक्वेंसी के साथ।
फिर तुमने क्या कर दिया, इसको सिक्स पे अप्लाई कर दिया, सिक्स हर्ट्ज का अब अप्लाई करना शुरू कर दिया, तो एट से धीरे धीरे सेवन आएगा और धीरे धीरे करके सिक्स पे एडजस्ट हो जाएगा, फिर ये फोर्थ OSCILLATION हो जाएगा। छोड़ दोगे तो फिर ये अपना इसका फ्रीक्वेंसी छोड़ करके ये अपना नेचुरल फ्रीक्वेंसी वाला गेन कर लेगा। जितना ज़्यादा डिफरेंस होता है फ्रीक्वेंसी का उतना ही ज़्यादा टाइम एडजस्ट करने में लगता है, ठीक है। अब देखें डैम्ड OSCILLATION, तो डैम्ड OSCILLATION नाम से क्लियर है, there must be damping. Damping किस चीज़ का? डैम्पिंग एनर्जी का, डैम्पिंग एनर्जी का। मान लो हम लोग वैक्यूम में पेंडुलम को ऑसिलेट कराएं तो ये बहुत टाइम तक ऑसिलेट करेगा और फिर जा करके ये स्टॉप करेगा, क्योंकि कितना भी वैक्यूम है भाई तो यहाँ पे तो कम से कम फ्रिक्शन है ही, तो बिल्कुल डिसिपेटिव फोर्स हो ही नहीं, ऐसा तो कोई ऑसिलेटिंग सिस्टम होता नहीं है, कुछ ना कुछ तो रहता ही है डिसिपेटिव फोर्स। इसलिए ये पेंडुलम भी यहाँ पे अपना फ्रिक्शन करता हुआ धीरे धीरे करेगा, डैम्पिंग होगा। अगर मान लो ये चलो हंड्रेड OSCILLATION लगाता है वैक्यूम में, हंड्रेड OSCILLATION के बाद ये इफेक्टिवली रुकता है, या थाउजेंड OSCILLATION लगाता है वैक्यूम में, तो एयर में अगर इसको ऑसिलेट कराएंगे तो हो सकता है ये कि ये सेवेंटी OSCILLATION लगाए एयर में। ये कहाँ पे है भाई? वैक्यूम में। एयर में अगर हम लोग बात करें तो ये हो सकता है सेवेंटी OSCILLATION लगाए, और यही अगर वाटर में डाल दें तो, तो हो सकता है ये टू OSCILLATION लगाए वाटर में और रुक जाए। और अगर इसको हम लोग हनी में अगर हम लोग ऑसिलेट करा दें उतने ही से तो, तो ये एक OSCILLATION में पूरा नहीं कर पाएगा, एक OSCILLATION भी पूरा नहीं कर पाएगा। ऐसे करके छोड़े तो वापस यहीं आ जाएगा और ऐसे रुक जाएगा। यहाँ पे लाकर छोड़े तो ये वापस ऐसे आएगा और फिर ये ऐसे रुक जाएगा। तो, तो यहाँ पे क्या हो गया, ज़्यादा डैम्पिंग है, ये है कम डैम्पिंग, ये और कम डैम्पिंग है, यहाँ पे और बहुत नेग्लिजिबल डैम्पिंग है। तो डैम्ड OSCILLATION मतलब energy will be damped, amplitude will be decreased, क्योंकि एनर्जी डेसिपेशन होगा, एनर्जी लॉस होगा due to the dissipative force. बात करें हम लोग एयर की, मोस्ट जो कॉमन हमारा डैम्पिंग फोर्स लगेगा वो एयर में। तो एयर में कोई बॉब या कोई भी स्फेरिकल बॉडी मूव करेगा एयर में तो तुम्हें पता है जिधर वेलोसिटी होगा उसके अपोजिट में ड्रैगिंग फोर्स लगेगा, विस्कस फोर्स लगेगा, और वो विस्कस फोर्स का value is given by Stokes law, six pi r eta V याद होगा, यानी कि प्रोपोर्शनल टू, देखो भाई जो भी वी जिसका रेडियस है वो तो है ही, अब बॉब का जो रेडियस उसको तो चेंज कर नहीं सकते हो भाई, ये है रेडियस, ठीक है। जो भी रेडियस होगा, जो भी रेडियस बॉब का है वो radius, coefficient of viscosity of air, या जो भी हमारा विस्कस लिक्विड है, वाटर है तो वाटर, सिक्स पाई, ये कांस्टेंट है, मीन्स कांस्टेंट टाइम्स we है, तो विस्कस फोर्स जो लगेगा कांस्टेंट टाइम्स we minus लगा देंगे क्योंकि वेलोसिटी के अपोजिट में लगता है। तो ऐसे कंडीशन में है जब हमारा डैम्ड OSCILLATION है तो जो नेट फोर्स लगेगा ऑसिलेटिंग सिस्टम पे, एक तो रीस्टोरिंग फोर्स वो तो हर ऑसिलेटिंग सिस्टम में होता है, यही तो होता है, और ये लगेगा डैम्पिंग फोर्स, इसको बोलते हैं कौन सा भाई, डैम्पिंग फोर्स, डेसिपेटिव फोर्स, यही तो डैम्प कराता है, तो ये डैम्पिंग फोर्स है। कोई भी डैम्पिंग फोर्स इसी नेचर का होता है, minus of constant times V. इस कांस्टेंट जो होता है उसको डैम्पिंग कांस्टेंट बोलते हैं और उसको बी से रिप्रेजेंट करते हैं, माइनस ऑफ बी वी।
तो ये मिल गया। अगर ये डैम्पिंग नहीं होता तो बोलते कि force is equal to minus K x, जो रीस्टोरिंग फोर्स होता था। ये कौन सा फोर्स है भाई? रीस्टोरिंग, यही तो हमारा ऑसिलेट कराता है, restoring force responsible for oscillation, and ये है damping force responsible for dissipation of energy, तो ये डैम्पिंग फोर्स। तो इसका ये बन गया एक डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है। ये मास इंटू एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन है double differentiation of position with respect to time, d two x upon d t two, और ये माइनस के एक्स हो गया, और ये माइनस बी, और वी, वी का मतलब है d x by d t. तो ये बनता है एक डिफरेंशियल इक्वेशन। ये क्या बनता है? एक differential equation, second order differential equation, क्योंकि डबल डेरिवेटिव एक्स का है, वेरिएबल का डबल डेरिवेटिव, वेरिएबल का सिंगल डेरिवेटिव और वेरिएबल खुद, तीनों प्रेजेंट है। तो भाई मैक्सिमम डेरिवेटिव कितना है? तो सेकंड ऑर्डर का है, इसलिए ये डिफरेंशियल इक्वेशन हुआ सेकंड ऑर्डर का। इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने का मतलब है x as a function of time निकालना। तो भाई x as a function of time इसमें जो आता है वो कुछ a e to the power minus b t upon two m into sine omega dash t इस तरह का आता है। ये बनता है डैम्ड ऑसिलेशन का x as a function of time, x as a function of time हम लोग ऐसा मिलता है। ये हमारा इफेक्टिव एम्पलीट्यूड का काम करता है। और अगर इसका ग्राफ हम लोग प्लॉट करना चाहें कि x as a function of time graph हमारा प्लॉट हो जाए, तो इस ग्राफ को प्लॉट करने के लिए हमें क्या करने पड़ेंगे भाई? तो पहले इस इफेक्टिव एम्पलीट्यूड को प्लॉट करो। तो इसका इफेक्टिव एम्पलीट्यूड देखो भाई, ये इस तरह का है। इसका ग्राफ अगर खाली प्लॉट करें e to the power x का, अब देखो भाई e to the power x का ग्राफ ऐसे होता है, यानी कि e to the power t का ग्राफ ऐसे होगा, e to the power minus t का ग्राफ ऐसे होता है। अब ये आपको तो ग्राफ याद ही रख लेने पड़ेंगे, मैथ वाले आपको बताते तो है नहीं उतना कि ग्राफ कैसे प्लॉट होगा। चलो e to the power t का ग्राफ ये है, तो e to the power minus t का ग्राफ ये है, तो e to the power minus t का ग्राफ है तो e minus b by two m का ग्राफ भी ऑलमोस्ट ऐसा ही रहेगा। E to the power minus e to the power minus b t upon two m का ग्राफ भी ऑलमोस्ट ऐसा ही रहेगा, इस तरह का। और इसमें ए से मल्टीप्लाई कर देने से क्या वैसा ही रहेगा। तो ये इस तरह के नेचर का होगा भाई। ये क्या है? ये इसका है graph, a e to the power minus b t by two m. इसी में साइन ओमेगा डैश टी है, मीन साइन ओमेगा टी तो क्या होगा टाइम के साथ, टाइम के साथ ये क्या करेगा, plus one minus one plus one minus one plus one minus one, इसलिए इफेक्टिवली जो हमारा बनेगा वो इस तरह का बनेगा। इसका देखो, इसका हम लोग रेफरेंस इधर भी प्लॉट कर लेते हैं, क्योंकि जब जितना इसका वैल्यू होगा वही इसके लिए इफेक्टिव एम्पलीट्यूड होगा। अगर ये 10 होता तो 10 plus 10 minus 10 plus 10 minus 10 चलता, अगर ये 8 होता तो plus eight minus eight plus eight minus eight ऐसे चलता साइन वाला। लेकिन यहाँ पे ये एम्पलीट्यूड का ही तो काम कर रहा है, ये टाइम के साथ खुद ही डिक्रीज कर रहा है, ऐसे एम्पलीट्यूड कम हो रहा है। पहले 10 एम्पलीट्यूड है, फिर 8 है, फिर 6 है, फिर ऐसे ये धीरे धीरे कम होता जा रहा है। इसलिए जब 10 था तो प्लस 10 माइनस 10 चलता था, अब 9 हो चुका है तो माइनस नाइन तक ही जाएगा, अब ये 8 हो चुका है तो प्लस 8 तक ही जाएगा।
अब ये सेवन हो चुका है तो माइनस सेवन तक ही तो जाएगा। अब ये सिक्स हो चुका है तो ऐसे जाएगा, फाइव पॉइंट फाइव है तो माइनस फाइव पॉइंट फाइव तक जाएगा। अब ये फोर हो चुका है इस टाइम पे इसका एम्पलीट्यूड तो प्लस फोर तक जाएगा। अब ये थोड़े टाइम के बाद देखोगे ये और एम्पलीट्यूड थ्री पॉइंट फाइव हो गया तो माइनस थ्री पॉइंट फाइव तक ही चला। इस तरह से ये चलता जाएगा। तो ये है हमारा x as a function of time. देख रहे हो कि अभी एम्पलीट्यूड ज़्यादा था, धीरे धीरे एम्पलीट्यूड कम होता जा रहा है। तो यही तो इफेक्टिव एम्पलीट्यूड है। ये क्या है? इफेक्टिव एम्पलीट्यूड है। Effective amplitude is A e to the power minus B T upon two M decreasing with time. ये जो है हमारा टाइम के साथ डिक्रीज हो रहा है इफेक्टिव एम्पलीट्यूड। इफेक्टिव एम्पलीट्यूड की बात करें तो effective amplitude is decreasing with time. Time के साथ ये डिक्रीज कर रहा है। इफेक्टिव एम्पलीट्यूड हमारा टाइम के साथ डिक्रीज कर रहा है। क्लियर है यहाँ तक? टाइम के साथ ये डिक्रीज कर रहा है। Effective amplitude is decreasing with time. इस तरह से एम्पलीट्यूड डिक्रीज हो रहा है। तो इसका रेफरेंस इसलिए बनाया कि भाई जब इसका कितना एम्पलीट्यूड है तो वो तो पता रहेगा कि निगेटिव में कितना तक जाना है। अगर फाइव है वैल्यू तो माइनस फाइव तक जाएगा जब निगेटिव करना होगा। अब ये फोर वैल्यू है एम्पलीट्यूड का तो माइनस फोर तक ही जाएगा, इसलिए ये रेफरेंस लाइन इसके लिए ड्रॉ किया। ये x as a function of time हो गया। इस तरह से हम लोगों को डैम्ड ऑसिलेशन में ध्यान रखना है। एक डिफरेंशियल इक्वेशन की बात ध्यान रखना है डैम्ड ऑसिलेशन में। इसको बोला हम लोगों ने डैम्पिंग फोर्स। ये क्या है भाई? डैम्पिंग फोर्स है। और डैम्ड ऑसिलेशन में एनर्जी लॉस होता है, एम्पलीट्यूड लॉस होता है, लॉस होते होते जीरो हो जाता है। क्लियर है यहाँ तक बात? अब जरा देखें रेजोनेंस क्या होता है। रेजोनेंस हमारा ऑसिलेशन में क्या होता है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये क्या है, तो अभी मैंने बात किया था कि एक ऐसा ऑसिलेटिंग सिस्टम जिसका अपना कुछ नेचुरल फ्रीक्वेंसी होता है, अपना नेचुरल फ्रीक्वेंसी मान लो इसका कितना था भाई, तो एट हर्ट्ज था। ठीक है भाई। तो एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स के लिए हम लोगों ने मान लो एक टेबल फैन लगाया या कुछ भी एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स लगाने के लिए हम लोगों ने अरेंजमेंट कर दिया। अभी इसको ऑन ऑफ कर रहे हैं। अगर विद फ्रीक्वेंसी टेन हर्ट्ज करें तो ये धीरे धीरे ऑसिलेट करके टेन हर्ट्ज पे एडजस्ट हो जाएगा और इसका डैम्ड इसका ऑसिलेशन फोर्स ऑसिलेशन हो जाएगा। अगर हम लोग इसको सेवन हर्ट्ज पे करें तो ये सेवन हर्ट्ज पे एडजस्ट कर लेगा। लेकिन अगर हमारा अप्लाइड पीरियोडिक फोर्स, अगर अप्लाइड पीरियोडिक फोर्स का फ्रीक्वेंसी भी अगर हम लोग एट हर्ट्ज ही कर दें तो इस कंडीशन में इसका एम्पलीट्यूड धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, धीरे धीरे बढ़ता जाएगा और ये इसका एम्पलीट्यूड वेरी लार्ज वैल्यू हो जाएगा। ये तभी रुकेगा इंक्रीमेंट जब ये चाहे तो एम्पलीट्यूड सैचुरेट हो जाए। दो ही ऑप्शन बनेगा, चाहे तो सैचुरेट हो जाए एम्पलीट्यूड या तो फिर सिस्टम ही कोलैप्स कर जाए। दो ही कंडीशन बनते हैं फाइनली, फाइनली दो ही कंडीशन बनते हैं और ऐसे कंडीशन को रेजोनेंस बोलते हैं जिसमें अप्लाइड पीरियोडिक फोर्स का frequency, applied external periodic force का frequency and natural frequency of the oscillating system match कर जाए एग्जैक्टली, मैच कर जाए एग्जैक्टली। जिस तरह से मामा जी गए, भांजे को पार्क में बिठा दिया स्विंग पे और उसको जैसे एक्सट्रीम पे आया धक्का मारा, दो जूल दे दिया एनर्जी, जैसे आया दो जूल और दिया।
Two joule two joule feed करते जा रहे हैं, तो इस ऑसिलेटिंग सिस्टम का, इस ऑसिलेटिंग सिस्टम का एनर्जी जो half M omega square A square होता है वो क्या हो जाएगा भाई, धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। एवरी टाइम एक्सट्रीम पे आया, दो जूल दे दिया, उसको फीड कर दिया, वर्क डन कर दिया, उस पर टू जूल, टू जूल मिल गया। तो टू जूल से क्या होगा, हमारा एम ओमेगा तो फिक्स ही रहता है, एम्पलीट्यूड इंक्रीमेंट हो गया और ज़्यादा एम्पलीट्यूड से भांजा मूव करने लग जाएगा, फिर आया फिर टू जूल दे दिया। तो ऐसे में क्या होता है कि ये जो रास्ते में जो एयर रेसिस्टेंस है, डैम्पिंग फोर्स, उसके अगेंस्ट कुछ लॉस भी होता है। कम एम्पलीट्यूड होगा तो कम लॉस होगा, मान लो 0.2 जूल पर साइकिल लॉस हो रहा है। ज़्यादा एम्पलीट्यूड होगा तो 1 जूल पर साइकिल लॉस होगा, और ज़्यादा एम्पलीट्यूड होगा 1.5 जूल पर साइकिल लॉस होगा, और ज़्यादा एम्पलीट्यूड होगा तो 2 जूल पर साइकिल भी लॉस होगा, होता रहेगा। तो क्या होता है कि अगर हम लोग एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स लगाते रहें, इस पर लगाते रहें, इस पर लगाते रहें, हर बार ये टू जूल देता रहे देता रहे, एवरी साइकिल टू जूल देता जा रहा है और विद टाइम पीरियड मैच हो रहा है, यानी फ्रीक्वेंसी मैचिंग हो रहा है। फ्रीक्वेंसी मैच होना मतलब टाइम पीरियड मैच होना। जितने टाइम में इसका एक साइकिल पूरा होता है ये फोर्स लगा दिया, फिर साइकिल पूरा हुआ फोर्स लगा दिया, फिर साइकिल पूरा हुआ फोर्स लगा दिया, तो एम्पलीट्यूड बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा। लेकिन एम्पलीट्यूड बढ़ने के साथ साथ पहले हमारा पॉइंट टू जूल लॉस हो रहा था एक साइकिल में और तुम टू जूल दे रहे थे तो वन पॉइंट एट जूल का तो पर साइकिल इस पे गेन हो रहा था, तो एम्पलीट्यूड बढ़ा, एम्पलीट्यूड बढ़ा तो अब वन जूल पर साइकिल ये लॉस हो रहा है लेकिन दे रहे हो टू जूल, तो अभी भी तो वन जूल का गेन हो रहा है पर साइकिल, तो एम्पलीट्यूड बढ़ेगा। अब वन पॉइंट फाइव जूल पर साइकिल यहाँ पे लॉस हो रहा है और तुम दे रहे हो टू जूल, तो पॉइंट फाइव तो अभी भी ज़्यादा दे रहे हो, एम्पलीट्यूड और बढ़ेगा। एम्पलीट्यूड बढ़ते बढ़ते अब इतना हो गया कि अब टू जूल पर साइकिल लॉस हो रहा है और तुम दे भी रहे हो टू जूल पर साइकिल, तो टू जूल पर साइकिल लॉस भी हो रहा है, टू जूल पर साइकिल दे भी रहे हो, तो नेट गेन नहीं हो रहा है, इसलिए अब एम्पलीट्यूड बढ़ना बंद कर देगा। अब एम्पलीट्यूड फर्दर नहीं बढ़ेगा। एनर्जी हमारा जो फिक्स्ड हो गया, टू जूल डेसिपेट कर रहा है एवरी साइकिल, टू जूल तुम दे रहे हो एवरी साइकिल, तो इस कंडीशन में अब एम्पलीट्यूड नहीं बढ़ेगा, तो सैचुरेट हो गया तुम्हारा। लेकिन इतने एम्पलीट्यूड तक बढ़ते बढ़ते इतना एम्पलीट्यूड लार्ज हो चुका कि इतना तक ये सस्टेन कर लिया तो ठीक है, सस्टेन नहीं किया तो ये कोलैप्स हो जाएगा। मान लो इसका सैचुरेशन होने वाला एम्पलीट्यूड है टेन सेंटीमीटर, अब टेन सेंटीमीटर आने के पहले एट सेंटीमीटर पर ही ये सिस्टम का कोलैप्स होने वाला कंडीशन आ गया। इतना ज़्यादा स्ट्रेस स्ट्रेन डेवलप हुआ कि ये कोलैप्स कर गया। तो फिर जनरली डेंजरस होता है रेजोनेंस। रेजोनेंस कंडीशन अगर बन जाए ऑसिलेटिंग सिस्टम में तो जनरली डेंजरस कंडीशन बनते हैं, क्योंकि एम्पलीट्यूड इतना लार्ज हो जाता है वाइब्रेशन का, OSCILLATION का, कि जनरली सिस्टम सस्टेन नहीं कर पाता और कोलैप्स हो जाता है, या तो फिर हाई एम्पलीट्यूड पे ये सस्टेन सैचुरेट हो सकता है। ठीक है, तो resonance condition is sometimes better, sometimes बेकार है, क्योंकि मान लो अर्थक्वेक में क्या होता है कि अर्थक्वेक में जब सिस्मिक वेव चलते हैं, वाइब्रेशन के वेव चलते हैं अर्थक्वेक के टाइम में, अगर उसका वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी बिल्डिंग के वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी से मैच कर जाए तो बिल्डिंग के OSCILLATION का एम्पलीट्यूड इतना बढ़ जाता है कि वो बिल्डिंग कोलैप्स कर जाता है। अर्थक्वेक के टाइम में कई बार ऐसा होगा कि जो सिस्मिक वेव है, यानी कि अर्थक्वेक जब चलता है, अर्थक्वेक जब होता है तो उसके वाइब्रेशन का कुछ फ्रीक्वेंसी होता है, अर्थ के वाइब्रेट करने का फ्रीक्वेंसी होता है। अगर इसका फ्रीक्वेंसी टॉल बिल्डिंग भी है, मीडियम हाइट का भी है, और भी टॉल बिल्डिंग है, और छोटे छोटे बिल्डिंग भी हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि ये जो सिस्मिक वेव चले इसके, तो इसके वाइब्रेशन का फ्रीक्वेंसी जनरली टॉल बिल्डिंग का वाइब्रेशन का फ्रीक्वेंसी वो कम होता है। मान लो ये टू हर्ट्ज है, इसका है वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी थ्री हर्ट्ज, इसका वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी है टू हर्ट्ज और इसका वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी है मान लो वन हर्ट्ज। सिस्मिक वेव आया 3.2 हर्ट्ज का, मान लो सिस्मिक वेव का जो हमारा फ्रीक्वेंसी आया वो 3.2 हर्ट्ज का आया, तो 3.2 हर्ट्ज का आया तो इसके साथ ज़्यादा रेजोनेंस स्टेब्लिश किया। अब 3.2 है, मान लो 3.1 हो जाए तो इसके साथ ज़्यादा मैचिंग हो रहा है, 3.01 हो जाए और ज़्यादा मैचिंग हो जाएगा, तो इसके वाइब्रेशन का फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो जाएगा, इसका वाइब्रेशन का फ्रीक्वेंसी कम रहेगा, इसके वाइब्रेशन का फ्रीक्वेंसी और कम रहेगा, इसके वाइब्रेशन का भी फ्रीक्वेंसी कम रहेगा, लेकिन इसका वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी लार्ज हो गया तो ये कोलैप्स कर जाएगा। तो कई बार ऐसा होता है कि जो बिल्डिंग कोलैप्स किया उससे लार्जर वाला भी सेफ रह गया, उससे स्मॉलर वाला भी सेफ रह गया, लेकिन ये कोलाइड कर गया, ये हमारा कोलैप्स कर गया। क्यों कर गया भाई? क्योंकि इसके वाइब्रेशन का फ्रीक्वेंसी सिस्मिक वेव के वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी से मैच कर गया। तो ऐसे कंडीशन में रेजोनेंस क्या है, डिजास्टर लाता है। जो बड़े होते हैं ज़्यादा हाइट के, उसके फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन कम होता है, छोटे वाले का ज़्यादा होता है। अच्छा टू है थ्री है तो यहाँ पे आएगा फोर और यहाँ आएगा फाइव, ये ध्यान रखना जरा, जितना कम हाइट होगा उतना ही ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगा। इसका प्रैक्टिकल एग्जांपल समझ लो, अगर तुमको टाटा बाय बाय करना है, फ्रेंड जा रहा है, तो ऐसे ऐसे हाथ हिलाओगे तो जल्दी जल्दी हिला सकते हो भाई, ज़्यादा फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेशन करा सकते हो, ये ज़्यादा है। लेकिन तुम्हें बोला कि नहीं भाई तो पूरा हाथ ऐसे करके और तब ऐसे ऐसे हिलाओ, तो क्या उतना जल्दी जल्दी कर दोगे? ये क्या जल्दी जल्दी ये हाथ हिला दोगे उतना जल्दी जितना जल्दी जल्दी ये करते थे नहीं कर पाओगे। तो ज़्यादा टॉलर बिल्डिंग उतना जल्दी जल्दी नहीं वाइब्रेट कर सकता जितना स्मॉलर वाला कर सकता है। स्मॉलर वाले का फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होता है, लार्जर बिल्डिंग वाले का कम होता है फ्रीक्वेंसी। और जिसके साथ मैचिंग करेगा वही वाइब्रेशन ज़्यादा एम्पलीट्यूड का करेगा, क्योंकि रेजोनेंस कंडीशन मतलब ज़्यादा एम्पलीट्यूड वाइब्रेशन तो डेंजरस हो जाता है। तो कई बार इसी के चलते हम लोग क्या करते हैं कि सस्पेंशन ब्रिज है, सस्पेंशन ब्रिज में जा रहे हैं मिलिट्री वाले, मिलिट्री वाले जा रहे होते हैं, बिल्कुल उनका स्टेप्स क्या होता है मैच करके चलता है। एक बार सब प्रेस करेंगे, जैसे 26 जनवरी को होता है इंडिया गेट पे, एक ही बार प्रेस करेंगे सारे के सारे, एक ही बार उठाएंगे अपने बूट को और एक ही बार प्रेस करेंगे। तो इस तरह से जो फ्लैग मार्च करते हुए जाते हैं इस पे, तो अगर इसका पीरियोडिक फोर्स जो लगा रहे हैं और इसके वाइब्रेशन का फ्रीक्वेंसी अगर मैच कर जाए तो रेजोनेंस बन जाएगा। तो एम्पलीट्यूड ज़्यादा अगर हो गया तो ये सस्पेंशन ब्रिज कोलैप्स कर सकता है। इसलिए बोला जाता है भाई कि जो भी मिलिट्री वाले हैं, जो भी जा रहे हैं, वो आउट ऑफ स्टेप चलें, that is step का मैचिंग करा करा के ना चलें। सस्पेंशन ब्रिज जब पार कर जाएं तो फिर अपना स्टेप मिलाते रहें, लेकिन इसमें आउट ऑफ स्टेप चलना चाहिए, इट इज़ सजेस्टेड, ठीक है, सच डैट कि यहाँ रेजोनेंस का एस्टेब्लिशमेंट ही ना हो। जैसे मेले में जाते हैं वैसे जाओ भाई, बाद में उधर जा कर के मैचिंग करा लेना ताकि रेजोनेंस कंडीशन ना बने। तो ऐसे कंडीशन में डेंजरस होते हैं। कई बार रेजोनेंस अच्छा भी होता है भाई, जैसे हम लोग टीवी देखते हैं, रेडियो सुनते हैं, हमें तो चाहिए रेडियो मिर्ची में रेडियो मिर्ची सुनना है तो भाई ninety eight point ninety eight point three mega hertz से ट्यूनिंग कराओ, रेजोनेंस कराओ, तो यहाँ पे हमारा सर्किट होता है, उस ट्वेल्थ में पढ़ोगे सीरीज एल आर सी सर्किट होता है, इसका हम लोग रेजोनेंस कराते हैं, इसका फ्रीक्वेंसी जो है वो 98.3 के साथ मैच कराते हैं, तो 98.3 वाला सिग्नल ही हमारा रेडियो या ट्रांजिस्टर रिसीव करेगा और वही सुनाएगा। अगर तुम्हें स्टार टीवी देखना है तो भाई स्टार पे ट्यून करो ना, सिग्नल तो स्पेस में बहुत सारे हैं। अब जिस फ्रीक्वेंसी से तुम रेजोनेंस लाओगे उसी फ्रीक्वेंसी का सिग्नल कैच होगा और वही सिग्नल तुम्हें टीवी पे दिखाएगा, तो वहाँ भी रेजोनेंस कंडीशन स्टेब्लिश किया जाता है। क्लियर है? माइक्रोवेव में भी रेजोनेंस, तो बहुत जगह रेजोनेंस यूज होता है। फिलहाल OSCILLATION में रेजोनेंस का मतलब समझ गए कि जब अप्लाइड पीरियोडिक फोर्स का फ्रीक्वेंसी मैच कर जाए सिस्टम के नेचुरल फ्रीक्वेंसी से, तो in that condition the amplitude of vibration goes on increasing and increasing and increasing until the amplitude gets saturated और the system collapse. आगे बढ़े हम लोग, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन और एसएचएम में क्या रिलेशन है भाई? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन और एसएचएम में रिलेशन तुमने पढ़ा होगा, ये होता था एक डायमीटर। अगर ये सर्कुलर मोशन कर रहा है, मान लो t is equal to zero पे यहाँ था, t is equal to t time पे यहाँ पे पहुँच गया और इसने थीटा एंगल ट्रेवर्स किया, कितना एंगल भाई? तो थीटा एंगल अगर ट्रेवर्स किया ये, तो हम लोग बोल सकते हैं theta is equal to omega angular speed से चल रहा है तो ओमेगा टी, और ये आर वैल्यू है तो इसका एक्स कंपोनेंट कितना होगा भाई और वाई कंपोनेंट कितना होगा? तो एक्स कंपोनेंट होगा हमारा भाई तो ए कॉस ओमेगा टी, यानी कि आर कॉस ओमेगा टी, ए क्या है? आर है, तो आर कॉस ओमेगा टी होगा ये, ये वाला हो गया आर कॉस ओमेगा टी, ये वाला कितना हो जाएगा भाई? तो आर साइन ओमेगा टी, क्योंकि ये एंगल है, ये वाला आर साइन ओमेगा टी हुआ, तो Y component, Y projection is R sine omega T. और ये देखने से ही क्या लग रहा है, ये तो एसएचएम है, it means X coordinate is in SHM, X coordinate SHM में है। जैसे ही ये पार्टिकल यहाँ है तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ है, जब पार्टिकल यहाँ आएगा एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ आएगा, पार्टिकल यहाँ आएगा तो एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ आएगा, इस तरह से चलता जाएगा और ये ऐसे पहुँचेगा। जब ये, ये ऐसे चलेगा फिर ये मीन पे आया, फिर यहाँ एक्सट्रीम पे आया। पार्टिकल हमारा इस तरह से चलेगा और इसका एक्स कोऑर्डिनेट हमारा इस तरह से चलेगा। इस तरह से क्या हो रहा है भाई, तो ये वाला X projection is S H M. X projection का as a function of time variation वो इस तरह से हो रहा है, इसलिए ये क्या है, एस एच एम है। तो और उसी तरह से वाई प्रोजेक्शन अगर देखें तो वाई पे भी जब यहाँ है तो वाई कोऑर्डिनेट ये है, यहाँ है तो वाई कोऑर्डिनेट और बढ़ गया, यहाँ है तो वाई कोऑर्डिनेट हमारा पूरा ए हो गया, यहाँ आया तो वाई कोऑर्डिनेट ये है, यहाँ आया तो वाई कोऑर्डिनेट ये। सो वाई कोऑर्डिनेट भी as a function of time इस तरह से वेरी कर रहा है। So S H M uniform circular motion का प्रोजेक्शन किसी भी डायमीटर पे, चाहे वो डायमीटर ये हो, डायमीटर ये हो, या डायमीटर ये हो, या डायमीटर ये हो, किसी भी डायमीटर पे प्रोजेक्शन अगर हम लोग लें तो वो एस एच एम होगा। S H M is projection of uniform circular motion on any of its diameter with omega. जो एंगुलर स्पीड होता है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में, वही हमारा टाइम पीरियड होगा एस एच एम में। क्यों भाई, देखो एस एच एम एक्सट्रीम पे स्टार्ट हुआ और ये जैसे ही अपना कंप्लीट करेगा तो इसका भी एक कंप्लीट हो गया। Means time period of the S H M is time period of uniform circular motion, जो कि कितना होगा, time period is equal to two pi by omega होगा। तो ये हमारा सर्कुलर मोशन का टाइम पीरियड है भाई, two pi by omega, where omega is angular speed. तो यही टाइम पीरियड बनेगा हमारे एस एच एम का भी, इसका भी टाइम पीरियड वही है, इसका भी टाइम पीरियड वही है। तो ओमेगा तो यहाँ छुपा हुआ है टाइम के साथ, ओमेगा है यहाँ छुपा हुआ। तो अगर हम लोग कंपेयर करके ओमेगा किसी तरह से निकल जाए तो टाइम पीरियड भी हमें मिल जाएगा टू पाई बाई ओमेगा। ये टाइम पीरियड क्या होगा भाई, तो इस एस एच एम के कॉरस्पॉन्डिंग जो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हम लोग इमेजिन कर रहे हैं तो उसका यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का एंगुलर स्पीड है। और अगर हम लोग एस एच एम के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो ये ओमेगा हमारा एस एच एम में तो कुछ हम लोग समझते नहीं है भाई कि अच्छा यहाँ सर्कुलर मोशन हो रहा होगा, ये तो आप सोचते हो ऑसिलेट कर रहा है। तो यहाँ पे ओमेगा का मतलब क्या हुआ, तो उसका नया नाम दिया गया एंगुलर फ्रीक्वेंसी। जबकि हर एस एच एम के कॉरस्पॉन्डिंग, हर एस एच एम के कॉरस्पॉन्डिंग हम लोग समझ सकते हैं कि ये एक यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का समझो एक प्रोजेक्शन है जिस पे ये ब्लॉक चल रहा है, और इस यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन जो इमेजिन कर रहे हैं उसका ये ओमेगा एंगुलर स्पीड है, बट इस एस एच एम के लिए ये एंगुलर फ्रीक्वेंसी है। ठीक है, इसलिए टाइम पीरियड हम लोग लिखते हैं टू पाई बाई ओमेगा। तो क्यों लिखते हैं भाई two pi by omega? Two pi by omega इसलिए लिखते हैं क्योंकि कोई भी एस एच एम के कॉरस्पॉन्डिंग यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हम लोग इमेजिन कर सकते हैं, उस यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का जो टाइम पीरियड होगा वही हमारा इस एस एच एम का या इस एस एच एम का टाइम पीरियड भी होगा। तो ये रिलेशन आपको ध्यान रखने हैं। फेज क्या होता है एस एच एम में? फेज, फेज बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई। फेज होता है स्टेट ऑफ वेरिएशन। फेज बताता है state of variation, state of variation मतलब x हमारा टाइम के साथ वेरी कर रहा है, x हमारा टाइम के साथ वेरी कर रहा है। मान लो ए साइन ओमेगा टी, X is equal to A sine omega t, तो वेलोसिटी क्या होगा भाई, तो A omega cos omega t. Acceleration क्या होगा भाई, तो minus omega square A sine omega t, इस तरह से रहता है भाई, ठीक है। तो ये फेज़ क्या बताता है, तो फेज़ ये है जो एंगल होता है साइन या कॉस का, उसी को बोलते हैं फेज़। ये फेज़ अगर तुम्हें पता है कि ज़ीरो है तो इसका मतलब कि अगर हमारा फेज़ जीरो है, फेज़ हम लोग फाइव से भी रिप्रेजेंट करते हैं, अगर ए साइन फाइव हो गया तो हमारा अगर फेज़ जीरो है, if phase zero x is zero, phase अगर जीरो तो साइन जीरो जीरो होता है, एक्स इज जीरो, और फेज जीरो अगर हो गया तो ओमेगा टी अगर जीरो है हमारा तो कॉस जीरो तो वन होता है, तो velocity is equal to A omega हो जाएगा, और एक्सेलरेशन हमारा फेज जीरो है तो उस कंडीशन में ये जीरो हो गया, तो ये हो गया। मतलब कहाँ है, मीन पे है। कहाँ पे है भाई, मीन पे। ये पता लग गया हमें कि मीन पे है, और किधर जा रहा है भाई, तो वेलोसिटी है ए ओमेगा, मतलब पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है और वेलोसिटी इसका ए ओमेगा है। तो मीन पोजीशन फेज पता लगा, तो ये पोजीशन हमें पता लग गया कि कहाँ है, मीन्स एस एच एम में ये यहाँ पे है और जा रहा है इधर। अगर फेज़ हमारा जीरो हुआ तो, अगर मान लो फेज़ हमारा पाई बाई टू है, if phase is pi by two, इसका मतलब ओमेगा टी जो है हमारा वो पाई बाई टू है। तो बताओ भाई फेज अगर पाई बाई टू पता लगे तो x is equal to sine pi by two क्या हो जाएगा, x is equal to A हो जाएगा प्लस ए, और पाई बाई टू ये रखेंगे तो क्या मिल जाएगा, वेलोसिटी हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और इसको पाई बाई टू रखेंगे तो क्या होगा, acceleration is equal to minus omega square A हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया, कहाँ है ये भाई, तो पॉजिटिव एक्सट्रीम पे। इसका मतलब हो गया कि ये पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है और इसका वेलोसिटी जीरो हो चुका है, x is equal to plus A है, और उस समय इसका एक्सेलरेशन मैक्सिमम वैल्यू है जो कि ओमेगा स्क्वायर ए वैल्यू का है निगेटिव डायरेक्शन में। तो ये है भाई, ये पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है, पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है। यहाँ पे क्या था, ये मीन पे था, यहाँ पे क्या था ये, तो मीन पे था भाई। उसी तरह से अगर हमें फेज पता लगे कि पाई है भाई, if phase is pi that is omega t का वैल्यू अगर पाई हो तो इस कंडीशन में क्या समझेंगे, तो साइन पाई होता है जीरो, तो एक्स का वैल्यू हो जाएगा जीरो, वेलोसिटी का वैल्यू अगर साइन पाई होता है माइनस वन, कॉस पाई होता है माइनस वन, तो माइनस ए ओमेगा हो जाएगा भाई, और एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसका मतलब ये कहाँ है भाई, तो इसका मतलब ये मीन पोजीशन पे है, लेकिन ये जा किधर रहा है, वो निगेटिव डायरेक्शन में जा रहा है, velocity is equal to minus A omega है, तो इस डायरेक्शन में जा रहा है ये ऐसे। तो हमें फेज से क्या पता लगता है कि किस स्टेट में ये वाइब्रेशन जो हो रहा है वो अभी किस स्टेट में है, मीन है, लेफ्ट की तरफ जा रहा है, या एक्सट्रीम है पॉजिटिव, या निगेटिव एक्सट्रीम है, या मीन पॉजिटिव की तरफ जाता हुआ है। So phase represent state of variation. ये एक्स जो वेरी कर रहा है वो किस स्टेट में है, एक्स जो वेरी कर रहा है वो अभी किस स्टेट में है, किस स्टेट में है। टाइम के साथ ये फेज ही तो चेंज करेगा। फेज जो कि हम लोग एंगल ऑफ साइन और कोसाइन समझते हैं, ये फेज बताता है कि वेरिएशन जो भी हो रहा है, एक्स में हो रहा है या वेलोसिटी में हो रहा है या एक्सेलरेशन में हो रहा है, वो टाइम के साथ कैसे वेरी कर रहा है, स्टेट ऑफ वेरिएशन क्या है, वो फेज बताएगा। फेज बताओ, बाकी स्टेट ऑफ वेरिएशन अपने आप पता लग जाएगा।
ठीक है, फेज ये है हमारा। और ज़रा इसको समझें, फेज में जैसे हम लोग जनरल इक्वेशन जो लिखते हैं ए साइन ओमेगा टी ऐसा लिख देते हैं। अगर मीन को क्रॉस कर रहा है टी इक्वल टू जीरो पे तो ए साइन वाला लेके चलते हैं। अगर पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है तो हम लोग ए कॉस ओमेगा टी से रिप्रेजेंट करते हैं। क्यों भाई? क्योंकि t is equal to zero रखें तो ये वन हो जाएगा और y equal to A, that is हमारा पॉजिटिव एक्सट्रीम पे। Y का वैल्यू क्या हो गया, y या डिस्प्लेसमेंट x से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, तो वो पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है। तो जब पॉजिटिव एक्सट्रीम पे हो तो हम लोग कॉस वाला लेके चलते हैं, क्योंकि t इक्वल टू जीरो पे पॉजिटिव एक्सट्रीम पे यही पहुंचाएगा, t इक्वल टू जीरो पे ये मीन पे लाएगा, डिस्प्लेसमेंट जो होगा वो क्या होगा, जीरो हो जाएगा t is equal to zero पे अगर ये लिखें तो। तो इसलिए एस एच एम को रिप्रेजेंट करने के लिए जब मीन से क्रॉस कर रहा हो तो इसको ले लेते हैं, जब t इक्वल टू जीरो पे पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है तो ये ले लेते हैं, जब t is equal to zero पे हमारा नेगेटिव एक्सट्रीम पे है तो minus A cos omega t ले लेंगे। इस तरह से हम लोग दिखा सकते हैं। ठीक है, इस तरह से हम लोग दिखा सकते हैं। इक्वेशन सेलेक्ट करने की बात है तो इक्वेशन हम लोग सेलेक्ट जनरली दो कंडीशन में हम लोग करते हैं, चाहे पॉजिटिव एक्सट्रीम वाला पकड़ते हैं या मीन वाला पकड़ लेते हैं। लेकिन जो सबसे ज़्यादा जनरल बात होगा वो क्या होगा, तो भाई displacement is equal to A sine और ओमेगा टी प्लस फाइव ऐसा लिख सकते हैं, प्लस फाइव या फाइव not या प्लस डेल्टा ऐसा भी लिख देते हैं लोग, ऐसा लिखते हैं। तो ये वाला फेज हो गया, ये पूरा एंगल क्या है, ये फेज है, ये वाला एंगल फेज है जो बताएगा हमारा स्टेट ऑफ वेरिएशन। अभी देखा था हम लोगों ने, इस फेज में दो पार्ट होता है, एक होता है टाइम वेरिंग पार्ट, एक क्या होता है भाई, तो टाइम वेरिंग पार्ट होता है, और एक क्या होता है, कांस्टेंट पार्ट होता है। टाइम वेरिंग पार्ट हमारा यहाँ ओमेगा टी है, टाइम वेरिंग पार्ट क्योंकि ये टाइम के साथ चेंज होता रहता है, कांस्टेंट पार्ट यहाँ डेल्टा है। इस कांस्टेंट पार्ट को हम लोग, कांस्टेंट पार्ट को हम लोग time varying part and constant part, constant part जो डेल्टा है इसको हम लोग बोल सकते हैं this is equal to phase at t is equal to zero. अगर टी इक्वल टू जीरो रखें तो फेज हमारा पूरा फेज क्या होगा, डेल्टा ही होगा। तो delta is phase at t equal to zero, और इसलिए इसका नाम इनिशियल फेज भी है। Initial delta is also known as initial phase, और इसका एक और नाम है इपोक डेल्टा। मतलब t इक्वल टू जीरो पे अगर मान लो t इक्वल टू जीरो पे कहीं न मीन था न एक्सट्रीम था कुछ और था, तो यहाँ पे कुछ आ जाएगा ए साइन ओमेगा टी, मान लो A sine omega t plus pi by four हो गया, तो इसका मतलब t is equal to zero पे ये कहीं एक्सट्रीम पे या मीन पे नहीं था या कहीं और था। तो एट इक्वल टू जीरो पे कहाँ पे था ये अगर जानना चाहते हो तो x is equal to A sine pi by four, sine pi by four होता है वन बाई रूट टू, यानी कि ये ए बाई रूट टू पे था, एक्स का वैल्यू ए बाई रूट टू पे था जब ये टी इक्वल टू जीरो पे। ठीक है, तो इसका मतलब ये हो गया कि जनरल बात जो होगा वो ये, जनरल इक्वेशन जो होगा वो ये होगा, वेयर डेल्टा डिपेंड्स ऑन कि किस टाइम से तुमने काउंटिंग स्टार्ट किया, टी इक्वल टू जीरो कहाँ सेट किए हो। अगर t equal to zero mean पे ही सेट करते हो डेल्टा वैल्यू अपना जीरो रखेगा, अगर हमने एक्सट्रीम पे रखा है तो डेल्टा अपना उसके अकॉर्डिंगली अपना एडजस्ट करेगा वैल्यू। सो जनरल इक्वेशन ये है जिसमें ये पूरा angle is known as phase which has two part, time varying part and constant part. Constant part का ये भी नाम होता है और ये टाइम वेरिंग पार्ट है। फेज से हमें पता लगता है कि किस स्टेट में वेरिएशन है।
और हम लोग अगर देखें कि साइन और कॉस और टैन, ये साइन और कॉस इन सब का जो होता है, तो साइन और कॉस में जो वेरिएशन होता है फेज़ का, देखो साइन अगर ऐसे है तो इसको पाई बाई टू अगर लेफ्टवर्ड शिफ्ट कर दो तो वो कॉस बन जाता है भाई। पाई बाई टू अगर लेफ्टवर्ड इसको शिफ्ट कर दिया जाए तो ये क्या बन जाएगा, कॉस बन जाएगा। इसलिए हम लोग बोल सकते हैं कि साइन ओमेगा टी, और अगर हम लोग इस तरह से पाई बाई टू अगर हम लोग लेफ्टवर्ड कर दें तो ये कॉस बन जाता है, बन जाता है। तो पाई बाई टू का अगर हम लोग शिफ्टिंग करते हैं तो ये बन जाए। अब देखो शिफ्टिंग विफ्टिंग ये सब का चक्कर जो है उसके लिए आपको डिटेल्ड class देखने पड़ेंगे, ये शॉर्टकट खाली class में काम नहीं बनेगा, उसके लिए डिटेल class देखने पड़ेंगे। चाहे एसी में मैंने बताया है, अल्टरनेटिंग करंट ट्वेल्थ class वाले को बताया है, या फिर वेव मोशन में इलेवंथ class वाले को बताते हैं कि ये क्या है फेज में शिफ्ट, फेज का मतलब एग्जैक्टली क्या हुआ, बहुत ज़्यादा डिटेल में कराते हैं। फिर इसका ग्राफ प्लॉट करके हम लोग देखते हैं कि लेफ्टवर्ड शिफ्ट कब, राइटवर्ड शिफ्ट कब, लीडिंग कब, लैगिंग कब। तो लीडिंग लैगिंग भी समझना होता है। अगर फेज में ज़्यादा एंगल ओमेगा टी है और प्लस पाई बाई टू कर दिया तो इसका मतलब ये साइन ओमेगा टी वाले से लीड करेगा, क्योंकि ज़्यादा फेज मीन्स लीड करना, और लीड करने का मतलब है लेफ्टवर्ड शिफ्ट होना। लीड करने का मतलब क्या होता है, लेफ्टवर्ड शिफ्ट होना। ऐसे कर दिया टाइम के मामले में पहले कर दिया मतलब लीड हो रहा है। तो लीडिंग लैगिंग का कॉन्सेप्ट हम लोग ट्वेल्थ वाला अपने एसी चैप्टर में देखें और इलेवेंथ वाला अपने वेव मोशन के डिटेल में देखें कि लीडिंग लैगिंग का क्या मतलब हुआ। लीडिंग लैगिंग का मतलब समझेंगे उसमें ज़्यादा डिटेल में, एक घंटा खाली इसी पे डिस्कशन ग्राफ प्लॉट कर करके किया गया था। शॉर्टकट में जरूर ये बात ध्यान रखना कि एक बार कोई साइनसॉइडल फंक्शन को डिफ्रेंशिएट कर दिया ना, मान लो x is equal to है ए साइन ओमेगा टी, इसको एक बार डिफ्रेंशिएट कर दिया तो फेज के मामले में पाई बाई टू आगे बढ़ जाते हैं। एनी साइनसॉइडल फंक्शन ध्यान रखना, any sinusoidal function once differentiated जो रिजल्ट आएगा वो पहले वाले के रिस्पेक्ट में पाई बाई टू फेज से आगे बढ़ जाएगा, लीड करने लगेगा। मीन्स इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या मिलेगा, ए कॉस ओमेगा टी मिलेगा। तो इसको ए ओमेगा और इसको हम लोग लिख सकते हैं sine omega t plus pi by two. It means जो पहले फेज था उससे फेज में पाई बाई टू ज़्यादा, इसका मतलब वेलोसिटी, वेलोसिटी इसका मतलब leads displacement by pi by two. Pi by two ज़्यादा फेज हो गया, इसलिए वेलोसिटी हमारा इस तरह से ज़्यादा हो गया है, इसलिए ये लीड कर रहा है पाई बाई टू से। फिर से समझना, कभी भी एक साइनोसॉइडल फंक्शन को चाहे साइन वाला हो या कॉस वाला, एक बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो जो रिजल्ट आएगा वो पहले वाले से पाई बाई टू आगे बढ़ जाएगा। अब देखो यहाँ पे कॉस आया था तो यहाँ पे हम लोग कंपेयर नहीं कर सकते। फेज को जब भी कंपेयर करते हैं, टू कंपेयर फेज, ध्यान देना, बिल्कुल कंक्लूजन का पॉइंट बता रहा हूँ। टू कंपेयर फेज, अगर दो इक्वेशन में हम लोग फेज का कंपेयर करना चाहते हैं तो तीन कंडीशन सेटिस्फाइड होना चाहिए, तीन कंडीशन जरूर सेटिस्फाइड होना चाहिए। क्या भाई? तो सेम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होना चाहिए, सेम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होना चाहिए।
मतलब साइन है तो साइन ही रखो भाई, ये नहीं कि साइन को डिफरेंशिएट कॉस आया हुआ है तो यहीं से फेज, अरे इसका भी ओमेगा टी इसका भी ओमेगा टी, ये नहीं देखना है। यहाँ साइन है तो यहाँ भी साइन लाओ, साइन ही लाना, सेम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होना चाहिए, plus same sign of coefficient होना चाहिए। कोफिशिएंट मतलब जो फैक्टर है, तो इसका कोफिशिएंट अगर हमारा पॉजिटिव है तो इसका कोफिशिएंट भी पॉजिटिव होना चाहिए, तब हम लोग कंपेयर कर पाएंगे। ये नहीं कि यहाँ निगेटिव ले लिया, यहाँ पे टू साइन ओमेगा टी, यहाँ पे माइनस फाइव है, तो माइनस फाइव को अंदर लेना पड़ेगा भाई, ये वाला पॉजिटिव ही रखने पड़ेंगे। सो दोनों का सेम साइन ऑफ कोफिशिएंट होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखेंगे हम लोग कि पहले वाला जो भी फेज था उसमें क्या प्लस करें या क्या माइनस करें, ये हम लोगों को चाहिए। क्या प्लस करें या क्या माइनस करें, वही हमारा फेज डिफरेंस होगा। प्लस किया तो अहेड हो जाएगा फेज में, आगे बढ़ जाएगा, माइनस करना पड़ा तो इसका मतलब लीड के बदले लैग करने लगेगा। तो थर्ड स्टेप में जाके हम लोग देखेंगे, ये तीन चीज़ देखने ज़रूरी है। सेम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो जाए, सेम साइन ऑफ कोफिशिएंट रहे, साइन का जो भी या कॉस है तो कॉस, दोनों कॉस होना चाहिए और उसका कोफिशिएंट का साइन भी सेम होना चाहिए। और तब जो पहले फेज था फर्स्ट वाला, वो फेज तो पहले रख ही दो उस दूसरे फंक्शन का, मीन्स ओमेगा टी था तो ओमेगा टी तो पहले रख दो। अब देखो कि कितना प्लस या माइनस करना पड़ रहा है, प्लस करना पड़ रहा है तो इसका मतलब ये लीड करने लगेगा, माइनस करना पड़ रहा है तो ये लैग करने लगेगा पहले वाले से। अब देखो शॉर्टकट में बता दिया ये। अब इसको एक बार और अगर डिफ्रेंशिएट कर दें तो एक्सेलरेशन मिलेगा, इसका मतलब कि एक बार और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को हमें डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, तो समझे एक बार और हमारा ये पाई बाई टू से आगे बढ़ जाएगा। तो ये देखो हमारा क्या मिल जाता था, तो ओमेगा स्क्वायर ए और साइन ओमेगा टी और ये मिल गया, ये मिल गया। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं माइनस ओमेगा स्क्वायर ए, और माइनस को हटाना पड़ेगा क्योंकि कंपेयर करना चाहते हो तो सेम साइन का लाना पड़ेगा, तो माइनस को तुम्हें रिमूव करने पड़ेंगे। तो माइनस को हटाओ भाई, माइनस को हटाओ, तो ये मिला गया ओमेगा स्क्वायर ए, और ये जो माइनस साइन ओमेगा टी आया इसको अब जरा हम लोग ये माइनस का उपाय इसमें करने पड़ेंगे, तो ये आ गया ओमेगा स्क्वायर ए और sine omega t plus pi कर सकते हैं, इसलिए इससे पाई बाई टू ज़्यादा हो गया ये फेज़ में, और इसके रिस्पेक्ट में ये पाई से ज़्यादा हो गया। It means acceleration, acceleration leads displacement by pi and acceleration lead velocity by pi by two. इससे पाई बाई टू ज़्यादा है ये, क्योंकि ये omega t plus pi by two है, ओमेगा टी प्लस पाई है, तो इससे पाई बाई टू ज़्यादा है और इससे पाई ज़्यादा है। So acceleration leads velocity by pi by two, क्योंकि इसको एक बार डिफ्रेंशिएट करने से पाई बाई टू लीड कर जाता है। तो इसको एक बार डिफ्रेंशिएट किया तो पाई बाई टू इसके रिस्पेक्ट में लीड कर गया, लेकिन यहाँ से तो दो बार डिफ्रेंशिएट किया तो एक बार इस, इसने पाई बाई टू आगे बढ़ाया, इस, फिर इसको डिफ्रेंशिएट, फिर पाई बाई टू आगे बढ़ा, इसलिए एक्सेलरेशन लीड करेगा डिस्प्लेसमेंट को किससे भाई, तो पाई से, 180 डिग्री से ये लीड करेगा। It means इसके ग्राफ को, ये जो ग्राफ है एक्स का ग्राफ, इस एक्स के ग्राफ को पाई से लेफ्टवर्ड शिफ्ट कर दोगे तो तुम्हें एक्सेलरेशन मिलेगा फेज वाइज। अगर हमारा डिस्प्लेसमेंट ऐसे है तो इसको पाई इधर शिफ्ट कर दो, पाई इधर शिफ्ट करने का मतलब समझते हो, तो फिर तो पाई का इधर शिफ्ट करने का मतलब ये हो गया ऐसे, जो यहाँ था वो यहाँ पे पहुँच गया, ये इस तरह से पाई शिफ्ट करने का मतलब ये हो गया। तो बताओ भाई यही तो होता है एक्सेलरेशन का ग्राफ। अगर ये हमारा एक्स का ग्राफ है तो ये वाला एक्सेलरेशन का ग्राफ है। तो पाई से इसको हम लोग लेफ्टवर्ड शिफ्ट कर दिए, समझो जो ये वाला था, जो ये पाई पे था वो यहाँ पे आ गया। इस तरह से पाई लेफ्टवर्ड शिफ्ट करो। लेफ्टवर्ड शिफ्ट करना मतलब टाइम के मामले में पहले कर देना, जो तुम्हारा काम छः बजे होना था अब तुम्हारा चार बजे होगा। पहले टाइम छः बजे जो होना था, छः बजे होना था वो तुम्हारा इधर शिफ्ट करने से अब चार बजे होगा। पहले तुम्हें छः बजे लड्डू मिल रहे थे, अब तुम्हें चार बजे ही लड्डू मिलेंगे। तो पहले हो गया ना, टाइम के मामले में पहले आ गए। सो एंगल देखना है तो ज़्यादा फेज मीन्स लीडिंग, ग्राफ देखना है तो जितना उधर उतना लीडिंग। क्लियर है यहाँ तक? चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखते हैं कि कोई भी इक्वेशन दिया हो तो उससे टाइम पीरियड या डिसाइड कैसे करेंगे कि ये एसएचएम में है या नहीं। तो यहाँ पे मान लो इक्वेशन दे दिया हुआ है, यहाँ पे x is equal to four sine omega t plus three cos omega t. इसके बदले में ये भी दिया जा सकता है कि चलो भाई फोर साइन और hundred pi t plus three cos omega का भी वैल्यू दे दिया हुआ है हंड्रेड पाई टी। तो इस तरह से भी हो सकता है भाई, यहाँ पे कॉस हंड्रेड पाई टी है, यहाँ साइन हंड्रेड पाई टी है, यहाँ फोर कोफिशिएंट है, यहाँ पे थ्री कोफिशिएंट है। अब इसका हमें टाइम पीरियड निकालना है या फिर ये शो करना है कि ये एसएचएम में है भी या नहीं है, डिसाइड करना हो। तो देखो भाई इसको कैसे हम लोग डिसाइड करेंगे, तो इसके लिए एक वर्किंग रूल ये समझ लो भाई। क्या भाई वर्किंग रूल क्या समझ लें, तो वर्किंग रूल ये समझ लो कि कभी भी ऐसा इक्वेशन दिया हो कैसा, तो x is equal to some constant sine omega t plus constant b और कॉस ओमेगा टी, अगर ये इस तरह के फॉर्मेट में हो तो इसमें यही चेक करो बस कि यहाँ पे जो एंगल है साइन का वही एंगल तो है ना कॉस का। अगर ऐसा है तो this can be converted into single harmonic function, इसको सिंगल टर्म में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं और जो रिजल्ट आएगा वो इस तरह से आ जाएगा, under root a square plus b square a square plus b square और यहाँ पे आ जाएगा मान लो साइन ओमेगा टी और प्लस फाइव। इस तरह का हमें सिंगल हार्मोनिक में कन्वर्टेड हो जाएगा। देखो एक ही हार्मोनिक फंक्शन हुआ sine omega t plus phi, तो एक ही तो हार्मोनिक फंक्शन है, बाकी ये क्या है तो ये इफेक्टिव एम्पलीट्यूड का काम करेगा, ये हमारा इफेक्टिव एम्पलीट्यूड का काम करेगा। आप सोचेंगे ये कैसे हो गया, तो भाई हम लोगों ने ये पढ़ा है, Maths वाले तो कम से कम पढ़े ही पढ़े हैं। कैसे, तो इस बात को ज़रा ध्यान दिया जाए, कैसे ये पढ़ा है वो समझो। X को हम लोग चाहें तो ये x जो इतना बड़ा दिख रहा है इसको हम लोग सिंगल हार्मोनिक फंक्शन में बिल्कुल कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे करेंगे? तो under root A square plus B square से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे। क्या करेंगे भाई? तो under root A square plus B square यहाँ पे हम लोग मल्टीप्लाई एंड डिवाइड करेंगे। चलो ये लिखना चाहें तो लिख सकते हैं हम लोग multiplying and dividing and dividing by जो भी कोफिशिएंट है, ए कोफिशिएंट है उसका स्क्वायर, बी कोफिशिएंट है उसका स्क्वायर, दोनों को हम लोग देखो ए यहाँ का कोफिशिएंट था, बी यहाँ का कोफिशिएंट था, दोनों के स्क्वायर करके ऐड कर दिया। इससे हम मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर रहे हैं। तो बताओ क्या बन जाएगा भाई, क्या बन जाएगा? तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, अब हमारा क्या हो जाएगा, तो इसको हम लोग लिख सकेंगे भाई, क्या लिखेंगे? तो x is equal to under root A square plus B square से मल्टीप्लाई डिवाइड कर रहे हो तो ठीक है भाई, under root A square plus B square से हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अब जब डिवाइड करेंगे पूरे में, जब डिवाइड करेंगे तो ऐसा लिखेंगे भाई A sine omega t plus B cos omega t, ऐसा लिखेंगे। और इसमें डिवाइड करना है under root A square plus B square से, भाई डिवाइड कर रहे हैं, बीच में प्लस है तो इसका मतलब दोनों में डिवाइड होगा, तो under root A square plus B square यहाँ भी डिवाइड हो जाएगा और यहाँ भी डिवाइड कर सकते हैं under root A square plus B square. क्यों ऐसा किया भाई? क्योंकि ये दोनों में तो डिवाइडेड है, ओवरऑल डिवाइडेड है ये, तो ऐसा हम लोग लिख सकते हैं। We have divided by under root A square plus B square and we have multiplied by under root A square plus B square, दोनों काम कर दिया। अब इससे क्या हो जाएगा, देखो फायदा क्या होगा इससे, तो हम लोग इसको x को लिख सकते हैं अब under root A square plus B square. और इसको देखो ये जो हमारा जो कोफिशिएंट दिख रहा है a divided by under root A square plus B square, यहाँ जो दिख रहा है b divided by under root A square plus B square, ये दोनों कोफिशिएंट को थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे अब चालाकी करेंगे, इसको समझ लेंगे हम लोग। मान लो इसको समझ लिया कॉस फाई और इसको समझ लिया हम लोगों ने साइन फाई, मतलब साइन फाई क्या हो गया भाई, तो साइन फाई हो गया b divided by under root A square plus B square. और ये कॉस फाई क्या हो गया भाई, तो कॉस फाई हो गया a divided by under root A square plus B square. बिल्कुल ठीक बात है, यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक। चलो ये बात ठीक है। आप सोचेंगे ऐसा क्यों ले लिया भाई, अरे ऐसा लेने से फ़ायदा है, ऐसा लेने से ये कन्वर्ट हो जाएगा सिंगल हार्मोनिक फंक्शन में। कैसे कैसे, तो देखो भाई यहाँ पे साइन फाई और कॉस फाई हमने ऐसे एस्यूम कर लिया, ये क्या किया हमने एस्यूम कर लिया है भाई। आप बोलेंगे ऐसा क्यों एस्यूम कर लिया, तो देखो भाई ऐसा हम लोग एस्यूम कर सकते हैं, कर सकते हैं। क्यों किया वो तो तुम्हें पता है कि भाई सिंगल में कन्वर्ट करने के लिए किया है, और ऐसा हम लोग कर सकते हैं, एक को कॉस फाई एक को साइन फाई ले सकते हैं, किसी को साइन फाई किसी को कॉस फाई ले सकते हैं। ऐसा इसलिए भी कह सकते हैं क्योंकि देखो इसका स्क्वायर करोगे और इसका स्क्वायर करोगे और ऐड करोगे तो वन आएगा, अगर इसका स्क्वायर करो तो क्या हो जाएगा, ये B square divided by A square plus B square हो जाएगा। इसको स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा भाई, तो A square divided by A square plus B square हो जाएगा। अगर दोनों को ऐड करें तो क्या मिल गया भाई, तो ये वन मिल जाएगा। अंडर रूट ए स्क्वायर, ये A square plus B square common हो गया हमारा, एलसीएम हो गया, और ये B square plus A square that is cancel होकर क्या बन जाएगा, वन बन जाएगा। It means ऐसा कोई भी दो क्वांटिटी, मान लो जेड है और एक जेड डैश है, और इन दोनों का स्क्वायर करके अगर हम लोग ऐड करने से वन आ जाता हो तो इस जेड को हम लोग कॉस फाई, तो जेड डैश को हम लोग साइन फाई ले सकते हैं। ऐसा कोई भी दो क्वांटिटी जिसको स्क्वायर करके ऐड करने पर वन आता हो तो उनमें से एक quantity can be taken to be cos phi and the other quantity will be taken sine phi. अगर रमेश का स्क्वायर किया, सुरेश का स्क्वायर किया, ऐड किया, वन हो गया, तो समझो रमेश कॉस फाई है और सुरेश साइन फाई है, या रमेश साइन फाई है तो सुरेश कॉस फाई है। ऐसा हम लोग ले सकते हैं, ले सकते हैं क्योंकि स्क्वायर करके ऐड करने पर वन हो रहा है, तो ऐसा ले सकते हैं। लेने का फ़ायदा क्या, तो देखो भाई लेने का क्या फ़ायदा हो गया, इसको अगर हम लोगों ने कॉस फाई लिया हुआ है तो यहाँ पे मैं लिखूंगा क्या भाई, तो इसके बदले में, इस कोफिशिएंट के बदले में लिखेंगे कॉस फाई इंटू क्या हो जाएगा, साइन ओमेगा टी, और प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, B divided by under root A square plus B square sine phi था, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा भाई साइन फाई कोफिशिएंट और ये कॉस ओमेगा टी। इसका फ़ायदा क्या हुआ, फ़ायदा ये हुआ मेरे भाई कि sine A into cos B या sine A into cos B plus cos A into sine B is sine A plus B. पता है तुम्हें trigonometry formula, sine A plus B is sine A into cos B plus cos A into sine B. तो इसको हम लोग सिंगल में कन्वर्ट कर पाएंगे ना भाई, अंडर रूट ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर हो ही गया, और इसको हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं भाई, तो इसको लिख सकते हैं साइन ओमेगा टी और प्लस फाई, ऐसा लिख सकते हैं हम लोग, सिंगल हार्मोनिक में लिख सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। Sine omega t plus phi, ये जब लिखोगे साइन ए प्लस बी तो साइन ए यानी sine omega t into cos phi plus cos omega t into sine phi हो जाएगा, तो ये मिल जाएगा तुम्हें। तो ये क्या हो गया, सिंगल हार्मोनिक फंक्शन हो गया कि नहीं, एक्स जो है वो कन्वर्ट हो गया, जिसमें ये एक कोफिशिएंट है भाई और ये है सिंगल हार्मोनिक फंक्शन, जिसमें कि tan फाई का वैल्यू अगर तुम चाहते हो भाई तो जैसा एस्यूम किया है उस हिसाब से काम करेंगे। tan फाई का value sine phi upon cos phi, sine phi upon cos phi मतलब यहाँ पे क्या हो गया, बी डिवाइडेड बाई ए हो गया, क्योंकि ये वाला तो कैंसिल हो जाएगा, बी डिवाइडेड बाई ए हो गया। इस तरह से हम लोग सिंगल हार्मोनिक में जब भी इस तरह का फॉर्मेट हो तो तुम्हें एक ही चीज़ चेक करने की ज़रूरत है कि ये जो एंगल साइन वाले में जो एंगल है वो और कॉस वाले में जो एंगल है ये, ये अगर दोनों सेम है तो हमारा फॉर्मूला बन जाएगा, क्योंकि इसके कोफिशिएंट, इसके कोफिशिएंट का स्क्वायर ऐड करके अंडर रूट से मल्टीप्लाई डिवाइड करने पे एक को कॉस फाई दूसरे को साइन फाई लेंगे तो ये cos phi into sine omega t plus sine phi into cos omega t, तो साइन ए प्लस बी बन जाएगा। लेकिन अगर यहाँ ओमेगा टी तो होता, लेकिन यहाँ टू ओमेगा टी, अगर ये टू ओमेगा टी हो जाता तो फिर ये फॉर्मूला में फिट नहीं आता, फिर हम लोग सिंगल में कन्वर्ट नहीं कर पाते। Cos phi into sine omega t और sine phi into cos two omega t हो तो ऐसा कन्वर्जन नहीं होगा। जो यहाँ एंगल है वही यहाँ एंगल होना चाहिए। ये कहाँ से एंगल आया भाई, यहाँ से एंगल आया। जो ये एंगल है वही अगर ये एंगल है तो it can be converted into single harmonic function. अब अगर मान लो इसको हमने कॉस फाई लिया था, अगर इसको साइन फाई लेते तो ये क्या आता, तो ये आता sine phi into sine omega t plus cos phi into cos omega t. तो sine A into sine B plus cos A into cos B क्या होता है, तो कॉस ए माइनस बी होता है। तो यहाँ पे आ जाता है कॉस ए माइनस बी, कोई बात नहीं, उससे क्या फर्क पड़ता है, cos A minus B, cos omega t minus phi हो जाता, कोई बात नहीं है। लेकिन होता तो सिंगल हार्मोनिक फंक्शन, चाहे साइन है चाहे कॉस है, जो भी है सिंगल हार्मोनिक फंक्शन में कन्वर्ट हो गया और ये बन गया तुम्हारा इफेक्टिव एम्पलीट्यूड। इसलिए ऐसा जब भी आएगा तो इफेक्टिव एम्पलीट्यूड का जो काम करेगा, क्योंकि इसको तो कन्वर्ट कर दिया हम लोगों ने सिंगल हार्मोनिक फंक्शन में, ये एम्पलीट्यूड का काम कर रहा है, इसलिए effective amplitude will be equal to first का कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस सेकंड के कोफिशिएंट का स्क्वायर अंडर रूट, ये बन जाएगा उसका एम्पलीट्यूड। बिल्कुल यही काम, यही काम, क्योंकि हमने देखो यहाँ पे स्क्वायर करके जब ऐड किया, यहाँ स्क्वायर करके जब ऐड किया तो ये आया वन, इसलिए हम लोगों ने एक को कॉस फाई एक को साइन फाई, ऐसा करने से कितना बड़ा फायदा हो गया, सिंगल हार्मोनिक फंक्शन में कन्वर्ट हो गया। और जैसे ही सिंगल हार्मोनिक फंक्शन में कन्वर्ट हुआ, it implies that this equation is representing S H M with effective amplitude this and time period कितना भाई, तो time period two pi divided by omega. क्यों भाई, क्योंकि यहाँ ओमेगा ही तो है, यहाँ पे तो ओमेगा ही है, तो ओमेगा जब है तो यहाँ ही ओमेगा यूज़ होगा। अगर ओमेगा कुछ वैल्यू होता तो वो वैल्यू डाल देते हैं यहाँ पे। तो टाइम पीरियड भी पता है इसका, इफेक्टिव एम्पलीट्यूड भी पता है। तो ठीक इसी तरह से हम लोग अब इस इक्वेशन को तो कम से कम सॉल्व कर सकते हैं। जो दिया हुआ था क्वेश्चन, मैंने अभी इसका थ्योरेटिकल पार्ट यहाँ पे बता दिया कि इस तरह के क्वेश्चन को ऐसे हम लोग डील कर पाएंगे। तो यहाँ देखो इसको क्या लिखोगे भाई, तो इसको लिखोगे, ये तो तुम्हारे माइंड में है पहले से, ये, ये तो बिल्कुल टिप्स है, ये तो याद ही रहना चाहिए। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं under root A square plus B square means four square plus three square, सब मल्टीप्लाई डिवाइड समझो हुआ, और ये सिंगल हार्मोनिक में कन्वर्ट हो गया, तो ये ओमेगा के बदले में हंड्रेड पाई टी है और प्लस फाइव हो जाएगा, हो जाएगा। वेयर इसकी ज़रूरत नहीं है हमें, वेयर टेन फाइव क्या है हमारा, टेन फाइव का वैल्यू हम लोग, टेन फाइव का वैल्यू क्या होगा, तो इधर वाले को देखा था हम लोगों ने, टेन फाइव का वैल्यू निकाला था वहाँ पे, tan phi is equal to B upon A, तो यहाँ पे भी बी अपॉन ए लिखेंगे, यानी कि थ्री बाई फोर लिखेंगे। ये है बी और ये है हमारा ए, तो इसका मतलब हो गया कि फाइव का वैल्यू हो गया थर्टी सेवन डिग्री, क्योंकि टेन थर्टी सेवन डिग्री ही होता है थ्री बाई फोर। तो चलो कोई बात नहीं है, ये क्या है उससे मतलब नहीं है, सिंगल में कम से कम कन्वर्ट तो हुआ। So effectively x is equal to ये वैल्यू कितना हो जाएगा बताओ, तो सिक्सटीन प्लस नाइन ट्वेंटी फाइव का अंडर रूट फाइव हो गया, यानी कि फाइव साइन हंड्रेड पाई टी और प्लस Phi means 37 degree समझो ये हो गया। अब ये 37 डिग्री है या डेल्टा है या फाई है, कुछ भी लिख दो, सब काम बन जाएगा। हम लोगों का जो पर्पस था वो पर्पस क्या था भाई, तो पर्पस सिंपल था कि एसएचएम है या नहीं चेक करें। जैसे ये आया हम लोग समझेंगे कि ये एसएचएम है, क्यों सिंगल हार्मोनिक फंक्शन है। और इसका एम्पलीट्यूड अगर पूछा जाए तो इफेक्टिव एम्पलीट्यूड is कितना भाई, तो अंडर रूट यही four square plus three square, four square plus three square, under root A square plus B square होता है, ये तो माइंड में सेट है ही। तो ये मिल गया हमें फाइव, फाइव वैल्यू का इफेक्टिव एम्पलीट्यूड है। और इसका टाइम पीरियड, तो टाइम पीरियड तो भाई टू पाई बाई ओमेगा है। ओमेगा के बदले में क्या लिखा हुआ है, तो ओमेगा के बदले में लिखा हुआ है हंड्रेड पाई। तो ठीक है भाई हंड्रेड पाई लिखेंगे, पाई पाई कैंसिल होगा और ये मिल गया one upon fifty second, one upon fifty second आ गया। अगर फ्रीक्वेंसी पूछता तो वन अपॉन टी लिखते, दैट is fifty hertz लिखते, क्या लिखते तो फिफ्टी हर्ट्ज लिख देते, ये हो जाता हमारा frequency of this oscillation, this SHM, इसका फ्रीक्वेंसी मिल जाता, टाइम पीरियड मिल चुका हमें और इफेक्टिव एम्पलीट्यूड मिल चुका। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो ये ध्यान देना ज़रूरी है, ये ध्यान देना जरूरी है कि जो ये एंगल है वही एंगल ये रहे। यहाँ पे देख रहे हो जो ये एंगल है वही एंगल ये है, तो हम लोग कन्वर्ट कर पा रहे हैं। वो माइंड में रखते हुए, वो साइड में है समझो, वो तो माइंड में खोपड़ी में सेट है। बस अब काम हमें ये करना है फटाफट रफ में और ऑब्जेक्टिव में टिक लगा देने हैं, या सॉल्व कर रहे हैं तो सॉल्व कर देने हैं भाई इस तरह से। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। अब देखो मान लो मैं दूसरा एग्जाम्पल करता हूँ, दूसरा एग्जाम्पल करता हूँ कि यहाँ पे अगर हम लोग इस तरह क्वेश्चन आते हैं, खूब आते हैं क्वेश्चन भाई। देखो अगर ये आ जाए कि ठीक है भाई प्लस थ्री और कॉस ये है टू हंड्रेड पाई टी, अब ये अगर हो जाए तो तुम क्या करोगे भाई, क्या करोगे? मतलब यहाँ पे क्या हो गया कि ये जो साइन ओमेगा टी था और कॉस ओमेगा टी था, इनके एंगल ही अलग-अलग हो गए। इनके एंगल क्या हो गए, अलग-अलग हो गए। तो जब भी एंगल अलग-अलग हो जाएगा तो उस कंडीशन में क्या आएगा, तो एक जगह ओमेगा टी आ रहा है तो दूसरे जगह समझो टू ओमेगा टी, वहाँ हंड्रेड पाई है, यहाँ टू हंड्रेड पाई है, तो यहाँ पे तो आ गया टू हंड्रेड ओमेगा टी, और यहाँ जैसे ही कॉस टू हंड्रेड ओमेगा टी आया या टू ओमेगा टी आया, यहाँ पे क्या आ गया two omega T, cos two omega T, वहाँ ओमेगा टी है लेकिन यहाँ पे हमारा टू ओमेगा टी है। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल जब डिफरेंट हो गया तो तुम कॉस फाई और साइन फाई ले करके भी, क्योंकि यहाँ पे तो कॉस टू ओमेगा टी आ चुका है, तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा कि ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं है ट्रिग्नोमेट्री में कि जो cos A into sine B और plus sine A into cos C को एक में कन्वर्ट कर दे, ऐसा तो नहीं है। Sine A into cos B plus cos A into sine B, ये होना चाहिए, तब साइन ए प्लस बी होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो यहाँ पे एंगल है फाई, चलो भाई यहाँ पे तो साइन फाई है, लेकिन यहाँ साइन ओमेगा टी है, यहाँ पे कॉस टू ओमेगा टी है, तो this can not be converted into single harmonic function, इसलिए ये एसएचएम में भी नहीं हो पाएगा, ये एसएचएम में नहीं हो पाएगा। अगर ऐसा कोई इक्वेशन आ जाए तो इसके बारे में क्या लिखोगे, क्या लिखोगे, इस पर कमेंट करने को अगर आ जाए तो इसके बारे में हम लोग क्या लिख सकते हैं भाई, तो this is a, ये जो आया हमारा इक्वेशन वो कैसा इक्वेशन है भाई, तो ये इक्वेशन हमारा एसएचएम तो नहीं है, कम से कम एसएचएम नहीं है, तो कैसा है भाई इक्वेशन, वो ज़रा समझा जाए। तो ये इक्वेशन कैसा है, तो ये एक पीरियोडिक फंक्शन है। ये क्या है भाई, पीरियोडिक फंक्शन है। ये क्या है, तो ये भी एक पीरियोडिक फंक्शन है, ये भी अलग पीरियोडिक फंक्शन है।
दोनों तो भाई रिपीटिंग फंक्शन है, और जब एक पीरियोडिक मोशन, एक पीरियोडिक फंक्शन और दूसरा पीरियोडिक फंक्शन अगर जब कंबाइन होता है, that is plus होता है, तो जो रिजल्ट आएगा वो भी पीरियोडिक होगा, वो भी क्या होगा, पीरियोडिक तो ज़रूर होगा। तो ये भी पीरियोडिक फंक्शन बन जाएगा, ये भी पीरियोडिक फंक्शन अपना बन जाएगा। लेकिन ध्यान रखना ये periodic function result will be a periodic function, ये पीरियोडिक फंक्शन होगा जिसका टाइम पीरियड, ये एसएचएम तो नहीं हुआ बट OSCILLATION हुआ, पीरियोडिक फंक्शन है और ये OSCILLATION जैसा है। चलो OSCILLATION है या नहीं ये पूछा भी नहीं जाएगा, तो मैं ये पूछा जाएगा पीरियोडिक है या नहीं है, एसएचएम है या नहीं। तो जब दो पीरियोडिक का सम करते हैं हम लोग तो हमारा पीरियोडिक फंक्शन ही मिलता है। ये भी रिपीटिंग है, ये भी रिपीटिंग है, दोनों का रिजल्ट भी हमारा that is plus करने से या माइनस करने से ये रिजल्ट पीरियोडिक फंक्शन ही निकलता है, जिसका टाइम पीरियड क्या होगा, टाइम पीरियड भी पूछा जाता है। ठीक है भाई एसएचएम नहीं है तो बताओ टाइम पीरियड कितना है। तो ये ध्यान रखना कि ऐसे कंडीशन में जब दो डिफरेंट पीरियोडिक फंक्शन का कॉम्बिनेशन हुआ है प्लस या माइनस, तो result will be periodic function, but time period क्या होगा, तो इसका टाइम पीरियड कितना है भाई, तो इसका टाइम पीरियड टी वन है, इसका टाइम पीरियड कितना है भाई, तो इसका टाइम पीरियड टी टू है। तो इस टी वन और टी टू का ध्यान देना, T one and T two का क्या करेंगे हम लोग, क्या रिजल्ट आएगा वो ज़रा समझो। रिजल्टेंट जो टाइम पीरियड होगा वो क्या होगा, तो वो टी वन और टी टू का एलसीएम होगा। इसका क्या होगा, एलसीएम, लिस्ट कॉमन मल्टीपल। इसका है मान लो पीरियड, इसका मान लो पीरियड टू पाई है, इसका पीरियड हमारा मान लो पाई है मान लो, तो इन दोनों का एलसीएम लोगे, एलसीएम लोगे तो क्या आ जाएगा, टू पाई आ जाएगा। तो यही हमारा रिजल्टेंट का पीरियड हो जाएगा, रिजल्टेंट का टाइम पीरियड होगा LCM of the two individual periodic functions time period. समझ में आया बात? ऐसा क्यों बोल रहे हैं, तो देखो भाई ऐसा इसलिए बोल रहे हैं, ऐसा मैं क्यों, इसको रटने के लिए, रटने का ज़रूरत भी नहीं है, हम लोग चाहें तो इसको समझ सकते हैं। देखो भाई एक पीरियोडिक फंक्शन है, एक पीरियोडिक फंक्शन, इसका देखो टाइम पीरियड क्या होगा भाई, तो two pi by omega, omega का वैल्यू है हंड्रेड पाई। यहाँ वाले का टाइम पीरियड क्या हो रहा है भाई टी टू, तो two pi by omega, omega का वैल्यू है टू हंड्रेड पाई। तो यहाँ पे देख रहे हो पाई पाई कैंसिल हो गया, ये वन बाई हंड्रेड हो गया। और यहाँ पे जो टाइम पीरियड है वो कितना हो गया भाई, तो ये हो गया one by fifty, pi pi cancel हो गया और वन बाई फिफ्टी। तो यहाँ time period T one one by fifty है और यहाँ time period T two one by hundred है। इससे तो ये डबल है, यानी कि T one is equal to two times T two, ऐसा है ये। अब इसका रिजल्टेंट, इसका रिजल्टेंट का टाइम पीरियड क्या होगा वो मैं बताना चाहता हूँ। तो देखो भाई ये तो बेचारा टी वन टाइम पे रिपीट करेगा। फॉर एग्जांपल मान लो मैं बोलता हूँ ये कि उसका जो टाइम पीरियड इससे इसका डबल है टाइम पीरियड, तो ये तो अपना डबल के हिसाब से रिपीट करेगा। मान लो एक टाइम पे दोनों, दोनों पॉजिटिव एक्सट्रीम पे आए, तो ये तो भाई अपना टी वन टाइम के हिसाब से फिर से पॉजिटिव एक्सट्रीम में एक रिपीट होगा, फिर ये रिपीट करेगा अपने टाइम इंटरवल टी वन के हिसाब से, ऐसे रिपीट करता रहेगा अपना, रिपीट करता रहेगा अपना मोशन को। तो ये क्या करेगा, इसका टाइम पीरियड तो भाई हाफ था, उससे, उससे तो हमारा हाफ था, तो ये तो भाई इस अपने हिसाब से रिपीट करेगा। समझो, समझो लॉजिक समझो, ये तो अपने टाइम के हिसाब से इस तरह से चलेगा क्योंकि इसका टाइम पीरियड उसके वाले से हाफ है, तो ये तो अपना इस हिसाब से रिपीट करेगा, इस हिसाब से रिपीट करेगा, ठीक है भाई, इस तरह से ये रिपीट करेगा। अब ये देखो कि दोनों का कंबाइंड जब दोनों एडेड होगा तो ये वाला होगा टाइम पीरियड, ये वाला होगा टाइम पीरियड एलसीएम, क्योंकि यहाँ पे देखो अगर एक बार मैचिंग हुआ यहाँ पे तो दोबारा यहाँ पे मैचिंग होगा सेम कंडीशन में आके, फिर ये कंडीशन में जाकर के फिर से रिपीट हो रहा है, ये वाला पूरा वैल्यू ये पूरा रिपीट हो रहा है, फिर ये पूरा रिपीट हो रहा है, फिर ये पूरा रिपीट हो रहा है, फिर ये पूरा रिपीट हो रहा है। मीन्स कंबाइंड क्या होगा, तो भाई रिपीटिंग का जो हमारा सीक्वेंस बनेगा वो बनेगा हमारा कितने टाइम इंटरवल के साथ भाई, तो ये टाइम इंटरवल जो कि क्या है भाई, तो इस बड़े वाले का है टाइम पीरियड। मीन्स एक का टू पाई हो जाए टाइम पीरियड, एक का पाई हो जाए, तो हमारा इसका एलसीएम, एलसीएम कर रहे हैं। देखो भाई ये मान लो इसका टाइम पीरियड टू है तो टू सेकंड पे आएगा, फिर फोर पे आएगा, फिर सिक्स पे आएगा, फिर एट पे आएगा, फिर ये टेन पे आएगा, इस तरह से अपना रिपीट करना शुरू करेगा। और इसका अगर टाइम पीरियड वन है तो ये तो भाई वन वन के हिसाब से चलेगा, तो यहाँ पे आके रिपीट हो जाएगा, फिर यहाँ पे आके रिपीट हो जाएगा। ये जब दोनों हम लोग प्लस करें या माइनस करें तो हमेशा याद रखना कि जब भी कंबाइंड हो प्लस या माइनस से दो या तीन पीरियोडिक फंक्शन, मान लो एक और हमने ऐड कर दिया साइन 300 पाई टी, ठीक है भाई, तो ऐड कर दिया, एक का टी वन, एक का टी टू, एक का टी थ्री है। तो इस तरह से जब होगा तो हम लोग एलसीएम लेंगे। एलसीएम इफेक्टिव टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, तो LCM of T one, T two and T three, इस तरह से एलसीएम लेंगे, वही हमारा इफेक्टिव टाइम पीरियड बन जाएगा। ये शॉर्टकट के लिए याद रखना, न्यूमेरिकल में खूब काम आएगा। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, ऑलमोस्ट लास्ट टॉपिक पे आते हैं। चलो देखो भाई, एक और क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, इसका मैं क्लू पॉइंट अभी बता दूं क्योंकि कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रहे हैं हम लोग, आगे तो क्वेश्चन तो और हम लोग उस क्वेश्चन के लिए अलग class करेंगे, हम लोग एमसीक्यू के लिए अलग class होगा, लेकिन अभी जो कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो मैं रिकॉल कराना चाहता हूँ। Find time taken for a particle in SHM to move from x is equal to a by two to x is equal to a, means ये एक्सट्रीम का हाफ ही डिस्टेंस गया, एम्पलीट्यूड का हाफ और ये पूरा एम्पलीट्यूड एट एक्सट्रीम। टाइम पीरियड दिया हुआ है, it means ये हो गया कि देखो अगर ये एसएचएम हो रहा है, ये है अपना mean position x is equal to zero position, ये है कौन सा भाई, तो x is equal to a positive extreme, ये क्या भाई, तो अपना निगेटिव एक्सट्रीम है माइनस ए। अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि ठीक है भाई, पार्टिकल हमारा ए बाई टू पे था, यहाँ पे था, x is equal to A by two पे था और यहाँ से यहाँ जा रहा है, that is x is equal to A पे जा रहा है, तो इसको मोशन करने में कितना टाइम लगेगा, इसको मोशन करने में ये कितना टाइम लगेगा वो हमें बताने हैं। एसएचएम इस तरह से हो रहा है, इस मीन पोजीशन के दोनों तरफ से ये एसएचएम अपना हो रहा है, ठीक है भाई, हो रहा है अपना एसएचएम।
चल रहा है, चाहे समझ लो कि पेंडुलम है ऐसे ऐसे चल रहा है, या तो स्प्रिंग मास सिस्टम है ऐसे ऐसे चल रहा है, लेकिन हमें x is equal to A by two से लेकर के x is equal to A तक जाने का टाइम निकालने हैं। ठीक है भाई, तो ऐसे को कैसे हम लोग डील करेंगे, कहीं से कहीं का पूछा जा सकता है। तो देखो भाई, इसमें हम लोग थोड़ा सा अगर चालाकी करें क्या भाई, तो देखो भाई, यहाँ से यहाँ जाने का जो टाइम लगता है वो वहाँ से यहाँ आने का टाइम नहीं है, क्योंकि इधर स्पीड ज़्यादा होता है। ध्यान देना, मीन पोजीशन के पास स्पीड मैक्सिमम होता है। यहाँ पे अगर 10 का स्पीड है तो यहाँ पे 5 का स्पीड है, यहाँ 3 का स्पीड है तो यहाँ 2 का स्पीड है, यहाँ 0 स्पीड है। फिर उसी तरह से यहाँ 10 का स्पीड है तो यहाँ पे जाकर के 5 का स्पीड है, यहाँ 3 का है, यहाँ 2 का है, यहाँ आके 0 हो जाता है। इस तरह से वेरिएशन मीन्स एवरेजली इधर हाई स्पीड होता है और एक्सट्रीम की तरफ लो स्पीड होता है, इसलिए इधर जाने में हमारा कम ही टाइम लगेगा और इधर जाने में ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि अगर हाफ हाफ पाथ को अगर डिवाइड करो, हाफ हाफ पार्ट को, अ, अगर ये समझो कि इधर का हाफ पार्ट इधर का हाफ पार्ट अगर बात करें हम लोग, तो ये वाला मीन के एक तरफ जो हाफ पार्ट है इसमें हमारा कम टाइम लगेगा, क्योंकि एवरेज स्पीड ज़्यादा है, 10 है, 9 है, 8 है, 7 है, 6 है, ऐसा स्पीड है। और यहाँ पे तो भाई 4 3 2 1 ऐसा स्पीड है, तो यहाँ पे ज़्यादा टाइम लगेगा क्योंकि उतना ही डिस्टेंस कवर करने में इधर ज़्यादा टाइम लगेगा, इधर हमारा कम टाइम लगेगा, इधर बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। ठीक है, चलो ठीक है, कितना टाइम लगेगा वो जानना चाहते हैं। तो एक बात और ध्यान रखना कि ऐसे जो यहाँ से यहाँ जाने में टाइम है, जो यहाँ से यहाँ जाने में अलग टाइम है, अगर मान लो ये टी वन टाइम है और ये टी टू टाइम है, तो वापसी में ये टी टू टाइम लगेगा और ये टी वन टाइम लगेगा। ये इधर से यहाँ जाने का टाइम और इधर से यहाँ, क्योंकि इधर भी तो भाई ये टेन स्पीड था, टेन नाइन एट और सेवन सिक्स, तो वैसे ही वापसी में भी यहाँ six seven eight nine ten ऐसे चलेगा। मीन्स ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट में सेम टाइम लगने हैं, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट में सेम टाइम लगने हैं। ठीक है, इसलिए अगर तुम्हें ए बाई टू से ए तक का निकालना है तो तुम ए से ए बाई टू तक का जाने का ये टाइम निकाल लो, चाहे ये टाइम निकाल लो, बात एक ही है। Time taken for A to B to A motion will be equal to time interval for A to A by 2, एक ही होगा। और समझो यही हमें निकालने हैं। ठीक है भाई, यही हमें निकालने हैं, समझेंगे ये। चलो अब कैसे निकालेंगे भाई, तो ये चीज़ ज़रा ध्यान रखा जाए, कुछ चीज़ें तो कम से कम ध्यान में रखने ही होते हैं। तो मैं एक, अ, नटशेल में तुम्हें बता दूं कि जब भी मीन पोजीशन है तो मीन पोजीशन से यहाँ से मान लो चला कोई और ये एक्सट्रीम पे गया, फिर वापस आया, फिर ये यहाँ तक आया, तो this is called one oscillation. तो ये एक टाइम पीरियड होगा, कंप्लीट वन OSCILLATION। लेकिन ये यहाँ से यहाँ चले और वापस यहाँ आए, बस इतना ही का काउंट करते हैं, तो इसमें टाइम कितना लगेगा, टी बाई टू लगेगा। बिल्कुल ठीक बात है भाई। और जितना यहाँ से यहाँ जाने में टाइम टेन नाइन स्पीड धीरे धीरे करते करते जीरो हो गया, फिर जीरो से स्पीड करते करते टेन हो गया। सो जितना ये टाइम लगेगा उतना ही ये टाइम लगेगा, और ये दोनों टाइम कितना कितना लगेगा भाई, तो ये टी बाई टू तो ये वाला पूरा टाइम है, यहाँ से यहाँ का टाइम है टी बाई टू, टू, तो ये वाला हो जाएगा टी बाई फोर, ये वाला क्या हो जाएगा भाई टी बाई फोर, ये भी क्या है भाई, तो वो भी टी बाई फोर ही है। तो ये क्वार्टर है, ये क्वार्टर हो गया, ये हाफ हो गया, ये क्या हो गया भाई, तो ये हाफ है, ये क्या है भाई, तो फुल साइकिल है, ये क्या है, फुल साइकिल है, ये क्या हो गया तो भाई हाफ साइकिल है, ये क्या हो गया भाई, तो क्वार्टर साइकिल हो गया ये। तो क्वार्टर साइकिल में हमारा टी बाई फोर टाइम लगेगा, ठीक है, यहाँ तक तो ठीक है। लेकिन अब ये समझना जरा ध्यान से, ये भी बोल सकते हैं कि यहाँ से इस एक्सट्रीम से इस एक्सट्रीम तक जाने का टाइम टी बाई टू है और इस एक्सट्रीम से इस एक्सट्रीम तक का जाने का टाइम भी टी बाई टू है। इसमें भी कोई परेशानी नहीं है, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि यहाँ ज़ीरो से टेन तक इंक्रीज हुआ, फिर टेन से ज़ीरो तक आया और ये हो गया, फिर ऐसे ही यहाँ पे ज़ीरो से टेन तक हुआ और टेन से फिर ज़ीरो तक हो गया स्पीड का वेरिएशन। तो ये दोनों सिमेट्रिकल है, टाइम भी सेम लगेंगे। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है भाई, थोड़ा और आगे बढ़ें तो अब यहाँ से यहाँ की बात करें, अगर ये हमारा ए बाई टू है, यहाँ से यहाँ की बात करें तो ये वाला टाइम तुम्हारा कम लगेगा। ये तो भाई ये देखा कि यहाँ से यहाँ का टी बाई फोर टाइम है, टी बाई फोर टाइम है, तो टी बाई फोर टाइम है, तो ये वाला है तुम्हारा टी बाई ट्वेल्व टाइम और ये वाला है हमारा टी बाई सिक्स टाइम। ध्यान से समझना, ये है twelve T by twelve time और ये है टी बाई सिक्स टाइम। इन दोनों को अगर ऐड करोगे तो यहाँ से यहाँ जाने का टाइम मिल जाएगा तुम्हें T by twelve plus T by six मिल करके अगर ट्वेल्व करेंगे एलसीएम तो ये T plus two T that is three T by twelve, three T by twelve means T by four होना भी चाहिए, T by four, T by four होना भी चाहिए पूरा जाने का, टी बाई फोर होना भी चाहिए। मीन पोजीशन से हम लोग जा रहे हैं भाई एक्सट्रीम तक। तो इस तरह से ये है रिजल्ट, ये रिजल्ट मैंने बताया आपको, ये माइंड में सेट रखने हैं रिजल्ट शॉर्टकट के लिए। वैसे ये कहाँ से आया तो यहाँ तक तो समझ गए, ये वाला फुल साइकिल में वन टाइम पीरियड लगता है भाई, ये समझ में आया। हाफ साइकिल में वन टाइम पीरियड लगता है, ये टाइम पीरियड का हाफ लगता है, ये समझ में आया। क्वार्टर साइकिल में सिमेट्रिकल होना चाहिए, क्वार्टर साइकिल में भी ये वैसे ही लगेगा। लेकिन अब जरा इसमें भी ये क्या हुआ था, हाफ साइकिल था, तो चलो भाई ये भी लग गया। अब इसको हमने ब्रेक कर दिया दो पार्ट में, इधर ए बाई टू तक, जीरो से ए बाई टू तक और फिर ए बाई टू से ए तक, ये हम लोगों ने कंसिडर किया, ठीक है। तो इधर मैं ये ध्यान रखना कि इधर जितना भी टाइम लगता है, इधर हमारा इधर वाले टाइम से डबल लगता है। मीन्स इधर अगर टी नॉट टाइम लगेगा तो इधर क्या लगेगा, टू टी नॉट टाइम लगेगा। नहीं, इधर टी नॉट तो इधर हमारा डबल टाइम लगेगा। क्यों? क्योंकि इधर फास्ट है ना, तो इधर हमारा टी नॉट टाइम लगेगा। ध्यान समझना, अगर इधर टी नॉट टाइम लगता है क्योंकि ये फास्ट है, एवरेज स्पीड यहाँ ज़्यादा है, तो यहाँ पे क्या लगेगा, टू टी नॉट टाइम लगेगा। इस वाले मोशन में टू टी नॉट लगेगा। इसलिए देखो इससे डबल हो रहा है, टी बाई ट्वेल्व है, डबल करोगे तो टी बाई सिक्स हो जाएगा, तो ये टाइम लगेगा दोनों मिला करके। मतलब इधर हमारा जितना टाइम लगता है उससे डबल टाइम इधर हाफ के लिए लगता है, हाफ ही डिस्टेंस है, इधर हाफ डिस्टेंस है, लेकिन इधर डबल टाइम लगेगा।
ये रिजल्ट है, इसको तो माइंड में सेट रखना है, ठीक है। ये रिजल्ट है, ये सब इसको सेट रखना है। हाँ ठीक है भाई, इस रिजल्ट कहाँ से आया जरा ये भी हम लोग देख सकते हैं, देखने के लिए तो कोई परेशानी नहीं है, तो देख लिया जाए भाई, थोड़ा और छोटा कर दें, ठीक है, रिजल्ट याद रहेगा। चलो इसको जरा हम लोग समराइज करने कर तो दिया, लेकिन अब हम लोग जरा इसका ये देख लें कैसे लगेगा। तो डायरेक्ट देखो भाई, क्वेश्चन जहाँ तक सॉल्व करना था तो वो तुम्हारा सॉल्व हो चुका। ये जो ए बाई टू से ए तक आने का टाइम, ए बाई टू से ए तक आने का टाइम कितना है, टी बाई सिक्स है। तो ये जो टाइम जो निकालना था हमें वो मिल चुका है टी बाई सिक्स, यानी कि twelve divided by six that is two second लगेंगे। टू सेकेंड में काम हो जाएगा, टू सेकेंड में ये हो जाएगा। ये आंसर करेक्ट हो गया, यहीं से ऑप्शन टिक कर दोगे। लेकिन तुम्हें ये अगर रिजल्ट पता है तो इस रिजल्ट पता करने में क्या है भाई, तो ये सब तो कॉमन सेंस से पता है, टी टाइम लग रहा है, टी बाई टू टाइम लग रहा है, टी बाई फोर टाइम लग रहा है, यहाँ तक तो ठीक है। लेकिन उस टी बाई फोर, ये जो टी बाई फोर मीन से एक्सट्रीम तक जाने का टाइम है टी बाई फोर, इसको हम लोग दो लेंथ में डिवाइड करें तो इधर के टाइम कम लगेंगे, इधर का टाइम ज़्यादा लगेगा, ये भी सबको माइंड में सेट है। लेकिन इधर का टाइम जितना भी लगेगा उससे इधर डबल टाइम लगेगा, इतना ध्यान रखो। और टोटल टाइम लगता है टी बाई फोर, इसलिए टी बाई फोर को थ्री पार्ट में डिवाइड कर दो, एक इधर दे दो, मान लो इधर टी नॉट दिया तुमने तो इधर टू टी नॉट देना, बात खत्म हो गई। थ्री टी नॉट मिल करके तुम्हारा बनता है T by four, T by four time लगता है, इसलिए टी नॉट का वैल्यू जो है वो है T by twelve. T by twelve तो हमारा टी नॉट में लग रहा है, उससे डबल टाइम इधर लगने हैं, इसलिए हमारा इससे डबल यानी टी बाई सिक्स टाइम लगा, तो टी बाई सिक्स टाइम लगा तुम्हारा। चाहे तो ये ए बाई टू से ए जाना हो, चाहे ए से ए बाई टू जाना हो, ये टाइम कितना होगा भाई, तो ये टाइम होगा T by six, that is two second आ गया आंसर। तो काम तो ये हो गया, लेकिन तुम्हें ये वाला नहीं समझ में आया है ना, तो चलो इसको हम लोग हजम करते हैं कि कैसे ये हुआ। तो ठीक है भाई, देखा जाए, इस रिजल्ट को हम लोग समझने की कोशिश करें। तो इसको हम लोग मैथमेटिकली ला सकते हैं। लेट एक्स, हमारा एस एच एम जो है, अगर x is equal to A sine omega t से रिप्रेजेंट करें तो इसका मतलब क्या हुआ भाई, इसका मतलब ये हो गया कि at t is equal to zero x is equal to zero है, that is at mean position है, मीन पोजीशन पे है ये। चलो ठीक है भाई, t is equal to zero पे मीन पोजीशन है। अब हम लोग जानना चाहते हैं कि ऐसा time for t, for time to reach, ऐसा हम लोग टाइम निकालना चाहते हैं कि ये पहुंच जाए कहाँ पे भाई, तो x is equal to A by two पे पहुंच जाए। मैं जानना चाहता हूं कि ए बाई टू पे कब पहुंचेगा, ठीक है। मतलब हम लोग कौन सा टाइम में इंटरेस्टेड हो गए भाई, t is equal to zero पे तो ये यहाँ मीन पे है। अब हम लोग जानना कहाँ का चाहते हैं भाई, तो हम लोग यहाँ से यहाँ का जाने ए बाई टू तक जाने का टाइम चाहते हैं। अगर ये टाइम मिल जाएगा, टोटल टाइम तो पता ही है टी बाई फोर टाइम, तो अगर ये टाइम भी हमें मिल जाए, क्योंकि हमने x is equal to A sine omega t equation लिया है, इसका मतलब कि t is equal to zero पे यहाँ है ये। अब t equal to zero पे यहाँ है तो ठीक है भाई, t is equal to zero पे यहाँ है, तो अब कौन से टाइम पे तुम a by two पे पहुँच जाओगे, कौन से टाइम पे भाई तुम a by two पे पहुँचोगे, x का वैल्यू a by two हो जाएगा। ऐसा टाइम चाहिए जब x का वैल्यू a by two हो जाए, ऐसा टाइम चाहिए जब x का वैल्यू a by two हो जाए, ये हमें चाहिए। जैसे ही मिल जाएगा तो ये टाइम जैसे ही मिल गया हमें, यानी कि टी नॉट जैसे ही मिल गया तो ये वाला टाइम निकाल लेंगे, सब्ट्रैक्ट कर लेंगे भाई, क्योंकि ये पूरा पूरा टाइम जो है टी बाई फोर है, मीन से एक्सट्रीम तक जाने का टाइम क्या है, टी बाई फोर है, ये सबको पता है। क्लियर है? तो ये हम लोग निकालना चाहते हैं। तो t is equal to zero पे तो ये भाई x equal to zero mean पे है। अब हम लोग चाहते हैं कि ये टी नॉट टाइम पे मान लो ऐसा टाइम टी नॉट है, तो हम लोग लिख सकते हैं कि at time t naught, at time t naught x is equal to A by two मान लो हो गया, तो हमें टी नॉट चाहिए। X is equal to क्या हो गया, ए बाई टू, तो x का वैल्यू हम लोग ए बाई टू लिखेंगे और ए साइन ओमेगा, और उस किस टाइम पे ऐसा हुआ भाई, तो टी नॉट टाइम पे हुआ, तो ऐसा लिख सकते हैं इस इक्वेशन से, when x is equal to A by two time is T naught, तो we need the value of T naught. तो यहाँ से देखो कैसे निकालते हैं हम लोग। अब यहाँ से हम लोग टी नॉट का वैल्यू कैलकुलेट करें तो ये हाफ आ गया, half is equal to sine omega T naught. तो यहाँ से लिखेंगे भाई, तो इसका मतलब ओमेगा टी नॉट का वैल्यू क्या हो गया, तो हाफ कब होता है भाई, तो ये होता है थर्टी डिग्री, यानी कि पाई बाई सिक्स पे, पाई बाई सिक्स पे होता है। तो omega T naught is pi by six, it means जो टी नॉट टाइम है वो कितना हो गया भाई, तो pi by six omega, pi by six omega. लेकिन हमें ओमेगा के टर्म में नहीं चाहिए, हमें चाहिए टाइम पीरियड के टर्म में। तो क्या करेंगे, सिक्स ओमेगा को लिखेंगे two pi by T, two pi by T होता है ओमेगा, बिल्कुल होता है। पाई पाई कैंसिल हो जाएगा और क्या मिल जाएगा हमें, टी बाई ट्वेल्व मिल जाएगा। It means T by twelve ही वो टाइम है, टी बाई ट्वेल्व ही वो टाइम है जब ये x is equal to A by two पे पहुंच जाएगा। और t is equal to zero पे कहाँ था, मीन पे था। It means mean से यहाँ तक जाने का जो टाइम मिला हमें टी नॉट का वैल्यू, वो टी नॉट का वैल्यू हमें मिल चुका है, कितना भाई, तो टी बाई ट्वेल्व। ये याद रखना टी बाई ट्वेल्व। इसलिए जो दूसरा टाइम जो हम लोग को जो रिक्वायर्ड टाइम था, वो रिक्वायर्ड टाइम अगर निकालना हुआ तो रिक्वायर्ड टाइम तो हमारा ये था भाई, रिक्वायर्ड टाइम जो निकालना था वो हमारा इज इक्वल टू मान लो टी डैश है, तो वो हमें चाहिए था कहाँ से कहाँ के लिए भाई, तो हमें टाइम चाहिए था कहाँ से कहाँ के लिए, तो A by two to A चाहिए था, A by two to A चाहिए था, ये टाइम चाहिए था। ठीक है, देखो कैसे निकल जाएगा ये। तो ये जो टाइम इंटरवल है वो हो जाएगा ए बाई टू से ए का निक, निकालना है, तो क्यों ना हम लोग भाई ज़ीरो टू ए का time minus zero to A by two का टाइम करें।
बात एक ही है, जीरो से ए का टाइम और माइनस जीरो से ए बाई टू का टाइम। तो जीरो से ए का टाइम था टी बाई फोर और ये जो है A by A zero to A by two वो हम लोग निकाल चुके हैं, zero to A by T का टी बाई ट्वेल्व है। तो इससे हम लोग जब वैल्यू निकालेंगे तो ये क्या मिल जाएगा भाई, तो three t minus t that is two t by twelve that is t by six. तो टी बाई सिक्स वैल्यू हमें मिल जाएगा अपने आप, तो टी बाई सिक्स का वैल्यू मिल गया। ठीक है भाई, क्लियर है यहाँ तक। हमने x is equal to A sine omega t लेकर के चला और निकाल लिया कि मीन से ए बाई टू आने में क्या टाइम लगा, और मीन से जब ए बाई टू आने में टाइम मिल गया तो रिक्वायर्ड टाइम हमें मिल गया कि ए बाई टू से ए जाने में क्या होगा। टोटल टी बाई फोर में से ये टी बाई ट्वेल्व सब्ट्रैक्ट कर दिया। ठीक है, समझ गए बात। और हम लोग चाहें तो आप सोचेंगे अच्छा सर ने तो चालाकी से x is equal to A sine omega t लेकर के और निकाल दिया भाई ये टाइम। अच्छा कॉस लेके भी कर सकते थे क्या? हाँ भाई बिल्कुल कर सकते थे, कॉस लेके भी कर सकते हो, तोड़ मरोड़ कर दो भाई। देखो अगर हम लोग x is equal to A cos omega t से काम करना स्टार्ट करें और हम लोग निकालना चाहें कि भाई ए बाई टू से ए या ए से ए बाई टू जाने में क्या टाइम लगता है, तो देखो जैसे ये इक्वेशन लिखा इसका मतलब कि at t is equal to zero x is equal to plus A होगा, मीन्स ये पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है, इनिशियली ये पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है, इनिशियली एट कहाँ आया भाई, तो पॉजिटिव एक्सट्रीम पे आ गया, पॉजिटिव एक्सट्रीम पे आ गया, पॉजिटिव एक्सट्रीम पोजीशन पे t इक्वल टू जीरो पे ही है। अब हम लोगों को चाहिए क्या भाई, तो ठीक है भाई जब पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है मीन्स यहीं पे है, t is equal to zero पे यहाँ है, ये हमारा x इक्वल टू जीरो है, ये नेगेटिव एक्सट्रीम है। अब अगर t इक्वल टू जीरो पे पार्टिकल यहाँ है तो यहाँ से सबसे पहले तो ये ए बाई टू पे आएगा, तो हम लोग अगर ये टाइम निकाल लेते हैं क्योंकि अभी यहाँ पे आ चुका है ये पहले ही, जैसे ही क्वेश्चन लिया t is equal to zero पे ये प्लस ए पे है, प्लस ए पे है ये। अब यहाँ से जब ये धीरे धीरे जब ये टाइम बीतेगा इसका वैल्यू धीरे धीरे कम होगा, तुम्हें पता ही है ना x का वैल्यू इस तरह से है, ये जब कॉस वाला है तो ऐसे है, अभी तो हमारा x का वैल्यू a हो चुका है, t is equal to zero पे ही x का वैल्यू a है। अब जैसे जैसे टाइम पास होगा x का वैल्यू धीरे धीरे कम होगा, मीन्स ये वापस आएगा और आप वापस आकर के मीन पे जाएगा थोड़े टाइम के बाद। तो मैं मुझे ये चाहिए भाई कि कब ये ए बाई टू पे हुआ है, किस टाइम पे ये हमारा ए बाई टू पे है वो चाहिए, ये वाला टाइम चाहिए। तो क्या करेंगे भाई, तो x का वैल्यू अगर ए बाई टू हमें चाहिए, वो टाइम मान लो हमें अगर टी डैश है तो वो टी डैश हम लोग निकाल सकते हैं। मान लो t is equal to T dash पे हमारा ए बाई टू हुआ तो वो टी डैश निकाल लें, तो वो टी डैश क्या मिलेगा हमें, वो टी डैश हमें ये मिलेगा, क्योंकि पहले ही तो ये एक्सट्रीम पे है, अब ए बाई टू आने का टाइम निकाल रहा हूँ, मीन्स ये वाला टाइम तुम्हें मिल रहा है, डायरेक्ट मिल जाएगा जो आंसर तुम्हें चाहिए था। यहाँ से यहाँ जाने का टाइम वही होता है जो यहाँ से यहाँ आ जाने का टाइम होता है, वह बिल्कुल होता है। ये हमारा मीन पोजीशन है, तो यहाँ से यहाँ का डायरेक्ट निकाले, मीन्स यहाँ पे एक्स का वैल्यू क्या रखें भाई, तो ए बाई टू रखें, is equal to A cos omega T dash, T dash time रखोगे तो एक्स का वैल्यू ए बाई टू हो गया, तो यही हमें ये चाहिए। It means half value is equal to cos omega T dash, और यहाँ से हम लोग लिखेंगे कि ओमेगा टी डैश का वैल्यू क्या आया भाई, तो हाफ कब होता है भाई, तो 60 डिग्री पे होता है, मीन्स कितना, तो पाई बाई थ्री पे। It means हमारा टी डैश का वैल्यू क्या आ गया भाई, तो पाई बाई थ्री ओमेगा आ गया, पाई बाई थ्री ओमेगा आ गया। It means T dash का वैल्यू जो आया पाई अपॉन थ्री और ओमेगा का वैल्यू लिखेंगे टू पाई बाई टी। तो इससे हमें मिल जाएगा कितना भाई, तो पाई पाई कैंसिल हो गया, टी बाई सिक्स डायरेक्ट मिल गया हमें। टी बाई सिक्स हमें डायरेक्ट वैल्यू मिल गया, ये वाला, ये वाला वैल्यू मिल गया, क्योंकि ये t इक्वल टू जीरो पे एक्सट्रीम पे था, यहाँ से ए बाई टू आने में हमारा टाइम टी डैश का वैल्यू मिल चुका है टी बाई सिक्स। अब तुम्हें इधर का चाहिए टाइम, तो पूरा टी बाई फोर में से, क्योंकि यहाँ से यहाँ जाने का टाइम कितना था, टी बाई फोर था, तो टी बाई फोर में से ये वाला टी बाई सिक्स सब्ट्रैक्ट कर दो तो तुम्हें ये वाला भी टाइम मिल जाएगा। मीन्स यहाँ से यहाँ जाने का टाइम चाहिए, यहाँ से यहाँ जाने का टाइम, तो ये भी हम लोग निकाल लेंगे। तो जब कॉस लेके चलोगे it means positive extreme से तुम शुरू कर रहे हो मोशन अपना, तो तुम देखो भाई कि कब कहाँ जा रहा है, तो कोई वैल्यू रखोगे उसके करस्पॉन्डिंग टाइम निकाल लोगे तो वो तुम्हें यहाँ से जाने का टाइम मिल जाएगा। अगर साइन लेके चलोगे तो इसका मतलब एक्सट्रीम पे नहीं हो, जीरो पे हो, मीन पे हो, मीन पे हो टी इक्वल टू जीरो पे। और जब मीन पे हो तो मीन से अगर हम लोगों ने एक्स का वैल्यू ए बाई टू रखा तो ये वाला टाइम मिला, एक्स का वैल्यू ए बाई टू रख करके टाइम निकाला तो वो हमें ए ये वाला टाइम मिला। अब ये वाला टाइम मिल गया हमें टी बाई ट्वेल्व, तो हम लोग डायरेक्ट फिर काम कर लेंगे, यहाँ से यहाँ का निकाल लेंगे। इस तरह से आप कुछ भी निकाल सकते हो। ये समझ में आया, ये क्या बात हुआ भाई, क्या बात हुआ, ये समझ में आया। चलो वापस आ जाते हैं उस पेज पे भाई। पेज हमारा ये था, find time taken for the particle in S H M to move from x equal to a by two to a. तो टाइम पीरियड दिया था 12 सेकेंड, तो हम लोग काम कर लिए। ए बाई टू से ए जाने में अगर खोपड़ी में ये वाला माइंड सेट है, ये कंक्लूजन तुम्हें याद है तो ये ध्यान रखना चाहिए। कोई कंक्लूजन को याद रखने में परेशानी भी नहीं है, बस यही ध्यान रखना है तुम्हें कि ये पूरा एक साइकिल में टाइम टी लगता है, तो हाफ साइकिल में भाई टाइम टी बाई टू लगता है, चाहे वो हाफ साइकिल ये मीन से मीन वापस आने का हो हाफ साइकिल, या फिर एक एक्सट्रीम से दूसरे एक्सट्रीम जाने का हो हाफ साइकिल, टाइम तो उतना ही लगना टी बाई टू। लेकिन मीन से एक्सट्रीम जाने का टाइम क्या लगेगा, टी बाई फोर लगेगा। चाहे एक्सट्रीम से मीन आने का टाइम क्या लगेगा, टी बाई फोर लगेगा। और अगर एक तरफ का मोशन ये कंसिडर करें तो ये जो टी बाई फोर टाइम है टोटल, इसमें से हम लोग हाफ इधर का जो टाइम होता है वो ज़्यादा लगता है, क्योंकि एवरेज स्पीड इधर कम होता है, इधर स्पीड ज़्यादा होता है, इसलिए इधर टाइम कम लगता है। शॉर्टकट में इतना ही याद रखो कि जो भी टाइम लगेगा इधर हाफ वाले में उससे डबल टाइम इधर लगेगा, क्योंकि उधर एवरेज स्पीड कम है। टोटल टाइम पता है, इससे डबल लगना है, इसलिए इधर टी नॉट है तो इधर टू टी नॉट है, उससे हम लोग वैल्यू निकाल लेंगे जब भी जरूरत पड़े। वैसे याद रहे तो बहुत बढ़िया बात है कि यहाँ पे भाई टी बाई ट्वेल्व होता है और इसी का डबल इधर होता है, वो होता है टी बाई सिक्स, तो उसका डबल हो गया इधर। तो इस तरह से हम लोग याद रख सकते हैं। किसी और पोजीशन से और पोजीशन तक का निकालना होगा तो फिर तुम्हें काम ऐसा ही करना पड़ेगा। मीन से अगर स्टार्ट कर दिए तो ये, अगर कोई पूछ दे यहाँ से यहाँ जाने का टाइम या यहाँ से यहाँ जाने का टाइम, तो ये वाला टाइम वही लगेगा टी बाई ट्वेल्व।
ये वाला टाइम वही लगेगा कितना भाई, तो टी बाई सिक्स। ये वाला टाइम उतना ही लगेगा कितना भाई, तो टी बाई फोर। ये वाला टाइम उतना ही लगेगा कितना भाई, तो टी बाई फोर। ये सब काम ऐसे ही होगा। क्लियर है यहाँ तक बात? अब बात रह गई थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल विजुअलाइजेशन, कुछ कॉन्सेप्ट को हम लोग विजुलाइज कर सकते हैं, तो वो जरा हम लोग देखते हैं। देखो क्या है भाई, एक ये ऑसिलेटिंग सिस्टम है। ये क्या है, ऑसिलेटिंग सिस्टम है तुम्हारा, जिसमें कि ये मीन पोजीशन, ये जो दिख रहा है यहाँ पे, ये मीन पोजीशन है। मीन पोजीशन से देखो ये पॉजिटिव एक्सट्रीम, मान लो अपवर्ड डायरेक्शन को हमने पॉजिटिव लिया तो पॉजिटिव एक्सट्रीम, इधर नेगेटिव एक्सट्रीम। ये जो ग्रीन कलर का एरो जो दिखा रहा है वो एक्सेलरेशन वैल्यू दिखा रहा है। ये देखो भाई, यहाँ पे ये मीन पोजीशन है, यहाँ पे ये वाला क्या है तो मीन पोजीशन है। यहाँ पे बोले तो ये मीन पोजीशन पे है। अगर मैं रोकना चाहूँ इसको मीन पोजीशन पे तो रोक सकते हैं भाई। देखो यहाँ पे एक निगेटिव डायरेक्शन ले लो, अपवर्ड को पॉजिटिव डायरेक्शन ले लो, तो इस तरह से हम लोग रोकने को कभी भी रोक सकते हैं। पॉजिटिव एक्सट्रीम पे अगर रोकना है वो रोक लिया हम लोगों ने। देखो पॉजिटिव एक्सट्रीम पे देखो एक्स का वैल्यू यहाँ पे प्लस ए है, वेलोसिटी क्या है वहाँ पे जीरो है, और एक्सेलेरेशन क्या है भाई, तो एक्सेलेरेशन यहाँ पे देख रहे हो निगेटिव एक्सट्रीम पे है, minus omega square A, minus omega square A है हमारा निगेटिव एक्सट्रीम पे। अब अगर इसको हम लोग आगे बढ़ाएं तो ये टाइम के साथ आगे बढ़ेगा भाई। अब देखो ये पॉजिटिव एक्सट्रीम पे है, अब धीरे धीरे कम आएगा, फिर मीन पे आएगा, मीन पे आएगा तो उस सम टाइम पे क्या हो जाएगा, वेलोसिटी हमारा यहाँ पे मैक्सिमम हो जाएगा, वेलोसिटी यहाँ पे पहुँच जाएगा। देखो भाई तो ये इस तरह से अब जा रहा है। अब हम लोग चाहें तो इसको मीन पे कभी भी रोक सकते हैं, ये टाइम के साथ अपना चलता जा रहा है। अगर मीन पे रोकने की ज़रूरत हो तो आप रोक सकते हैं, एक्सट्रीम पे ज़रूरत रोकना हो तो भी रोक सकते हैं। देखो भाई अगर मीन पे हम लोग रोकना तो रोक दिया हमने मान लो मीन पे, तो एक्स is equal to तो जीरो है, बट यहाँ पे देख रहे हो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा था तो निगेटिव वेलोसिटी था, मैक्सिमम वेलोसिटी था, उस समय एक्सेलेरेशन भी जीरो होगा क्योंकि एक्सेलेरेशन होता है माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स, तो एक्स जीरो है तो एक्सेलेरेशन भी जीरो है, मीन पे तो होता ही एक्सेलेरेशन जीरो। इस तरह से देख रहे हो। फिर आगे बढ़ाइए, पॉजिटिव एक्सट्रीम पे आएगा, निगेटिव एक्सट्रीम पे आएगा, फिर मीन पे। अब इस बार मीन पे हमने रोका, वो इस डायरेक्शन में जाता हुआ, अपर डायरेक्शन में जाता हुआ, इसलिए वेलोसिटी यहाँ पे पॉजिटिव है और x is equal to zero है, मीन पोजीशन है, एक्सेलरेशन भी जीरो है। इस तरह से चल रहा है भाई, तीनों तो चलता ही है। अगर ये x equal to A sine omega t है तो वेलोसिटी हमारा A omega cos omega t है, और एक्सेलरेशन क्या है तो minus omega square A sine omega t है। तो इस तीनों का ये ग्राफ साथ साथ चल रहे हैं, ठीक है भाई। तो इस तरह से देख रहे हो ये तीनों एक साथ चल रहे हैं, एक टाइम पीरियड के लिए दिखाया हुआ है, ये अपना रिपीट हो रहा है, इस तरह से चल रहे हैं हम लोग। देख रहे हो कि पॉजिटिव एक्सट्रीम पे वेलोसिटी जीरो जाता है, मीन पे हमारा वेलोसिटी मैक्सिमम होता है, फिर हमारा एक्सट्रीम पे वेलोसिटी जीरो हो जाता है और एक्स हमारा इस तरह से वेरी कर रहा है। ये साथ साथ इस ऑसिलेटिंग सिस्टम के लिए x as a function of time, v as a function of time और acceleration as a function of time इस ग्राफ में रिप्रेजेंटेड है। इस तरह से चल रहा है। ये एरो का लेंथ बता रहा है मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन और एरो का डायरेक्शन बता रहा है acceleration direction which is always towards the mean. ये मीन की तरफ ही तो ऑलवेज एक्सेलरेटेड है, इधर ही एक्सेलरेटेड है, ऑलवेज एक्सेलरेटेड है towards the mean position. Clear है यहाँ तक बात? चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट पे चलते हैं।
ये देखो भाई, ये सिंपल पेंडुलम है, सिंपल पेंडुलम है और ये ऑसिलेट कर रहा है अबाउट this mean position. ये हमारा वर्टिकल लाइन है, वो क्या है, वो मीन ओरिएंटेशन है। इससे देख रहे हो इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में दोनों तरफ जा रहा है। यहाँ दिखाया जा रहा है वेलोसिटी का वैल्यू एंड डायरेक्शन, वेलोसिटी का वैल्यू और डायरेक्शन ब्लू एरो से दिखाया जा रहा है। एक्सट्रीम पे जीरो हुआ वेलोसिटी, यहाँ मैक्सिमम वेलोसिटी है पॉजिटिव में, फिर धीरे धीरे ये कम होता हुआ जीरो हो गया वेलोसिटी, फिर नेगेटिव में धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है मैक्सिमम वेलोसिटी, फिर धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है वैल्यू और एक्सट्रीम पे आके जीरो हो गया। अब एक्सेलरेशन यहाँ tangential acceleration and radial acceleration दोनों दिखाया जा रहा है भाई। टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जो एम जी साइन थीटा होता है, रिस्टोरिंग फोर्स, यही तो है restoring force, M G sine theta pendulum में हम लोगों ने देखा था रिस्टोरिंग फोर्स, और ये है टेंजेंशियल, that is यहाँ पे ये टेंशन का फोर्स जो हमारा वो वेरी करेगा इस डायरेक्शन में, tension minus M G cos theta minus M G cos theta, tension minus M G cos theta equal to M V square by R. मतलब इसका डिटेल तो आप मैथमेटिकली देख ही सकते हो, बट रेडियल का वेरिएशन इस तरह से हो रहा है, सबसे लोएस्ट पॉइंट पे मैक्सिमम होता है रेडियल एक्सेलरेशन। अब यहाँ देखो weight force, weight force is not changing, हमेशा इसका वैल्यू और डायरेक्शन सेम रहेगा। टेंशन का वैल्यू चेंज हो रहा है, टेंशन का वैल्यू एक्सट्रीम पे मिनिमम और मीन पे मैक्सिमम टेंशन का वैल्यू है। देखो एक्सट्रीम पे मिनिमम वैल्यू हो गया, direction always towards the centre, centre की तरफ है, यहाँ पे मैक्सिमम टेंशन का वैल्यू, यहाँ मिनिमम टेंशन का value. Weight will remain constant, weight will remain constant, उसका वैल्यू ना डायरेक्शन कुछ भी चेंज नहीं हो रहा क्योंकि एमजी है, एमजी तो हमारा कांस्टेंट ही रहता है। टेंशन का वैल्यू जरूर चेंज हो रहा है, एक्सट्रीम पे हमारा कम था। अब ये देखो ये एनर्जी का वेरिएशन है, kinetic energy, potential energy, total energy. Total energy is constant, चाहे कहीं भी रहे पेंडुलम, किसी भी एक्स पे रहे, किसी भी टाइम पे रहे, टोटल एनर्जी कांस्टेंट है। काइनेटिक और पोटेंशियल में वेरिएशन आ रहा है। एक्सट्रीम में देखो काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गया, पॉजिटिव हमारा पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है। मीन पे देखेंगे काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है। अभी देखो एक्सट्रीम वाला हाल है, एक्सट्रीम पे ये देख रहे हो, मीन पे देख रहे हो काइनेटिक ज़्यादा हो गया, एक्सट्रीम पे पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा हो गया, मीन पे देख रहे हो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम हो गया, और एक्सट्रीम पे देखोगे potential energy kinetic energy zero हो चुका है। तो इस तरह से ये भी हम लोगों ने देखा। क्लियर है यहाँ तक? चलो भाई ये समझ गए, दो चीज़ देख लिया हम लोगों ने। एक चीज़ और ज़रा समझे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, ये ज़रा समझे, uniform circular motion and SHM, इसका रिलेशन क्या है। तो देखो भाई ये यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कर रहा है ये ग्रीन वाला, और इसके साथ कॉरस्पॉन्डिंग वाई एक्सिस पे, that is इस डायरेक्शन में जो इसका पोजीशन है वो ये बता रहा है। अभी देखो ये एक्सट्रीम पे आया, ये सबसे हाईएस्ट पॉइंट पे आया, हाईएस्ट पॉइंट पे ये जीरो वेलोसिटी के साथ, ये जब जितना इसका हाइट है इस हाइट को समझो दिखा रहा है, हमेशा इन दोनों का हाइट सेम है ये, लेकिन सर्कुलर मोशन कर रहा है और ये इस पे, इस डायमीटर पे देखो इस रिंग को घुमा करके यहाँ दिखाया जा रहा है, रिंग को ऐसे घुमाया हमने ने, अब देखो इसका हाइट सीधा तुम्हें दिखेगा, इसका देखो हाइट दिख रहा है, ये मैक्सिमम हाइट पे गया, फिर ये देखो यहाँ पे ये बीच वाला पॉइंट मीन पे आया, फिर ये देखो लोएस्ट हाइट पे आ गया, इस तरह से ये चल रहा है। और इसका सर्कुलर मोशन तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है, लेकिन इसका सिर्फ वाई डायरेक्शन में देख रहे हैं, देखो दोनों दो साथ साथ चल रहे हैं। और इसका वेलोसिटी का जो कंपोनेंट देखो स्ट्रीम पे जब जाओगे तो इसका वेलोसिटी ऑलमोस्ट जीरो जैसा दिखेगा।
एक्सट्रीम पे जाएंगे तो इसका वेलोसिटी क्या दिखेगा, जीरो जैसा दिखेगा। आप देख रहे हो एक्सट्रीम पे यहाँ पे गए तो यहाँ पे वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल हो गया, वर्टिकल तो जीरो हो गया ना, तो ये वर्टिकल वेलोसिटी तो बता रहा है, ये वर्टिकल वेलोसिटी बताता है, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी से इसको मतलब नहीं है, सिर्फ वाई डायरेक्शन में क्या हो रहा है वो देख रहा है। तो यहाँ पे जीरो वेलोसिटी देखो, जीरो वेलोसिटी दिखा रहा है, जीरो वर्टिकल वेलोसिटी, यहाँ maximum vertical velocity, maximum vertical velocity, यहाँ जीरो वर्टिकल वेलोसिटी, फिर यहाँ पे maximum vertical velocity positive direction में, अपवर्ड डायरेक्शन में। इसलिए यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में जितने टाइम में ये सर्कुलर मोशन हो रहा है उतने टाइम में इसका एसएचएम हो रहा है। इसका वाई कंपोनेंट हमने दिखाया है, projection of circular motion on any of its diameter represents SHM with the same time period as the time period of the circular motion। इसलिए तो टू पाई बाई ओमेगा होता है, इसलिए तो होता है ना टू पाई बाई ओमेगा, याद ही होगा तुम्हें। इसलिए इसका हमारा वैल्यू यहाँ पे टाइम पीरियड का वैल्यू क्या होता है, टू पाई बाई ओमेगा। तो ये ओमेगा क्या है भाई, तो ये जो सर्कुलर मोशन कर रहा है, ये जो सर्कुलर मोशन कर रहा है, इसका हमारा ओमेगा वैल्यू, इसका हमारा ओमेगा वैल्यू सर्कुलर मोशन करे, अपना सर्कुलर मोशन करे, बट इसका जो सर्कुलर मोशन का हमारा ओमेगा वैल्यू है वही वैल्यू हमें यूज करने हैं टाइम पीरियड निकालने के लिए। ठीक है भाई। स्प्रिंग मास सिस्टम जो आइडियल एसएचएम हम लोग समझते हैं, ये है ideal SHM spring mass system. देखो एक तरफ से स्प्रिंग है, एक तरफ से ये ब्लॉक अटैच कर दिया हम लोगों ने, वुडन ब्लॉक है समझो। स्प्रिंग मास सिस्टम में देखो ये साथ साथ जा रहा है भाई, यहाँ पे मीन पोजीशन पे पहुंचा तो उधर फिर एक्सट्रीम पोजीशन पे पहुंचा, यहाँ एक्सट्रीम पोजीशन पे पहुंच रहा है, फिर मीन पे, यहाँ फोर्स का वेरिएशन दिखाया जा रहा है। ये जो एफ है value as well as direction दोनों में हमारा फोर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, restoring force always towards the mean, mean position की तरफ दिखा रहा है। पॉजिटिव एक्सट्रीम पे गए maximum force maximum acceleration, negative extreme में मैक्सिमम फोर्स मैक्सिमम एक्सेलरेशन, मीन पे जीरो फोर्स जीरो एक्सेलरेशन। तो इस तरह से ये हॉरिजॉन्टल आइडियल एसएचएम है, horizontal spring mass system time period. Yes, चलो बच्चों ये देखो हम लोग, अ, यहाँ पे हम लोग, अ, ग्राफ का और एसएचएम का रिलेशन यहाँ दिखा रहे हैं। एक ये जो देख रहे हो ये दो सिलेंडर हैं, ये दोनों क्या हैं भाई, सिलेंडर हैं, ये दोनों सिलेंडर हैं। सिलेंडर पे हमने पेपर को समझो रैप किया हुआ है, सिलेंडर पे हमने पेपर रैप किया हुआ है समझो, और ये पेपर जो धीरे धीरे खुलता जा रहा है और इस पर वाइंडिंग होता जा रहा है, इधर से अनवाइंडिंग हो रहा है, इधर से वाइंडिंग हो रहा है with a uniform rate, uniform rate. तो यूनिफॉर्म रेट से चल रहा है। हमने क्या किया, स्प्रिंग मास सिस्टम एक लगा दिया, एक स्प्रिंग मास सिस्टम, और ये जो बॉब है उसमें एक पेन लगा दिया, एक पेन लगा दिया, और ये पेपर पे टच कर रहा है। जहां भी इसका हाइट जितना है वो पेपर पे बताता जा रहा है कि मेरा हाइट अभी कम है और उसके बाद फिर मेरा हाइट ज़्यादा होगा। ये लोएस्ट पे चले गए, अब ये देखो हाईएस्ट पे चले गए, ये अपना हाइट इस पे नोट करता जा रहा है, जबकि ये हॉरिजॉन्टल पेपर है। ठीक है, तो यूनिफॉर्म रेट से समझो कि टाइम बीत रहा है, यूनिफॉर्म रेट से टाइम बीत रहा है। देखो टाइम के साथ ये क्या कर रहा है भाई, तो टाइम के साथ वो ग्राफ प्लॉटेड है, क्योंकि टाइम ही तो दिखाते हो ना ग्राफ पे, एक्स एक्सिस पे क्या दिखाते हो, टाइम दिखाते हो, वाई एक्सिस पे क्या दिखाते हो, डिस्प्लेसमेंट वाई दिखाते हो, तो इसी तरह का तो दिखाते हैं। तो यही दिखा रहा है कि टाइम बीत रहा है, ये वाई पे पॉजिटिव एक्सट्रीम पे आया, मीन्स वाई का मैक्सिमम वैल्यू, नेगेटिव एक्सट्रीम पे आया, स्प्रिंग मास सिस्टम वर्टिकल में हमारा एसएचएम कर रहा है। तो इसका ये जो ग्राफ आ रहा है देख रहे हो, साइनोसॉइडल आ रहा है, बिल्कुल ये साइन ओमेगा टी वाला कॉस ओमेगा टी वाले ग्राफ की तरह चल रहा है ये। तो ये तुम्हें स्प्रिंग मास सिस्टम का OSCILLATION एंड उसका ग्राफ किस तरह का आ रहा है वो भी तुम्हें साथ साथ क्लियर होते चल रहे हैं। क्लियर है बात यहाँ तक भाई? साथ साथ चल रहा है, ध्यान दे करके देखो। ये अपना हाइट बस ये नोट करता जा रहा है, हाइट नोट करता जा रहा है, टाइम के साथ यूनिफॉर्म रेट से ये ग्राफ आगे बढ़ रहा है, पेपर आगे बढ़ रहा है, उसका ये प्लॉटिंग हो रहा है। ये सब साइनोसॉइडल फंक्शन का ग्राफ है, इसलिए साइन और कोसाइन से ही हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है भाई, ये समझे हम लोग। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखना चाहते हैं हम लोग, ठीक है, इसको देखते हैं हम लोग। यहाँ एक पेंडुलम का OSCILLATION हो रहा है, ध्यान देना, यहाँ एक पेंडुलम का OSCILLATION हो रहा है, ये वाला जो मेन पेंडुलम था, बाकी पेंडुलम को हमने ऑसिलेट नहीं कराए थे, बाकी पेंडुलम को किसी ने ऑसिलेट नहीं कराया। किसको ऑसिलेट कराया भाई? तो एक पेंडुलम को ऑसिलेट कराया गया है। फिर से ये रिपीट होगा तो तुम देखना, हमने फर्स्ट वाले को खाली इस वाले को दिखाया। अब देखो सबके इस सारे पेंडुलम जो हैंग्ड हैं सबके लेंथ अलग अलग हैं, लेंथ अलग अलग हैं, इसका मतलब इनका टाइम पीरियड अलग अलग है। Two pi root L by G होता है, जी तो सेम है लेकिन सबका टाइम पीरियड अलग अलग है। देखा तुमने कि सबसे पहले खाली इसको हमने ऑसिलेट कराया, इसके साथ ये जो वायर है इस वायर में इसी टाइम पीरियड के हिसाब से यहाँ OSCILLATION होगा, इसी फ्रीक्वेंसी इसी टाइम पीरियड के साथ यहाँ OSCILLATION होगा, ध्यान देना। अब ये जो OSCILLATION होगा उसके हिसाब से इसने इसका OSCILLATION हो रहा है और स्ट्रिंग पेंडुलम लगा हुआ है भाई, तो इस OSCILLATION से हमारा ट्रांसमिट हो रहा है। और एम्पलीट्यूड किसका सबसे ज़्यादा हो रहा है भाई? तो जिसका OSCILLATION फ्रीक्वेंसी मैच करेगा। रेजोनेंस वाला कंडीशन समझना, बड़े सारे बिल्डिंग हैं अलग अलग फ्रीक्वेंसी के समझो, और ये हमने अर्थक्वेक में आया सिस्मिक वेव का ये फ्रीक्वेंसी है। अब इस फ्रीक्वेंसी से जो मैच करेगा, जिसका फ्रीक्वेंसी, जिसका टाइम पीरियड या फ्रीक्वेंसी इससे मैच करता है, उसमें देखो कितना मैक्सिमम एम्पलीट्यूड बिल्डअप हो रहा है, बिल्डअप हो रहा है ना। यही समझो कि ये अर्थक्वेक आया, इसका ये है फ्रीक्वेंसी, ये है ग्राउंड, ग्राउंड में जो ये अर्थक्वेक आया, समझे वाइब्रेशन स्टार्ट हुआ, इस वाइब्रेशन से जिस बिल्डिंग का फ्रीक्वेंसी मैच करेगा उसका एम्पलीट्यूड बहुत ज़्यादा होगा, बाकियों का एम्पलीट्यूड देखो फर्स्ट इसको बाकी कोई किसी को ऑसिलेट नहीं कराया, सब इसके वाइब्रेशन समझो कि अर्थ वाइब्रेट करना शुरू हुआ, इन सबके अलग अलग टाइम पीरियड हैं, लेकिन देखो जिसका फ्रीक्वेंसी मैच हो रहा है उसके एम्पलीट्यूड में कितना ज़्यादा फोर्स OSCILLATION रेजोनेंस ये बना, फ्रीक्वेंसी मैचिंग हुआ है, इसलिए इसके साथ ही इसका मैक्सिमम एम्पलीट्यूड, बाकी बिल्डिंग्स का बाकी का कम है, बाकी पेंडुलम का टाइम पीरियड हमारा OSCILLATION का एम्पलीट्यूड बहुत कम है, इसका एम्पलीट्यूड बहुत ज़्यादा है, इसलिए इस बिल्डिंग के कोलैप्स होने का चांस ज़्यादा है। तो उसी तरह से जब अर्थक्वेक आता है तो बड़े सारे बिल्डिंग के अलग अलग टाइम पीरियड्स हैं भाई, अलग अलग टाइम पीरियड्स हैं, अलग अलग फ्रीक्वेंसी, जिसका फ्रीक्वेंसी मैच करेगा उसमें मैक्सिमम एम्पलीट्यूड बिल्डअप होगा और उसका इतना ज़्यादा एम्पलीट्यूड वो सस्टेन नहीं कर पाएगा तो वो कोलैप्स करेगा। This is example of resonance, this is example of resonance, ये रेजोनेंस का एग्जाम्पल हो गया। क्लियर है यहाँ तक?